Hello guys, welcome to AVVS classes powered by Sharma ji education. So AVVS classes physics lecture में हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक को कवर करने वाले हैं, जो कि चैप्टर नंबर एक है क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का। इसको हम स्टार्ट करेंगे, आज से ये सीरीज़ पूरी स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे हम uh, हर एक lecture में जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक को हम फोर पार्ट में डिवाइड करके देखेंगे, ऐसे ही हर एक टॉपिक को पार्ट वाइज हम कवर करेंगे ताकि हर एक वीडियो में एक टॉपिक जो है वो आपका कवर हो जाए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है इलेक्ट्रोस्टैटिक। स्टैटिक का मतलब होता है स्थिर या फिर जो मोशन में ना हो, जो गतिमान ना हो, जो गतिमान ना हो उसको हम क्या कहते हैं, स्टैटिक कहते हैं। जो मोशन में ना हो बेसिकली उसको हम क्या कहते हैं, स्टैटिक कहते हैं। अब यहाँ पे जो इलेक्ट्रो वर्ड है, ये इलेक्ट्रो जो है वो charge के लिए यूज होता है। charge यानी कि आवेश। तो आवेश के लिए हम जनरली किसका यूज करते हैं, इलेक्ट्रो वर्ड का यूज करते हैं। तो अगर कहीं पे इलेक्ट्रोस्टैटिक लिखा हुआ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लिखा हुआ है, जहाँ पे भी इलेक्ट्रो वर्ड होगा वहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, वहाँ पे charge का यूज करेंगे। तो बेसिकली आप ये समझ जाएंगे कि अगर इलेक्ट्रो वर्ड आ रहा है तो वहाँ पे कहीं ना कहीं charge जो है वो लिंक है। तो ये पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है जिसमें हम charge पर ही पूरी की पूरी बात करने वाले हैं। charge स्टैटिक होगा यानी कि स्थिर होगा तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक पूरा पार्ट कवर करेगा। अगर charge मोशन में है तो वो इलेक्ट्रोडायनेमिक हो जाएगा या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हो जाएगा। ठीक है, तो डिपेंड कर रही है पूरी की पूरी ब्रांच charge पर। अब charge होता क्या है, charge को अगर हमें समझना है तो इससे इसके लिए हमें जो बहुत सारी थ्योरीज हैं charge को लेकर, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या कहा था, या उससे पहले जो अंबर एक धातु थी उसको रगड़ के जो एक बेसिक प्रॉपर्टी देखी गई थी वो क्या थी, वो हम सब समझेंगे। उससे पहले हम बात कर लेते हैं ये इलेक्ट्रोस्टैटिक जो है इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है यहाँ पर। तो पहला जिसमें हम ELECTROSTATIC force को कवर करेंगे, जिसमें हम ELECTROSTATIC force देखेंगे क्या होता है, दो charge अगर रखे हुए हैं तो उनके बीच फोर्स क्या क्या लगेगा, कौन सा फोर्स अप्लाई होगा। सेकंड जो हम देखेंगे वो देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक या electric field. सेकंड में हम electric field को कवर करेंगे। थर्ड में हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल देखेंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या होता है, उसकी डेफिनेशन, उसके साथ साथ उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज है, और साथ ही साथ इसमें एक इंपॉर्टेंट जो थ्योरम है जिसको हम बोलते हैं गॉस थ्योरम, तो वो भी हम यहाँ पे कवर करेंगे थर्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक के थर्ड पार्ट में। फोर्थ पार्ट में हम देखेंगे यहाँ पे जो capacitance है तो capacitance किस तरीके से वर्क करता है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है। सीरीज़ में जब हम उसको कनेक्ट करेंगे या फिर हम पैरेलली कनेक्ट करेंगे उसको सर्किट में तो वो किस तरीके से प्रॉपर्टी शो करेगा, वो हम यहाँ पे वन बाई वन देखेंगे। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक को हमने चार पार्ट में डिवाइड करके देखा है। फर्स्ट में हम ELECTROSTATIC force, सेकंड में electric field, थर्ड में पोटेंशियल या फिर गॉस थ्योरम जो है वो, और उसके साथ ही जो फोर्थ पार्ट होगा उसमें हम capacitance को कवर करेंगे। अब एक एक करके हम देख लेते हैं कि इसमें जब पहला पार्ट है जिसमें हम अभी ELECTROSTATIC force की बात कर रहे थे, उसमें कौन कौन से टॉपिक्स रहने वाले हैं। तो फर्स्ट जो टॉपिक रहेगा यहाँ पे वो रहेगा फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में बात करी थी अंबर नाम की धातु को जब रगड़ के देखा गया था तो वहाँ से हमें ये पता चला कि यार वो क्या कर रहा है, अट्रैक्शन या फिर रिपल्सन एक प्रॉपर्टी शो कर रहा है। ऐसे ही अगर कांच की छड़ को किसी रेशम के कपड़े से रगड़ के देखेंगे, अगर हम प्लास्टिक को अपने बालों से रगड़ के देखेंगे, तो ये एक जनरल प्रॉपर्टी शो करता है, या तो वो अट्रैक्ट करेगा किसी भी एक इंसुलेटेड मटेरियल को या फिर वो रिपेल करेगा। तो ये प्रॉपर्टी वो शो कर रहा था, जिस वजह से हमने देखा कि यार कोई तो एक ऐसा पार्टिकल है जो कि ट्रांसफर हो रहा है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में। तो वही प्रॉपर्टी जो निकल के आई वो कहाँ से निकल के आई, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। इसको हम सबसे पहले समझेंगे। उसके बाद property of electric charge, electric charge की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, कुलम्स लॉ, उसके बाद कुलम्स लॉ की जो वेक्टर फॉर्म में जो हम कुलम्स लॉ को लिखते हैं किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, यूनिट क्या है charge की, उसके बाद रिलेटिव परमिटिविटी और डाइइलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट को हम पूरा समझेंगे, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है। उसके बाद कंटिन्यूअस charge डिस्ट्रीब्यूशन, जिसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड करके देखते हैं हम, linear charge density, surface charge density और वॉल्यूम charge डेंसिटी। तो इसको हम यहाँ तक इस lecture में, पहले वाले lecture में समझेंगे। सेकंड जो पार्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक का, जिसमें हम electric field को कवर करेंगे, वहाँ पे हम electric field क्या होता है ये समझेंगे। उसके साथ ही electric field intensity and electric field strength, ये दोनों अलग अलग हैं या फिर एक ही है, तो ये ये हम उसी lecture में समझेंगे। उसके बाद electric field intensity due to a point charge, अगर एक कोई भी charge रखा हुआ है उसकी वजह से उसके आसपास जो electric field है वो कितना होता है, इसका पूरा डेरिवेशन हम नेक्स्ट lecture जो होगा सेकंड पार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक का उसमें देखेंगे। उसके साथ ही सुपर पोजिशन प्रिंसिपल है, इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स है। अब इसमें भी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो है वो due to point charge, due to dipole, due to equal and like charges and due to uniform field. तो इनकी वजह से जो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होगा या विद्युत बल रेखाएँ जो होंगी वो कैसी दिखाई देंगी, ये सब हम नेक्स्ट lecture में कवर करेंगे। उसके साथ ही properties of electric line of force, electric line of force की कम से कम पाँच और छः प्रॉपर्टी हैं, वो हम वन बाई वन समझेंगे, एक एक प्रॉपर्टीज को बारीकी से समझेंगे, उससे बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है एक दो नंबर में। इसी के साथ में इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, electric field intensity due to electric dipole, अगर कोई इलेक्ट्रिक डाइपोल रखा हुआ है तो उससे किसी भी पॉइंट पर उसके उससे आ, आ, उसी एक्सिस पर और या फिर निरक्षीय स्थिति पर अगर हमें electric field निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। Torque on the electric dipole, electric dipole अगर रखा हुआ है किसी electric field में तो वो क्या करेगा, रोटेट करेगा, तो उस पर टॉर्क कितना हुआ, वो टॉर्क हमें निकालना है, तो उसका पूरा डेरिवेशन हम यहाँ पे देखेंगे। इसी के साथ में work, work done on electric dipole, अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल रखा हुआ है वो रोटेट कर रहा है तो उस पर कितना वर्क हो रहा है, कितना कार्य हो रहा है, ये सब चीजें हम जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक सेकेंड पार्ट में देखेंगे। इसके साथ ही जो थर्ड पार्ट होगा जहां पे हमें देखना है इलेक्ट्रिक लाइन इंटीग्रल जो है electric field का वो क्या होता है। ओके, तो ये जो पार्ट है वो क्या है, पोटेंशियल और गॉस थ्योरम से रिलेटेड है। तो इसमें सबसे पहले हम लाइन इंटीग्रल electric field का देखेंगे, उसके बाद potential and potential difference, then potential due to single point charge and potential due to group of charge and potential due to electric dipole. तो पोटेंशियल अभी तक हमने क्या देखा था, electric field देखा था सेकंड पार्ट में। अब थर्ड पार्ट में हम क्या देखेंगे, पोटेंशियल देखेंगे इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से। उसके साथ ही पोटेंशियल जो है वो इक्वी पोटेंशियल सरफेस क्या होती है, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, ये सब हम इसके थर्ड पार्ट में देखेंगे। Electrostatic potential energy, area vector क्या होता है या solid angles, electric flux, Gauss theorem आएगी, उसके बाद Coulomb's law from the Gauss theorem and उसके कुछ एप्लीकेशंस हैं, फाइव एप्लीकेशंस हैं जिसको हमें एक एक करके पूरा डेरिवेशन उसका समझना है, ठीक है। And electric field intensity due to line charge, plate sheet and charge and spherical shell. Okay, तो ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये बेसिकली अगर हम इसकी एप्लीकेशंस को समझ लेते हैं तो हमारा जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्ट पूरा का पूरा कवर हो जाता है, जहां से हमारे जो क्वेश्चंस हैं, बेसिक क्वेश्चंस जो बनते हैं, जो कि आपके entrance exam में भी आते हैं या फिर आपके आप अगर बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं तो Board exams में भी काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से आता है एप्लीकेशंस ऑफ गॉस थ्योरम से। तो यहाँ से हम एक ठोस क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा वो हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसके बाद लास्ट जो इलेक्ट्रोस्टैटिक का पार्ट है जिसमें हम कवर करेंगे बिहेवियर ऑफ कंडक्टर्स, कंडक्टर्स का बिहेवियर कैसा होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में। इसके साथ ही इलेक्ट्रिकल capacitance क्या होता है, principle of capacitance, capacitance of parallel plate capacitor, ऐसी सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन capacitance का क्या होगा, एनर्जी स्टोर्ड, कितनी एनर्जी स्टोर हो जाएगी capacitor में, या उसकी एनर्जी डेंसिटी क्या होगी। एनर्जी डेंसिटी का मतलब होता है पर यूनिट वॉल्यूम में कितनी एनर्जी स्टोर हुई है, वो उसकी एनर्जी डेंसिटी होती है। इसी के साथ में energy stored in series and parallel combination of capacitance. उसके साथ ही हम यहाँ पे देखेंगे कि पोलर और नॉन पोलर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, polar and non polar. Polar और नॉन पोलर मतलब जिसमें जो charge है वो दोनों चार्जेस, जैसे हमने डाइपोल देखा था, तो पोलर का मतलब होता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों पोल हैं। नॉन पोलर मतलब जिसमें ब्रेक नहीं होता पॉजिटिव नेगेटिव में, तो वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल होंगे। डाइइलेक्ट्रिक, डाइइलेक्ट्रिक का पोलराइजेशन हम यहाँ पे देखेंगे, and polarising vector and dielectric strength, उसके साथ ही parallel plate capacitor with dielectric slab and Van de Graaff generator, जो कि सिलेबस से इसमें से बहुत सारी, बहुत सारी चीज़ें हट चुकी है, लेकिन हम इनको वन बाई वन कवर कर देंगे। ओके, बीच में एक टॉपिक छूट गया, loss of energy on, uh, sharing charge between two capacitor. तो दो capacitor के बीच में जब charge का शेयर होता है या डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो उसमें कितनी एनर्जी का लॉस होता है, तो ये भी पूरा डेरिवेशन हम देखने वाले हैं। तो आते हैं अपने मेन टॉपिक पे जो कि है यहाँ पे। तो ये अभी इस lecture में हम कवर करने जा रहे हैं। पहला होगा यहाँ पे फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, इस टॉपिक को हम समझेंगे ELECTROSTATIC force के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture, और सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पे charge की। तो फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी को समझने से पहले हम charge को समझते हैं। तो charge ऐसा पार्टिकल है जो कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब ट्रांसफर होता है तो कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज शो करता है, या तो बॉडी को अट्रैक्ट करेगा या फिर बॉडी को रिपेल करेगा। तो वो एक ऐसा पार्टिकल जो कि किसी एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होता है या दूसरी बॉडी में एंटर करता है तो उसकी प्रॉपर्टी में चेंज करता है, वो क्या पार्टिकल क्या है, charge है। अब फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो frictional electricity is the electricity produced by the rubbing two suitable bodies. अगर दो बॉडीज को हम आपस में रब करें तो क्या होता है, उससे पार्टिकल का ट्रांसफर होता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, और जब पार्टिकल यानी कि charge एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होगा तो बॉडीज जो है वो बेसिक प्रॉपर्टीज शो करने लगेंगी। अब जैसे यहाँ पे हमने पहला एग्जांपल लिया है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसे हमने एक लिया है यहाँ पे सिल्क क्लॉथ एंड दूसरा हमने लिया है ग्लास। दोनों को अगर आपस में रब किया जाता है तो ग्लास जो है उस पर, ग्लास रॉड पर क्या आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। ग्लास रॉड पर पॉजिटिव charge आने का मतलब ये है कि अगर इस पर पॉजिटिव आया है तो दूसरी बॉडी पर क्या आएगा, दूसरी वाली जो बॉडी हमने जिससे रब किया है उस पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया। तो सिल्क पर, सिल्क पर आ जाएगा नेगेटिव charge और ग्लास पर कौन सा charge आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। अगर दो अपोजिट charge हैं तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करने लगेंगे, फिर अट्रैक्ट करने लगेंगे। सेम ऐसे ही यहाँ पे इबोनाइट हमने लिया है और इबोनाइट को हमने जो है वो फ्लैनल से इसको अगर हमने रब किया, इबोनाइट की कोई रॉड है उसको अगर हमने फ्लैनल से रब किया है तो इबोनाइट की जो रॉड है उस पर आ गया नेगेटिव charge और इस फ्लैनल क्लॉथ पर क्या कौन सा charge आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। तो पॉजिटिव और नेगेटिव केवल इलेक्ट्रॉन के लैक और इलेक्ट्रॉन रिच को शो करते हैं, ये हम आगे अभी देखेंगे।
तो electrons in glass are loosely bound, जिसकी वजह से क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन जो थे वो ट्रांसफर हो गए किसमें, जो सिल्क क्लॉथ था उसमें ट्रांसफर हो गए, क्योंकि जो ग्लास में इलेक्ट्रॉन थे वो क्या थे, लूजली बाउंड थे, यानी कि बहुत ही कमजोर एक बंध से जुड़े हुए थे, जिसकी वजह से सिल्क में वो क्या हो गए, ट्रांसफर हो गए। अब ग्लास में इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, उस पर क्या आ गया, पॉजिटिव charge आ गया। सिल्क पर इलेक्ट्रॉन पहुँच गए, इसका मतलब उस पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया। तो रिजल्ट क्या निकला, glass becomes positively charge and silk become negatively charge. इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन पर, आ, फर में जो इलेक्ट्रॉन थे, इबोनाइट का जो हमने रॉड ली थी, इसमें जो इलेक्ट्रॉन थे वो लूजली बॉन्ड थे, जिसकी वजह से, आ, जो फ्नेल था उसमें इलेक्ट्रॉन लूजली बॉन्ड थे, जिसकी वजह से वो ट्रांसफर हो गए किसमें, इबोनाइट रॉड में। तो हमने यहाँ पर रिजल्ट क्या देखा कि जो इबोनाइट रॉड थी वो नेगेटिवली charge हो गई और जो फर था वो पॉजिटिवली charge हो गया। तो इसको बोलते हैं फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, जिसकी वजह से अगर हम, अ, दो बॉडीज को रब करते हैं तो charge का ट्रांसफर होता है, तो इसको हम फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। It is very important to note that electrification of the body, whether positive or negative, is due to transfer of electron from one body to another. एक बॉडी से दूसरी बॉडी में जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा तभी क्या होगा, charge जो है वो पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकता है। इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर नहीं होगा तो बॉडी न्यूट्रल रहेगी, अगर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है तभी बॉडी पॉजिटिव या फिर नेगेटिव हो सकती है। इसका मतलब ये है जो मैंने अभी बताया था, electron rich, electron rich negative charge, electron lack positive charge. Okay, तो इसको हम बेसिक इलेक्ट्रॉन थ्योरी कहते हैं। अब इलेक्ट्रॉन थ्योरी यही बताती है कि अगर किसी बॉडी में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो वो नेगेटिवली charge बॉडी होगी, अगर किसी बॉडी में इलेक्ट्रॉन कम है तो वो पॉजिटिवली charge बॉडी होगी। तो ये यहाँ से नोट कर सकते हैं, ग्लास को सिल्क के साथ, ग्लास को हमने सिल्क के साथ में रब किया, पॉजिटिव नेगेटिव। वुल या फिर फनल को हमने किसके साथ में रब किया था, अंबर, एवोनाइट, रबर या प्लास्टिक किसी के भी साथ रब करेंगे तो इस पर नेगेटिव charge आएगा और इस पर पॉजिटिव charge आएगा। इबोनाइट जो रॉड थी हमने इसको अगर पॉलीथीन के साथ रब किया तो पॉलीथीन पर नेगेटिव charge आएगा और इबोनाइट पर पॉजिटिव charge आएगा। या फिर ड्राई हेयर को हम कॉम के साथ में रब करते हैं, प्लास्टिक के साथ में रब करते हैं तो उस पर नेगेटिव charge आ जाएगा, जबकि जो ड्राई हेयर है उस पर पॉजिटिव charge आ जाएगा। तो ये आप नोट कर सकते हैं। प्रॉपर्टीज की बात अगर हम करें charge की, तो charge की प्रॉपर्टीज क्या है, there Exist only two types of charges, namely positive और नेगेटिव। जैसा अभी हमने देखा था कि या तो पॉजिटिव charge होगा या फिर नेगेटिव charge होगा। इसके अलावा कोई तीसरा न्यूट्रल, न्यूट्रल कोई charge नहीं है। न्यूट्रल का मतलब ये हो गया कि ना तो उस पर पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, जितने पॉजिटिव है उतने ही नेगेटिव है, तो ये इक्वल charge है। ओके, इक्वल charge मतलब जितने पॉजिटिव उतने ही नेगेटिव, तो मिलकर के न्यूट्रल हो गए वो। तो या तो पॉजिटिव charge होते हैं या तो नेगेटिव charge होते हैं, इसके अलावा तीसरा कोई charge होता नहीं है। ठीक है, तो there are two types of charge, positive and negative. Like charges repel and unlike charges attract each other. एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, लाइक चार्जेस जो होंगे वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और अनलाइक चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। जैसा हमने देखा था नेगेटिव और पॉजिटिव charge अगर हैं तो एक दूसरे को अपनी तरफ खींचेंगे, ये इधर की तरफ खींचे, खींचेगा अपने को, ये वाला charge इसको इधर की तरफ खींचेगा, और ये पॉजिटिव charge इसको इधर की तरफ खींचेगा। तो अनलाइक चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जबकि लाइक चार्जेस जो होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। charge की अगर हम बात करें तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। इसका मतलब ये है कि charge के लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। charge अगर हमने देख लिया, कह, कह दिया हमने कि टू कूलम का charge है, तो ये नहीं कहेंगे हम कि टू कूलम का charge नॉर्थ में है, साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट में, उसके लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। टू कूलम का charge जो है वो अंडरस्टूड है कि वो किसी भी डायरेक्शन में होगा, टू कूलम का ही रहेगा। ठीक है, तो charge is additive nature, charge is additive होता है, मतलब इसको अगर हम, अ, देख, हमारे पास, अ, टू कंडक्टर है, एक पर टू माइक्रोकुलम का charge है, एक पर माइनस टू माइक्रोकुलम का charge है, दोनों को अगर हमने आपस में टच कराया तो two minus two, two minus two कितना हो गया, जीरो हो गया। तो ये एडिटिव नेचर के होते हैं, यानी कि इनको आपस में जोड़ा जा सकता है। तो जो भी नेचर होगा उसके साइन के साथ में हम उसको ऐड करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख सकते हैं यहाँ पे टू है, फाइव माइक्रोकुलम का charge है, plus five and minus three microcoulomb का charge है, तो पाँच और दो सात, सात में से तीन गया, कितना बचा, चार, तो फोर माइक्रोकुलम, फोर कुलम का charge यहाँ पे बचा है। इसी तरीके से charge जो है वो क्वांटाइज होता है। क्वांटाइज का मतलब होता है कि वो अकेला होता है, ये नहीं है कि क्वांटाइज मतलब, अ, यहाँ पे अगर हम देखें एग्जाम्पल के तौर पर तो electric charge exist in discrete packet rather than the continuous amount. एक कंटिन्यूअस अमाउंट की जगह एक डिस्क्रीट पैकेट में ये होते हैं। जैसे अगर हम देखें किसी बॉडी पर जो charge होगा वो इलेक्ट्रॉन का एन मल्टीपल होगा, एन मल्टीपल मतलब इंटीजर मल्टीपल होगा। तो it can be expressed in integral multiple fundamental electronic charge. Fundamental electronic charge क्या होता है, E is equal to one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Okay, तो ये इलेक्ट्रॉन पर charge होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव नेचर का होता है तो हम इसमें नेगेटिव लगा सकते हैं। तो इसी का एक मल्टीपल होता है, किसी भी बॉडी पर जो charge होगा वो इलेक्ट्रॉन पर जितना charge होता है उसके मैग्नीट्यूड के एन मल्टीपल होता है, जहां पर एन क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। कभी ऐसा नहीं होगा कि एक बॉडी पर जो charge है वो दूसरी बॉडी का हाफ हो जाए।
दूसरी बॉडी का, एक बॉडी पर जो charge होगा वो इलेक्ट्रॉन का डेढ़ गुना हो जाए या साढ़े चार गुना हो जाए, फोर पॉइंट फाइव टाइम्स, तो ऐसा नहीं होगा। वो क्या होगा, फोर टाइम्स होगा या फिर फाइव टाइम्स होगा, टू टाइम्स होगा या फिर थ्री टाइम्स होगा। Two point five, one point five इस इतना इसमें नहीं हो सकता कभी भी, तो वो इंटीजर्स नहीं होते। तो quantization of, principle of quantization of charge क्या कहता है कि uh, किसी भी बॉडी पर जो charge होता है वो इलेक्ट्रॉन पर charge के मैग्नीट्यूड का इंटीग्रल मल्टीपल, मल्टीपल होता है, यानी कि Q is equal to N E बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लेंगे। इसी के साथ में charge जो होता है वो क्या रहता है, कंजर्व रहता है। कंजर्व का मतलब ये हो गया कि, तो एग्जांपल के तौर पर मैं यहाँ पे बता देता हूँ, when a glass rod is rubbed with silk, अगर किसी एक ग्लास रॉड को सिल्क के साथ में हमने रब किया तो सिल्क पर, सिल्क पर कौन सा charge आता है, नेगेटिव charge आता है। ग्लास रॉड पर कौन सा charge आएगा, पॉजिटिव charge आएगा, उतने ही अमाउंट में। जितना अमाउंट में नेगेटिव charge सिल्क पर आएगा उतनी ही अमाउंट में पॉजिटिव charge किस पर आएगा, ग्लास रॉड पर आएगा। क्योंकि charge जो होता है वो क्या होता है, कंजर्व रहता है। वो क्या होगा, वो चेंज नहीं होगा कि यहाँ से अगर ट्रांसफर हुआ तो दूसरे में अलग हो गया। तो नेट जो charge है वो क्या रहेगा, वो सेम रहेगा, मतलब वो फिक्स रहेगा कि अगर टू माइक्रोकुलम का charge था या फोर माइक्रोकुलम का charge था तो वो फिक्स रहेगा, अभी भी टू माइक्रोकुलम या फोर माइक्रोकुलम ही charge होगा टोटल। ओके, तो charge क्या रहता है, कंजर्व रहता है और इनवेरिएंट है, जो मैं पहले बता रहा था। charge क्या है, इनवेरिएंट है। कि charge को आप अर्थ पर देखें, अगर अर्थ पर charge फोर कुलम का है तो मून पर अगर होगा वही charge तो उसका जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज होने वाला नहीं है। charge अगर अर्थ पर इतना है तो मून पर भी उतना ही charge होगा, जिससे फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे उस पर कोई फर्क पड़ता नहीं है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस मतलब यहाँ हो या फिर किसी और प्लेनेट पर हो, कोई फर्क उस पर नहीं पड़ेगा। तो charge is a invariant. Charge क्या होता है, एक इनवेरिएंट होता है, जिससे उस पर फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब बात करते हैं कूलम्ब्स लॉ की। तो व्हाट इज कूलम्ब्स लॉ या फिर force between two point charges, दो पॉइंट चार्जेस के बीच में फोर्स, वही क्या होता है, कूलम्ब्स लॉ कहलाता है। तो इसको हम समझ लेते हैं सबसे पहले। तो कूलम्ब्स लॉ, इससे पहले आपने क्लास इलेवेंथ में ग्रेविटेशन फोर्स पढ़ा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ा होगा। तो ग्रेविटेशनल फोर्स को अगर हम कूलम्ब्स लॉ से या फिर ELECTROSTATIC force से कंपेयर करें तो लगभग लगभग सेम है। जैसे अगर हम बात करें कूलम्ब्स लॉ की, तो कूलम्ब ने अपने स्टडी में, अपने एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव किया या ये देखा कि अगर दो पॉइंट चार्जेस हैं तो सपोज are दूरी पर वो रखे हुए हैं, तो आर डिस्टेंस अगर यहाँ पे है Q1 and Q2 के बीच की, तो according to the Coulomb's law उन्होंने कहा कि जो force between the two charges है वो क्या होगा, उन दोनों चार्जेस के, अ, प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एंड जो उनके बीच की डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो according to the Coulomb's law electrostatic force of interaction, interaction means attraction या repulsion between two point electric charge is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between the between them act along the line joining the two charges. तो दो चार्जेस के बीच की जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं, अ, इनवर्स स्क्वायर लॉ। क्या बोलते हैं? इनवर्स स्क्वायर लॉ। ओके, तो इसको बोला जाता है इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो आप इसको देख सकते हैं, ये जो लिखा हुआ है मैंने इसको आप देख लीजिएगा। इनवर्स स्क्वायर लॉ इसको क्यों बोला जाता है? इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे ये जो है दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस जितनी है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, जिस वजह से इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ भी बोलते हैं। ऐसे ही ग्रेविटेशनल जो फोर्स है उसको भी इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं बिकॉज ऑफ दिस रीजन, इस रीजन की वजह से। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, यहाँ पे हमने देखा कि फोर्स जो है वो चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर हम जब इसको कंबाइन करेंगे तो इसका मतलब हो गया F is proportional to Q one Q two upon R square and F is equal to K Q one Q two upon R square. जब प्रोपोर्शनल का साइन हटता है तो एक कांस्टेंट आता है, ध्यान रखिएगा। तो इस कांस्टेंट को हम यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट कहते हैं या फिर हम इसको बोलते हैं ELECTROSTATIC force constant. Proportionality constant है ये क्योंकि प्रोपोर्शनल का साइन हटाया है और ये के की वैल्यू यहाँ पे हमने अप्लाई करी है। तो इसको प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट के साथ साथ में क्या बोलेंगे, ELECTROSTATIC force कांस्टेंट भी बोलेंगे, या फिर हम इसको कूलम्ब कांस्टेंट भी बोल देते हैं। अब इसकी वैल्यू जो होती है वो फिक्स होती है फॉर वैक्यूम। तो अगर हम वैक्यूम के लिए बात करें या वैक्यूम में दो चार्जेस रखे हुए हैं या फिर एयर में भी रखे हुए हैं, तो एयर और वैक्यूम का जो सेंस है वो लगभग एक ही ले लिया जाता है। ये जो होता है one upon four pi epsilon naught के इक्वल होता है, जहां पर एप्सिलॉन नॉट जो है वो परमिटिविटी होती है, ठीक है, किसकी, वैक्यूम की। तो यहाँ पे eight point eight five into ten to the power minus twelve, यहाँ पे लिख देंगे एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, eight point eight five into ten to the power minus twelve. ये इसकी परमिटिविटी की वैल्यू होती है, तो ये आप नोट कर सकते हैं, ठीक है, one upon four pi epsilon naught. और अगर one upon four pi epsilon naught की वैल्यू आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है तो ये होती है nine into ten to the power nine newton metre square पर कूलम्ब स्क्वायर। तो ये, अ, के की वैल्यू होती है, ये डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं या फिर one upon four pi epsilon naught भी यूज कर सकते हैं और ये वैल्यू यहाँ पे लिख सकते हैं। ओके, अगर मीडियम है कोई तो वहाँ पे हम एप्सिलॉन का यूज करेंगे, वहाँ पे एप्सिलॉन नॉट यूज नहीं करेंगे। मान लीजिए कि अगर आ, दो charge हैं और वो किसी और मीडियम में रखे हुए हैं, ग्लास में रखे हुए हैं या फिर वाटर में रखे हुए हैं या कोई और मीडियम है जिसमें वो दो चार्जेस रखे हुए हैं, तो उसके लिए हम एप्सिलॉन नॉट यूज नहीं करेंगे। वहाँ पे हम के की जगह क्या यूज करेंगे, one upon four pi epsilon. वहाँ पे one upon four pi epsilon जो है, एप्सिलॉन उस मीडियम की परमिटिविटी है। ओके, एप्सिलॉन नॉट क्या होती है, वैक्यूम की परमिटिविटी होती है। एप्सिलॉन क्या है, उस वैक्यूम, उस मीडियम की परमिटिविटी है, जहाँ पर ये जो एप्सिलॉन है वो किसके इक्वल होता है, तो एप्सिलॉन इज इक्वल होता है के एप्सिलॉन नॉट के। किसके इक्वल होता है, के एप्सिलॉन नॉट के इक्वल होता है। तो इस के एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन की जगह के एप्सिलॉन नॉट अगर हम यहाँ पे लिखेंगे, के क्या है यहाँ पे, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, तो डाइलेक्ट्रिक कोएफिशिएंट के है। तो अगर हम ये यहाँ पे यूज करें तो क्या हो जाएगा, F is equal to one upon four pi epsilon naught की जगह हो जाएगा one upon four pi epsilon naught K। तो यहाँ लिख देते हैं one upon four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square. तो ये वाला जो के है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसकी वैल्यू एयर एंड वैक्यूम के लिए वन होती है। जनरली हम एयर एंड वैक्यूम के लिए इसकी वैल्यू क्या ले लेते हैं, वन ले लेते हैं। तो आप ये नोट चेक कर सकते हैं। तो मीडियम में जो ये आ, हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो यूज करेंगे one upon four pi epsilon naught K Q one Q two upon R square. Epsilon naught की वैल्यू मैंने आपको बताई थी eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square, and one upon four pi epsilon naught की वैल्यू मैंने आपको बताई थी nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square. Okay, तो ये वैल्यूज आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, right. Next, continuous charge distribution. नाम से पता चल रहा होगा कंटिन्यूअस यानी कि लगातार, charge आवेश, डिस्ट्रीब्यूशन वितरण। तो सतत इसको हम बोलते हैं हिंदी में बेसिकली, तो सतत आवेश घनत्व वितरण या फिर कंटिन्यूअस charge डिस्ट्रीब्यूशन, इसको हम समझेंगे। क्या होता है कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी का मतलब होता है लगातार, मतलब अगर आप देखो कि आ, मैं जहाँ तक नज़र दौड़ा रहा हूँ वहाँ पे एक ही जैसा अगर मुझे दिख रहा है तो वो मेरे लिए कंटिन्यूअस है। जहाँ तक मैं नज़र दौड़ा रहा हूँ वहाँ पर मेरे लिए अगर एक ही जैसा है, रेगुलर है, तो वो क्या है मेरे लिए कंटिन्यूअस है। तो ऐसे ही क्या होता है कि अगर charge का डिस्ट्रीब्यूशन किसी बॉडी में एक जैसा है, एक समान है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस charge डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब हो गया वितरण। तो अगर एक समान बटे हुए हैं charge पूरी बॉडी पर, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कंटिन्यूअस charge डिस्ट्रीब्यूशन बोलेंगे। अगर इसकी डेफिनेशन अगर आपको देखनी है तो कह सकते हैं any charge which covers a space with dimensions much less than its distance away from the observation point can be considered a point charge. So a system of closely space, spaced charge is said to be, uh, said to form a continuous charge distribution. It is useful to consider to den-, uh, the density of the charge distribution as we do for a density of solid, liquid and gases. जैसे हमारे पास एक बॉडी है, सपोज ये एक रेक्टेंगुलर शेप में कोई बॉडी मेरे पास एक प्लेट है, तो इस प्लेट का क्या होता है, अपना एरिया होता है। तो इस एरिया में charge का डिस्ट्रीब्यूशन अगर एक समान है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि इसकी charge डेंसिटी जो होगी वो क्यू अपॉन ए होगी, क्योंकि पर यूनिट एरिया पर जो charge है वो कितना है, क्यू है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, सरफेस charge डेंसिटी। तो इस तरीके से हमने charge डेंसिटी को, charge डिस्ट्रीब्यूशन को तीन टाइप से डिवाइड कर लिया। यानी कि पहला टाइप हमने लिखा लाइन और लीनियर charge डेंसिटी। लाइन का मतलब हो गया एक सिंपल वायर है जिसकी लेंथ है, उसका कोई एरिया नहीं है, ठीक है। लेंथ अगर ले रहे हैं, लेंथ में charge का डिस्ट्रीब्यूशन देख रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं लीनियर charge डेंसिटी और इसको रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। तो if the charge is distributed over the straight line over the, uh, circumference of a circle और over the edge of the cuboid etc, then the distribution is called the linear charge distribution. अगर हम किसी एक charge का डिस्ट्रीब्यूशन उसकी स्ट्रेट लाइन के अलोंग देख रहे हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, लीनियर charge डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। और लीनियर charge डिस्ट्रीब्यूशन को लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, क्यू अपॉन एल, क्योंकि हम पर यूनिट लेंथ पर देख रहे हैं तो charge पर यूनिट लेंथ, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे this is charge per unit length. Okay, तो ये क्या है, charge पर यूनिट लेंथ है। तो आप इसको नोट कर लीजिएगा। charge पर यूनिट लेंथ का मतलब हो गया कि अगर हम इसकी यूनिट की बात करेंगे तो वो हो जाएगा कुलम। charge की यूनिट क्या होती है, कुलम। पर यूनिट लेंथ का मतलब हो गया लेंथ की यूनिट क्या होती है, मीटर, कुलम पर मीटर। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, कुलम पर मीटर। तो लैम्डा की यूनिट क्या हो गई, कुलम पर मीटर। ओके, तो टोटल charge जो होगा लाइन, आ, लाइन पर, यानी कि क्यू की जो वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो इंटीग्रेशन कर देंगे, linear integration lambda D L, इसको बोलते हैं लीनियर इंटीग्रेशन, एल लगा हुआ है इंटीग्रेशन के साथ में, तो ये लीनियर इंटीग्रेशन हो गया, तो ये हो जाएगा लैम्डा डी एल। तो डी एल क्या है यहाँ पे, ये जो पूरी एक लाइन है जिसपे पॉजिटिव charge है, तो इतना जो पार्ट हमने लिया है ये डी एल है और इस पर charge हमने ले लिया डी क्यू। ओके, तो इस डी क्यू की वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी, ये होगी लैम्डा डी एल, और यहाँ से इंटीग्रेशन करेंगे तो, अ, D Q is equal to Q हो जाएगा and which is equal to integration of lambda D L, linear integration. Okay, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं, entrance exam में भी पूछे जाते हैं, अगर आप बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, संभावना है।
नेक्स्ट देखते हैं लीनियर charge डिस्ट्रीब्यूशन के साथ में मैंने बताया था surface charge distribution. Surface charge distribution का मतलब होता है कि अगर charge जो है पूरी सरफेस पर एक समान रूप से बटा हुआ है या वितरित है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो वो क्या हो जाएगा, सरफेस charge डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। सरफेस charge डेंसिटी क्या होती है कि if the charge is distributed over the surface area then the distribution is called the surface charge distribution, and इसको रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से Q upon S, S for surface area. And अगर हम एक सरफेस ले रहे हैं उसमें एक यूनिट, एक छोटा सा पार्ट हमने ले लिया एरिया का, जिसको हमने ds से रिप्रेजेंट किया, तो ds पर जो charge है वो कितना है, dq है, या sigma is equal to D, D Q over D S. Okay, तो यहाँ से dq की वैल्यू निकाल लोगे तो कितना हो जाएगा, सिग्मा ds। इसको इंटीग्रेट कर दो तो यहाँ से q की वैल्यू निकल जाएगी। सरफेस, इसको क्या बोलते हैं, एरियल इंटीग्रेशन, ठीक है, या सरफेस इंटीग्रल। तो सरफेस इंटीग्रल यहाँ पे हम यूज करेंगे और ये हो जाएगा सिग्मा ds के इक्वल। नेक्स्ट आता है वॉल्यूम charge डिस्ट्रीब्यूशन। नाम से पता चल रहा है कि अगर charge का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे के पूरे वॉल्यूम पर है तो इस प्रकार के डिस्ट्रीब्यूशन को हम क्या कहते हैं, वॉल्यूम charge डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं, एंड रिप्रेजेंटेड बाय रो। तो रो से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे क्यू अपॉन, यहाँ पे हम वी लिख सकते हैं, Q upon V, and rho is equal to Q upon D Q over D V. तो ये हो जाएगा Q is equal to volume integral, volume integral rho D V. तो ये इसका क्या हो गया, वॉल्यूम charge डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। तो इस तरीके से हमने क्या-क्या देखा इस पूरे lecture में, एक बार मैं आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। हमने यहाँ पे देखा था एक तो फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, सबसे पहले हमने बात किसकी करी थी, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी की करी थी। उसके बाद हमने प्रॉपर्टीज देखी थी इलेक्ट्रिक charge की, उसके बाद कूलम्ब्स लॉ देखा था, कूलम्ब्स लॉ के साथ में फिर हमने आ, उसकी वेक्टर फॉर्म देखी थी। वेक्टर फॉर्म क्या होती है, देखो अगर हम कूलम्ब्स लॉ की वेक्टर फॉर्म देखेंगे तो हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे कूलम्ब्स लॉ की, एफ इज इक्वल टू कितना होता है, K Q one Q two upon R square. तो हम इसको अगर वेक्टर फॉर्म में देखेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं F vector is equal to K Q one Q two upon R cube and R cap. Okay, तो इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन वेक्टर फॉर्म। तो हमने वेक्टर फॉर्म देखी इसमें, और इसी के साथ में यूनिट charge क्या होते हैं, unit charge and relativity, relative permittivity and dielectric constant, इसके साथ continuous charge distribution, linear charge, surface charge and volume charge distribution. तो अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले टॉपिक की जिसका नाम है electric field. Electric field, field यहाँ पर देखो मैंने बताया था कि इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रो जब भी वर्ड आएगा तो हम समझेंगे वहां पे charge, उसका जो सेंस लेंगे वो charge से लेंगे। फील्ड का मतलब होता है एक रीजन, एक उसका क्षेत्र। तो अगर मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूं तो मैं कितना क्षेत्र यहाँ पे देख पा रहा हूं, कितना क्षेत्र मेरे अंडर में है, कितना मैं कवर कर पा रहा हूं, तो ये सब मेरा क्षेत्र है। ऐसे ही एक charge जहाँ तक उसका प्रभाव है, जहाँ तक वो अपना प्रभाव डाल पा रहा है, वो उस charge का क्षेत्र होगा। तो अगर हम फील्ड की बात कर रहे हैं, electric field की बात कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रिक charge का रीजन या इलेक्ट्रिक charge का इफेक्ट जिस जिस पॉइंट पर हो रहा है वो सारा सारा क्षेत्र या सारा फील्ड उसका अपना फील्ड होगा, उसी को हम electric field कहेंगे। तो ये तो सामान्य भाषा में हो गया। अगर हम इसकी डेफिनेशन को देखें तो इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है, तो हम कहेंगे कि electric field is a region of space around a charge और a system of charge within which other charged particle experience electrostatic force. तो एक charge के चारों ओर का वह क्षेत्र या सिस्टम ऑफ charge के चारों ओर का वह क्षेत्र, वह रीजन जहाँ पर कोई दूसरा एक charge, अगर कोई दूसरा charge हम लेके जाए तो वो एक ELECTROSTATIC force यानी कि स्थिर विद्युत बल का अनुभव करेगा, तो उस क्षेत्र को या उस रीजन को हम क्या कहेंगे, electric field कहेंगे। तो मैंने बताया था कि एक charge के चारों ओर का या एक आवेश के चारों ओर का क्षेत्र जहाँ तक कोई दूसरा charge एक बल का अनुभव कर रहा है तो वो पूरा क्षेत्र उसका है, अपना है, और वही क्या है, उसका electric field है। तो ध्यान रखिएगा, जिस charge की इलेक्ट, के कारण वो फोर्स अनुभव कर रहा है वो electric field उसी charge का होगा। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं कि आठ माइक्रोकुलम, एट माइक्रोकुलम का एक charge रखा हुआ है, इसके पास में एक charge लाया गया तो यहाँ तक इसने कोई फोर्स का एक को एक्सपीरियंस नहीं किया, लेकिन जैसे ही वो इस रीजन के अंदर एंटर किया उसने तो यहाँ पर एक फोर्स उसे लगा जो कि इस डायरेक्शन में था, ठीक है। तो इससे हमें यह पता चल गया कि अगर इसी की डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है तो ये क्या है, एक अपोजिट charge है, अनलाइक चार्जेस हैं। और साथ ही साथ फोर्स अगर वो एक्सपीरियंस कर रहा है charge, इसका मतलब अब यहाँ से इसका एक फील्ड स्टार्ट हो गया है। तो ये फील्ड किसका है, ये एट माइक्रोकुलम वाले charge का है, ना कि इस वाले charge का, ठीक है। जिस charge को हम लेकर आ रहे हैं अंदर उस charge का फील्ड नहीं है, फील्ड किसका है, इस वाले charge का है, जिसके कारण वो रीजन क्रिएट हुआ और उस रीजन में उसने फोर्स को एक्सपीरियंस किया दूसरे charge ने। तो ध्यान रखिएगा, एक ही charge की वजह से electric field होता है या एक particular charge, system of charge की वजह से electric field होता है। ओके, नाउ थियोरेटिकली अगर हम बात करें तो theoretically electric field extends up to infinite, but particle, अगर हम प्रैक्टिकली बात करें तो it is limited to a certain distance. अगर हम थियोरेटिकली बात करें तो हम यहाँ पे अगर, अ, देखते हैं तो E is equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. Okay, ये फॉर्मूला हम बेसिकली electric field के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वही सेम जैसे फोर्स था वो इस, अ, डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, यहाँ पर भी आप देखेंगे electric field जो है वो क्या है, electric field को अगर समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये भी जो है वो डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल निकल के आ रहा है। तो डिस्टेंस अगर इनफाइनाइट है तो अब ज़ीरो हो जाएगा, तो ऐसा तो कुछ एग्जिस्ट करता नहीं है। मतलब अगर इसका रीजन देखें तो वन टू एन ये हो सकता है, यानी कि एक से लेके और एन तक कुछ भी आप ले लो, ठीक है, इनफाइनाइट से कम, तो यहाँ तक electric field एग्जिस्ट करेगा थ्योरेटिकली। बट प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो इसका एक लिमिटेड रीजन होता है, यानी कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद, एक पर्टिकुलर रीजन के बाद, लिमिट के बाद ये electric field शो नहीं करेगा, या electric field की जो इंटेंसिटी है वो डिस्टेंस के साथ में धीरे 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 समाप्त होती रहेगी। जितना नजदीक होगा charge के कोई भी पार्टिकल या कोई भी charge, उतना ही electric field की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, जितना दूर जाओगे उतनी ही कम हो जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं electric field स्ट्रेंथ और electric field इंटेंसिटी या फिर electric field इटसेल्फ, ओके। तो electric field स्ट्रेंथ हो या फिर electric field इंटेंसिटी हो या फिर electric field हो, ये तीनों एक ही चीजें हैं। जो भी आपसे कहा जाएगा तो आप एक ही डेफिनेशन या फिर एक ही उसके लिए जो सेंस है वो लेंगे। अब electric field स्ट्रेंथ जो होती है किसी भी पॉइंट पर, in electric field is a electrostatic force per unit positive charge. Positive charge यहां पर क्यों बोला गया? क्योंकि हम जब electric field लेते हैं तो जनरली जब electric field लिया जाता है तो उसको परखने के लिए, उसकी जांच करने के लिए हम एक टेस्ट charge का यूज करते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा क्या लिखा मैंने, टेस्ट charge. तो नाम से पता चल रहा है कि हम एक ऐसा charge लेंगे जिससे हम टेस्ट कर सकें कि electric field है कि नहीं है। तो ये टेस्ट charge इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये हमें पता है कि ये पॉजिटिव होगा, ठीक है, और ऑलवेज क्या होगा, ये पॉजिटिव होगा, क्योंकि हम ले रहे हैं, हम एज्यूम कर रहे हैं एक टेस्ट charge, तो ये ऑलवेज क्या होगा, इसका नेचर पॉजिटिव होगा और साथ ही साथ इसका जो मैग्नीट्यूड होगा बहुत ही स्मॉल होगा, या फिर नेग्लिजिबल भी हम ले लेते हैं with respect to another charge, तो बहुत स्मॉल इसका मैग्नीट्यूड होता है, जिसकी वजह से हम क्या लेते हैं, इस टेस्ट charge का यूज करते हैं electric field को परखने के लिए, ठीक है। तो टेस्ट charge जो कि क्या होता है, पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव हमने इसीलिए लिया क्योंकि हमें इसका नेचर पता रहे। तो एक हम पॉजिटिव charge को अगर हम डिवाइड करते हैं, पॉजिटिव, पॉजिटिव charge से अगर हम फोर्स को डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, electric field स्ट्रेंथ मिल जाती है। तो हम कह सकते हैं electric force per unit positive charge क्या कहलाता है, electric field स्ट्रेंथ कहलाता है, ठीक है। तो इसको इस, कुछ इस तरीके से समझते हैं। हमारे पास एक charge है Q प्लस Q है और यहाँ पर एक दूसरा charge है Q नॉट. तो Q नॉट यहाँ पर क्या है, टेस्ट charge है। तो मैंने जो बताया तो टेस्ट charge मतलब जिससे हम ये टेस्ट कर रहे हैं कि electric field की स्ट्रेंथ कितनी है, है भी कि नहीं है। तो पॉजिटिव जो charge होगा या फिर टेस्ट charge जो होगा वो हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं electric field की स्ट्रेंथ के लिए। तो अगर हम फोर्स की बात करें तो दोनों पॉजिटिव हैं, तो ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा। इसी के साथ में अगर नेगेटिव charge लेते हैं तो ये इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है और इधर की तरफ क्या हो रहा है, रिपल्सन हो रहा है। ओके, इंपॉर्टेंट है, अगर अनलाइक चार्जेस है तो अट्रैक्शन ही होगा और अगर लाइक चार्जेस है तो रिपल्सन ही होगा, ये आप ध्यान रखेंगे। तो ये हो गया प्रतिकर्षण और ये हो गया आकर्षण। ओके, तो आकर्षण कब होगा, जब अट्रैक्ट, अट्रैक्शन कब होगा, जब अनलाइक चार्जेस हैं। जब लाइक चार्जेस होंगे तो क्या हो जाएगा, रिपल्सन हो जाएगा। तो ये जो फोर्स अप्लाई हो रहा है, अगर हम इससे इसको डिवाइड कर दें इस charge से, तब हमें क्या मिलेगा, electric field मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं electric field E vector is equal to limit del Q tends to zero F vector upon del Q. Okay, तो ये क्या है, electric field स्ट्रेंथ है। electric field को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं E vector is equal to F vector upon Q naught, या फिर हम लिख सकते हैं E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square और आर कैप। होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो electric field की जो स्ट्रेंथ होती है वो होती है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अगर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into R cap. R cap क्या है, एक यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर क्या होते हैं, जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है, ठीक है। यूनिट वेक्टर्स क्या होते हैं, जिनका मैग्नीट्यूड वन होगा, तो वो सभी क्या होंगे, यूनिट वेक्टर्स कहलाएँगे। अब इस यूनिट वेक्टर को अगर हम देखेंगे तो इस यूनिट वेक्टर को हम किस तरीके से निकालते हैं, तो R cap is equal to होता है R vector upon mod of R vector. तो यूनिट वेक्टर निकालने का यही तरीका है, यानी कि उसके वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से अगर डिवाइड कर दे तो यूनिट वेक्टर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये टेस्ट charge है, the test charge is considered to be vanishingly small because its presence should not after the configuration of the charge. तो इसकी जो प्रेजेंस है, मैंने जब जैसे बताया था स्टार्टिंग में कि ये नेग्लिजिबल होता है, इसकी प्रेजेंस तभी तक हम एज्यूम करते हैं जब तक हमें electric field निकालना है। तो इसकी प्रेजेंस है या नहीं है उससे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा दूसरे वाले charge पर, ठीक है। And thus the electric field which is intended to be measured. तो इसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, electric field को मेजर कर सकते हैं। तो ये मुझे लगता है कि electric field आपका क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, वहां पे आप पूछ सकते हैं। तो electric field इंटेंसिटी क्या होती है, force per unit charge, positive charge, इसको हम electric field इंटेंसिटी कहते हैं। तो यहाँ से फॉर्मूला जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो यहाँ पे आर वेक्टर लगा, ई वेक्टर लगा देंगे और यहाँ पे यूनिट वेक्टर आर कैप ले लेंगे इसके साथ में, ठीक है। आगे बात करते हैं कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। सबसे पहले अगर क्यू नॉट हमने लिया है पॉजिटिव तो इसकी डायरेक्शन जो होगी electric field के अलोंग होगी, ठीक है। electric field जिस डायरेक्शन में है उसी डायरेक्शन में इसकी डायरेक्शन भी होगी, इसी, इसके मोशन की डायरेक्शन भी होगी। जैसे ये हमारे पास क्यू charge है पॉजिटिव, और यहाँ पर क्यू नॉट जो है वो भी पॉजिटिव है। तो electric field की डायरेक्शन जो होती है वो पॉजिटिव टू नेगेटिव होती है। ये इसको क्या कर रहा है, रिपेल कर रहा है, तो इसी डायरेक्शन में कर रहा है। तो along the direction of electric field इसकी डायरेक्शन होगी, ओके, क्योंकि ELECTROSTATIC force उसी डायरेक्शन में लग रहा है, उसको रिपेल कर रहा है। सेकेंड पॉइंट नोट करेंगे, electrostatic force on the negatively charged particle will be opposite to the direction of the electric field. अगर नेगेटिव charge है, जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा था, तो यहाँ पर अगर ये नेगेटिव charge है तो क्या होगा, क्यू नॉट को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ठीक है, क्यू नॉट को क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और अगर ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो इससे क्या होगा, electric field की अपोजिट डायरेक्शन में क्यू नॉट की डायरेक्शन होगी, क्यू नॉट का मोशन होगा। तो क्यू नॉट जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में मोशन कर रहा है। electric field की डायरेक्शन कहाँ है, इससे दूर, ठीक है, इसकी ओर होगी, तो यहाँ पे जो है ये इसकी अपोजिट डायरेक्शन में, तो यहाँ पे लिख लेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, electric force on the negatively charged particle, अगर क्यू नॉट नेगेटिव हो गया तो क्या होगा, will be opposite to the direction of the electric field, तो electric field की अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। Third point, electric field is the vector quantity whose magnitude and direction are uh, uniquely determined at every point and in a field. तो अगर फील्ड में हम किसी एक charge को लेते हैं, ठीक है, या charge की वजह से अगर हम electric field लेते हैं तो उसका जो फील्ड है वो डिटरमाइन होता है कि पॉजिटिव से निकलते हुए और नेगेटिव की ओर होगा, ठीक है। electric field की डायरेक्शन क्या होगी, ऑलवेज पॉजिटिव टू नेगेटिव होगी, नेगेटिव charge, ठीक है, पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge की ओर होगी। तो ये अंडरस्टूड है कि electric field में अगर हम कोई पॉइंट लेते हैं, कोई भी एक पार्टिकल के मोशन को डिटरमाइन करते हैं, उसका मोशन देखते हैं, तो उस पर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, फिक्स होगी, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। इसके बाद एसआई यूनिट की बात करें तो इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है न्यूटन पर कुलम। क्यों होती है, क्योंकि ई इज इक्वल टू हमने देखा था एफ अपॉन क्यू। एफ की जो यूनिट होती है वो होती है न्यूटन, क्योंकि फोर्स है, और क्यू क्योंकि एक charge है तो इसकी यूनिट होती है कुलम। तो इसकी जो यूनिट हो गई वो क्या हो गई, वो हो गई न्यूटन पर कुलम, ठीक है। तो डेरिवेटिव यूनिट होती है इसकी, डेराइव की गई है क्योंकि ये एक फोर्स एंड कुलम को मिला के, यानी कि charge को मिला करके इसकी यूनिट बनी है। Now electric field due to point charge. अब हमें एक पॉइंट charge की वजह से electric field का पूरा डेरिवेशन समझना है, तो हम यहाँ पे कंसीडर ये करेंगे कि हमारे पास एक पॉजिटिव charge है जो कि थ्री डी में कहीं पे भी रखा हुआ है। थ्री डी मतलब थ्री डायमेंशन में एक्स वाई जेड, इसके ओरिजिन पर हमने मान लिया कि यहाँ पर एक charge रखा हुआ है। इससे कुछ दूरी पर इस पॉइंट पर पी पर सपोज, जिसकी लोकेशन है X Y Z, X comma Y comma Z, यहाँ पर हमें electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, electric field फाइंड करना है। तो ये डिस्टेंस कितनी दे रखी है, आर वेक्टर, ये इसकी पोजीशन वेक्टर दे रखा है। पोजीशन वेक्टर यानी कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, इसका मैग्नीट्यूड अगर निकालोगे तो मॉड ऑफ आर वेक्टर, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस फोर्स को एग्जर्ट, फोर्स एग्जर्ट कराने के लिए हमें एक टेस्ट charge लेना पड़ेगा। तो हम ये मानेंगे कि इस पॉइंट पी पर एक टेस्ट charge रखा हुआ है। टेस्ट charge मैंने आपको बताया था क्या था, क्या होता है ये परीक्षण आवेश, जो कि हम पॉजिटिव लेते हैं, कंसीडर अपने आप ही कर लेते हैं कि ये पॉजिटिव होगा, बहुत ही स्मॉल होगा, और साथ ही साथ इसको जो है वो हम नेग्लिजिबल भी ले लेते हैं with respect to other charge, ठीक है। हम केवल एक्सपेरिमेंट यानी कि किसी डेरिवेशन को प्रूव करने के लिए ही इसको यूज करते हैं, इसके अलावा इसका कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर हमने फोर्स एग्जर्ट कराया, यानी कि इस क्यू की वजह से क्यू नॉट पर कितना फोर्स लगेगा, तो ये होगा F naught, F vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R square R cap. तो ये इतना फोर्स इस पे लगेगा, ठीक है। इतना ही फोर्स ये परीक्षण आवेश जो है वो इस पर अप्लाई करेगा। तो ये हो गया, इसको हम लिख सकते हैं क्या, one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R cube and R vector, ठीक है। आर क्यूब क्यों आया, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि यूनिट वेक्टर जो होता है वो क्या होता है, R vector upon mod of R vector. Mod of R vector को हम क्या लिख सकते हैं, R vector upon R, simply R लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आर स्क्वायर था और एक आर ये आ गया, तो मल्टीप्लाई हो जाएगी तो क्या बन जाएगा, ये आर क्यूब बन जाएगा, और यहाँ पे क्या आ रहा है साथ में आर वेक्टर, तो ये भी हम इसको लिख सकते हैं। electric field स्ट्रेंथ हमने देखा था कि electric field की जो स्ट्रेंथ होती है वो होती है E vector is equal to F vector upon Q naught, ठीक है। तो F vector upon Q naught electric field strength होती है। तो अगर हमें electric field फाइंड करना है यहां से, तो electric field कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q upon R cube और R vector. Is it clear? ठीक है। अब यहां से अगर हम देखेंगे तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं, E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into R cap. अभी मैंने बताया था क्योंकि आर कैप जो होता है वो आर वेक्टर अपॉन आर के इक्वल होता है, so we can write one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap. तो ये जो है electric field एक पॉइंट charge की वजह से किसी पॉइंट पर कितना होगा, ये हमने यहाँ पे निकाला। ये इसका फॉर्मूला होता है, ये आपको याद रखना है। इसी फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी आपको न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए, जहां पर आपको वैल्यूज गिवन होगी charge की, जहां पर आपको वैल्यू गिवन होगी डिस्टेंस की, कितनी डिस्टेंस पर आपको electric field फाइंड करना है, या फिर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल जब हम पढ़ेंगे तो सिस्टम ऑफ चार्जेस जब रखे होंगे तब हम कैसे करते हैं ये भी हम समझेंगे। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर charge क्यू जो है वो जीरो से ज्यादा है यानी कि पॉजिटिव है, then the field is radially outward. तो जो फील्ड होगा वो क्या होगा, रेडियली आउटवर्ड होगा, यानी कि बाहर की तरफ होगा, बाहर की तरफ होगी इसकी डायरेक्शन। और अगर charge क्यू जो है वो ज़ीरो से कम है यानी कि नेगेटिव है, तब जो फील्ड होगा वो रेडियली इनवर्ड होगा। ये दोनों ही पॉइंट आप नोट कर लेंगे। रेडियली आउटवर्ड कब होगा, जब रेडियली इनवर्ड कब होगा, जब charge की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होगी यानी कि पॉजिटिव होगा, उस टाइम पे रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन होगी electric field की। जब charge जो है रेडियली क्यू की वैल्यू जीरो से कम होगी, नेगेटिव होगी, तो उस समय रेडियली इनवर्ड होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, electric field जो है अगर हम इसको एक पूरे के पूरे कोऑर्डिनेट्स में समझें, सिस्टम में समझें, कई सारे चार्जेस रखे हुए हैं, तो उस चार्जेस के बेसिस पे हम क्या कह सकते हैं, जैसे यहाँ पर एक charge है Q1, इससे कुछ डिस्टेंस पर है यहाँ पे Q2 here, यहाँ पर है माइनस क्यू थ्री, यहाँ पर है Q4 plus का, और यहाँ पर है माइनस क्यू फाइव। तो electric field जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी अपने को पता है। तो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी की जो डायरेक्शन है वो अंडरस्टूड होती है। जैसे electric field है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होगा, ये हमें पता है। तो अगर दो चार्जेस रखे हुए हैं जिसमें से एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ पर इसको समझते हैं, ये है आपका सपोज टू माइक्रोकुलम और यहाँ पर ये सपोज हमारे पास है थ्री माइक्रोकुलम का, ठीक है। अब हमें पता है कि पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ डायरेक्शन होती है electric field की, तो positive to negative electric field की डायरेक्शन ये जो टू माइक्रोकुलम का charge है इससे की वजह से कहाँ होगी, राइट साइड में, और जो नेगेटिव charge है, नेगेटिव थ्री माइक्रोकुलम का charge है, इसकी वजह से जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, यहाँ पे अगर देखेंगे तो इसकी तरफ होगी, सॉरी, तो यहाँ से इसकी डायरेक्शन जो होगी वो इसकी तरफ होगी, यानी कि ये इसको अपनी तरफ ही अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो है वो एक दूसरे को अपनी तरफ क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो अगर मुझे किसी पॉइंट पर, पर्टिकुलर पॉइंट पर electric field फाइंड करना है, तो अब देखो इस पॉइंट पर electric field की डायरेक्शन क्या होगी, तो यहां से दूर की तरफ, इस तरफ, इस तरफ और नेगेटिव की तरफ, दोनों अगर इस पॉइंट पर मुझे electric field निकालना है तो electric field due to two microcoulomb plus electric field due to three microcoulomb, दोनों ऐड हो जाएंगे तो आपको electric field की डायरेक्शन मिल जाएगी, मतलब electric field की इंटेंसिटी मिल जाएगी कि कितनी होगी इस पॉइंट पर, अगर बीच में निकालना है तो। अगर पॉइंट यहां पर है सपोज, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ तो इधर की तरफ जाएगा और नेगेटिव की ओर तो इधर की तरफ जाएगा, दोनों को माइनस कर देंगे तो electric field due to two microcoulomb minus electric field due to three microcoulomb charge, तो इसको हम माइनस करेंगे तो आपको electric field मिल जाएगा। मतलब आप समझ में आ गया, डायरेक्शन पे बहुत फर्क पड़ता है क्योंकि एक वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी होने की वजह से इसकी डायरेक्शन जो होगी वो अंडरस्टूड होगी। हम साइन के साथ में वैल्यू यूज नहीं करते हैं charge की जब न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि इसकी डायरेक्शन क्या होने वाली है। ओके, तो फॉर्मूला यहाँ पे देख लीजिएगा, E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon x square plus y square plus z square की power three by two x i cap plus y j cap plus z k cap. ये जो ये लिखा हुआ है ये वाला टर्म, ये आर क्यूब को शो कर रहा है और ये इसका मैग्नीट्यूड है जो हमने इससे पहले वाली स्लाइड में देखा था। तो इससे पहले वाली स्लाइड आप देख लीजिए, यहाँ पे ये जो आर वेक्टर लिखा हुआ है, ये आर वेक्टर जो है वो क्या शो कर रहा है, ये इसके मैग्नीट्यूड को शो कर रहा है। आर जो लिखा हुआ है यहाँ पे, ये क्या शो कर रहा है? इसके मैग्नीट्यूड को शो कर रहा है। तो हम इसका मैग्नीट्यूड जब लिखेंगे तो ये निकल के आएगा यहाँ पे R vector is equal to x i cap plus y j cap plus z k cap, यही है। तो इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? Mod of r vector is equal to x square plus y square plus z square under root में। क्लियर है? तो अंडर रूट में क्या लिखते हैं? इसकी पावर कितनी हो गई? हाफ हो गई, x square plus y square plus z square की power one by two. Now अब इसको अगर हम क्यूब कर दें, इसका क्यूब कर दें तो क्या हो जाएगा? X square plus y square plus z square की पावर थ्री बाई टू। तो वही हमने यहाँ पे यूज किया है, आपको दिख रहा होगा। और आर वेक्टर की हमने जगह क्या यूज किया है? X i cap plus y j cap plus z k cap, ये यूज किया है। तो आप एक बार इसको देख लीजिए, ये आपको समझ में आ जाएगा, तो फिर बहुत ही ईजी है सब और ज़्यादा कुछ इसमें टेंशन बाजी है नहीं। तो आपको ये क्लियर हो गया कि आर वेक्टर जो है वो x i cap plus y j cap plus z k cap से हमने रिप्रेजेंट कर दिया है, डिनोट कर दिया है, यहाँ पे लगा दी उसकी वैल्यू। और इसका जो वेक्टर हमने लिया, इसका जो वेक्टर गिवन था उसका मैग्नीट्यूड निकाला तो वो कितना था? Square root of x square plus y square plus z square. अगर हम यहाँ पे लिखेंगे इसको तो पावर में लिख सकते हैं x square plus y square plus z square की पावर वन बाई टू, और इसका क्यूब करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू पावर में, राइट। अब आते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, जिसकी मैं बात कर रहा था स्टार्टिंग में। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल मतलब कई सारे charge हैं, अब ये कई सारे charge मिलकर के एक charge पर फील्ड अप्लाई कर रहे हैं या एक पॉइंट पर फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, या फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो वो फोर्स क्या होगा, ये हम समझेंगे सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से। बहुत सारे charge यानी कि सिस्टम ऑफ charge है अब हमारे पास। तो यहाँ पर ये देख रहे होंगे, ये मैंने ब्लॉक लिया है, इस ब्लॉक में Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, ये पाँच charge रखे हुए हैं अलग-अलग पोजीशन पर। इनकी वजह से अगर मुझे electric field लेना है तो electric field, इलेक्ट्रिक फोर्स लेना है तो वो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, तो F1 जो होगी, देखो तो ये Q1 है, Q1 Q2 पर फोर्स अप्लाई करेगा, Q2 Q1 पर फोर्स अप्लाई करेगा। हर एक charge, जैसे मान लो अगर मैं इस वॉल पर या इस बोर्ड पर फोर्स लगाता हूं तो एक्शन रिएक्शन लगेगा, ये भी उतना ही फोर्स मुझ पर लगाएगा। तो ये जो फोर्स मैं अप्लाई कर रहा हूं, तो मैंने इस पे फोर्स अप्लाई किया तो ये भी मुझ पे एक फोर्स अप्लाई कर रहा है, ठीक है। तो अगर एक charge दूसरे charge पर फोर्स अप्लाई कर रहा है तो वो वाला charge भी पहले वाले charge पर एक फोर्स अप्लाई करेगा, और कितना फोर्स अप्लाई करेगा, उतना ही करेगा जितना पहला वाला कर रहा है, ठीक है। एक्शन रिएक्शन जो प्रॉपर्टी आपने पढ़ी थी न्यूटन्स थर्ड लॉ में, वही अब यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं। जैसे जितना फोर्स मैं इस पे लगाऊँगा इस बोर्ड पर, उतना ही फोर्स ये बोर्ड मुझ पे लगाएगा। ऐसे ही जितना एक charge दूसरे charge पर फोर्स अप्लाई कर रहा है, उतना ही फोर्स वो दूसरा वाला charge पहले वाले charge पर अप्लाई करेगा, ठीक है। क्योंकि हमें पता है कि force is perpendicular to multiple of या प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस।
And square of inversely proportional to the square of these two charge, uh, distance between these two charges. Okay, इस पर ये डिपेंड करता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं the ELECTROSTATIC force experienced by a charge due to other charge is the vector sum of the ELECTROSTATIC force due to these other charges as if they are existing individually. अगर ये इंडिविजुअल charge रखे हुए हैं तो ये क्या होता है, वेक्टर सम होता है। अगर मुझे फोर्स निकालना है किसी एक charge की वजह से या, अ, एक charge की वजह से बाकी चार्जेस पर निकालना है फोर्स, तो वो क्या होगा, वेक्टर सम होगा। वेक्टर सम का मतलब क्या होता है कि आपको अब डायरेक्शन भी ध्यान में रखनी है, ठीक है, उनके बीच कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, मतलब उसके बीच में क्या डायरेक्शन है, वो आपको जरूर ध्यान रखनी है, तब आप, अ, इसको निकाल पाएंगे। देखो जैसे अगर हमें निकालना है यहाँ पे एफ वन निकालना है, एफ वन कहाँ पे है तो ये देखेंगे। देखो ये जो फोर्स चार्जेस थे वो कैसे रखे हुए थे, ये है क्यू वन, तो यहाँ पे रखा हुआ है क्यू वन, ठीक है, यहाँ पर था क्यू टू, ये वाला, तो ये क्यू वन और क्यू टू एक दूसरे पर फोर्स अप्लाई करेंगे, आई थिंक आपको पता है, तो ये फोर्स अप्लाई करेंगे एक दूसरे पर, दोनों पॉजिटिव नेचर के हैं तो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, तो ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, मतलब एक दूसरे को क्या करेंगे, धकेलेंगे, एक दूसरे की, एक दूसरे से दूर दूर धकेलेंगे। ऐसे ही ये दोनों चार्जेस जो हैं वो अट्रैक्ट करेंगे तो ये इधर जाएगा, इसकी डायरेक्शन इधर होगी। ऐसे ही ये जो क्यू फोर है ये पॉजिटिव है तो ये क्या करेगा, इसको धकेलेगा तो ये इधर की तरफ जाएगा। ऐसे ही ये वाला जो क्यू थ्री वाला charge है, ये क्यू थ्री वाला charge जो है वो इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा तो ये इधर आएगा। अब अगर हम इन सभी फोर्सेस को इकट्ठा करें तो ये जो एफ वन है ये इसका रिजल्टेंट निकल के आ रहा है, तो ये रिजल्टेंट क्या होगा, ये हो जाएगा F one two force due to charge one to charge two. एक, अ, charge क्यू वन की वजह से क्यू टू पर कितना फोर्स लग रहा है, क्यू वन की वजह से क्यू थ्री पर कितना फोर्स लग रहा है, क्यू वन की वजह से क्यू फोर पर कितना, सॉरी, अ, टू की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है, थ्री की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है, फोर की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है और फाइव की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है। तो इन सबको हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो इसका जो सम है यानी कि वेक्टर सम है वो किसके इक्वल होगा, एफ वन वेक्टर के, यानी कि रिजल्टेंट यहाँ पे निकल के आएगा इस सिस्टम charge की वजह से, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल को क्या बोलते हैं, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल बोलते हैं। तो इसका स्टेटमेंट नोट कर लेंगे। स्टेटमेंट क्या है, तो the ELECTROSTATIC force experienced by a charge due to another charge, other charge is the vector sum of the ELECTROSTATIC force due to these other charges as if they are existing individually. तो ये स्टेटमेंट आपको याद होना चाहिए, स्टेटमेंट की जरूरत नहीं है, बस ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि अगर ऐसा कुछ है तो हम इस तरीके से इसको निकालेंगे, ठीक है। तो one upon four pi epsilon naught summation of B is equal to one to N Q A Q B into R A vector minus R B vector upon R A vector minus R B vector का क्यूब, ठीक है, mod of R B R A vector minus R B vector का क्यूब।
तो यहाँ पर ए वन बी टू से लेके फाइव तक है, ओके। तो ये फॉर्मूला नोट कर लेंगे। तो ये था सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। तो ये सुपरपोजिशन प्रिंसिपल बताता है कि बहुत सारे चार्जेस हैं तो वो एक charge पर कितना फोर्स अप्लाई करेंगे ये हमें बताता है। कुछ बातें हैं जो इससे रिलेटेड आपको नोट कर लेनी चाहिए। पहला है कि the interaction must be on the charge which is which is to be studied due to other charges, and uh, second is the charge on which the influence due to other charge is to be found is assumed to be floating charge and other are uh, rigidly fixed. Example के लिए हम कह सकते हैं कि हमारे पास अगर एक पहला वाला charge है जो कि फ्लोट कर रहा है and repelled away by Q2 and Q4 and attract toward the Q3 and Q5। तो यहाँ पे आप देख लीजिए एक charge जो है ये Q1 जो कि फ्लोट कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये जो Q3 and Q5 है ये तो इसको अट्रैक्ट कर रहे हैं अपनी तरफ, अपनी तरफ खींच रहे हैं, और ये जो Q2 and Q4 है ये दोनों क्योंकि लाइक चार्जेस हैं तो ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या कर रहा है, ये कहीं नहीं जा रहा है, ये मतलब फ्लोट कर रहा है, राइट। ये क्लियर हो गया होगा। ऐसे ही एक और example, the interaction between the other charges among themselves must be ignored, यानी कि Q23, Q2, 24, 25, 34, 35 and 45 are ignored. तो इनको हमने इग्नोर किया है क्योंकि हम एक ही पर निकाल रहे हैं, सब पर नहीं निकाल रहे, तो ये भी बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये I think ये आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद superposition principle hold good for electric field also. Superposition जो है वो electric field के लिए भी बहुत अच्छा एक uh, अच्छी भूमिका निभाता है, क्योंकि इससे हमें जब फोर्स के बारे में पता चल रहा है तो फोर्स पर यूनिट charge ही तो electric field है, तो अगर फोर्स निकल जाएगा तो electric field भी बहुत आसानी से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। अब आते हैं इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स पे, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम आगे फ्लक्स पढ़ेंगे तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली है, इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं उनका हम यूज़ करेंगे आगे, ठीक है। बट यहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को समझ लेते हैं। जैसे मैंने अभी बताया था कि अगर charge रखे हुए हैं हमारे पास, सपोज हमारे पास पॉजिटिव charge है और एक दूसरा नेगेटिव charge है, तो electric field की डायरेक्शन जो होती है वो पॉजिटिव से निकलते हुए होती है, यानी कि outward from the positive charge and toward the toward the negative charge, negative charge की ओर आते हुए एंड पॉजिटिव charge से दूर जाते हुए, ये electric field की डायरेक्शन होती है। तो हम यहाँ पे नोट कर सकते हैं an electric line of force is an imaginary straight. Imaginary straight का मतलब अभी मैं आपको समझाऊंगा, और curved path along which a unit positive unit, uh, positive charge is supposed to move when free to do so in electric field. अब इसका मतलब समझेंगे। देखो हमारे पास अगर कोई एक charge है, जैसे ये हमारे पास एक charge Q है, पॉजिटिव charge है, इसके चारों ओर मैंने बताया था कि एक रीजन क्रिएट होता है, मतलब एक ऐसा क्षेत्र जहां पर कोई दूसरा पॉजिटिव charge एक फोर्स को एक्सपीरियंस करता है।
उस रीजन को क्या कहते हैं? electric field कहते हैं। अब यहाँ पर हमने एक टेस्ट charge लिया क्यू नॉट, तो ये जो क्यू नॉट है ये क्या करेगा, इससे रिपेल होगा और रिपेल होते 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 जिस पाथ को वो फॉलो करेगा, ठीक है, इसके पास लेके आए, पास लाके हमने छोड़ दिया, तो पास लाके जब हमने छोड़ा तो ये किस पाथ को फॉलो कर रहा है, ये पाथ इसका क्या होगा, इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होगा, होगा, ठीक है। इस पाथ को हम क्या कहेंगे, electric line of force. I hope ये क्लियर हो गया, क्योंकि हम इसको इमेजिन कर रहे हैं इसीलिए ये इमेजिनरी, अ, स्ट्रेट लाइन भी हो सकती है, कर्व्ड लाइन भी हो सकती है। तो स्ट्रेट और कर्व्ड लाइन ये हो सकती है इमेजिनरी, बिकॉज ये हमें दिखती नहीं है। जहाँ पर, जहाँ जहाँ पर वो जो पॉजिटिव टेस्ट charge है वो मोशन कर रहा है, वो, अ, गति कर रहा है, वो अपनी पाथ कवर कर रहा है, जिस रास्ते पर वो चल रहा है वो रास्ता ही क्या है उसका इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को बताता है। क्योंकि ये दिखता नहीं है इसीलिए क्या है इमेजिनरी और स्ट्रेट, इमेजिनरी स्ट्रेट और कर्व्ड लाइन है, ठीक है। तो ये नोट कर लीजिएगा इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स के लिए। And electric line of force to do, uh, do not physically exist but they represent a real situation. ये फिजिकली तो एग्जिस्ट नहीं करती बट रियल सिचुएशन को ये क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। जैसे हमारे पास एक, uh, स्ट्रेट लाइन है तो ये electric field की डायरेक्शन को शो कर रहा है और ये इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स है, ठीक है। तो electric line of force basically हम electric field की डायरेक्शन को शो करने के लिए ही लेते हैं। एक हमारे पास कर्व्ड है तो इस पे कोई भी पॉइंट अगर हमने लिया तो इस पे टेंजेंट जब हम लेंगे तो ये टेंजेंट शो कर रहा है electric field को। तो कर्व्ड पर कोई पॉइंट हमने लिया, उस पर टेंजेंट ले लिया, तो वो जो टेंजेंट लाइन होगी उसकी डायरेक्शन शो करेगी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को, ठीक है। तो basically tangent on a curved line shows electric line of force, right. इसी के साथ में electric line of force due to point charge, एक charge की वजह से, एक बिंदु आवेश की वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे ये Q is greater than zero लिखा हुआ है। ग्रेटर देन जीरो का मतलब हो गया कि Q की वैल्यू पॉजिटिव है, अंडरस्टूड है ये, Q की वैल्यू पॉजिटिव है इसीलिए ग्रेटर देन जीरो है। तो अब यहाँ पे हमने क्या लिया, ग्रेटर देन जीरो लिया, तो आप यहाँ पे एरो का साइन दे सकते हैं, वो क्या है, away from the positive charge. तो पॉजिटिव charge से दूर की ओर है, Q से दूर की तरफ है, दूर की तरफ भाग रहा है, ठीक है, पॉजिटिव से दूर की तरफ भाग रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि away, away from positive charge, right. अब यहां पर है Q is less than zero, less than zero का मतलब हो गया कि अब ये क्या है, कम है, नेगेटिव है, तो ये क्या हो गया, इसकी तरफ आ रहा है। आप देखोगे अगर इसकी डायरेक्शन देखोगे तो ये टुवर्ड्स द charge है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं toward the charge, okay, right. अब ये डायरेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर पॉजिटिव है तो बाहर की ओर निकलेगा, electric field की डायरेक्शन बाहर की तरफ होगी, दूर की तरफ charge से, और अगर नेगेटिव charge है तो charge की ओर electric field की डायरेक्शन होगी। तो represent, uh, of the electric field in terms of the field vector, the size of the arrow represent the strength of electric field. तो electric field स्ट्रेंथ जो होती है, जैसे जैसे charge के नजदीक आते हैं वैसे वैसे electric field स्ट्रेंथ बढ़ती है। charge से जितना दूर आप जाओगे electric field स्ट्रेंथ कम होगी, ठीक है, ये नोट कर लेना। उसके बाद यहां पर हम बात करते हैं नेक्स्ट, ठीक है, तो ये हमने नोट कर लिया। अब बात करते हैं यहाँ पे electric line of force due to a pair of equal and unlike charges. Equal and unlike charges का मतलब क्या हो गया? इक्वल मतलब होता है उनका मैग्नीट्यूड, ठीक है, मैग्नीट्यूड इक्वल है, यानी कि एक दो माइक्रोकूलम का charge है तो दूसरा माइनस दो माइक्रोकूलम का charge है, तो ये इक्वल मैग्नीट्यूड में इक्वल है और इनकी जो साइन है वो क्या है, अपोजिट है, तो इसको बोलते हैं equal and unlike, equal and unlike charges. और दूसरा हम पढ़ेंगे इक्वल एंड लाइक चार्जेस। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में ये सब पूछे जाते हैं कि कैसा होगा फिगर, मतलब कौन सा इनमें से सही है विद्युत परिपथ के लिए या विद्युत बल रेखाओं के लिए कौन सा जो चित्र है वो सही है। तो यहाँ पर अगर देखिए इक्वल एंड अनलाइक चार्जेस हैं तो electric field की जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ दिख रही होगी आपको। तो डायरेक्शन ये है, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, यहां से पॉजिटिव से बाहर की तरफ निकल रही है तो अंततः ये जाएगी कहां पे होके, नेगेटिव की तरफ। तो इस तरीके से पूरा एक जाल बन जाएगा। तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इसकी, इसकी डायरेक्शन होगी। और अगर हम यहाँ पे देखेंगे दोनों समान है तो पॉजिटिव यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपेल हो रहा है, ये दोनों मिल नहीं रहे आपस में, ये मिलेंगे नहीं, मिलेंगे नहीं, इसका मतलब क्या हो गया, पॉजिटिव है एक, दूसरा क्या है, दूसरा भी पॉजिटिव है, तो दोनों एक दूसरे को क्या करने चाहिए, रिपेल करने चाहिए। तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो है वो क्या हो जाएगी, रिपेल हो जाएगी, यानी कि वो आपस में मिलेगी नहीं, क्लोज पाथ एक नहीं बनाएंगी। तो ये आपस में नहीं मिल रही है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो ये भी दूर की तरफ है पॉजिटिव charge से, ये भी दूर की तरफ है, पॉजिटिव charge की ओर नहीं आ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं electric line of force contract length wise to represent the attraction between two unlike charges and, uh, electric line of force exert lateral pressure to the represent repulsion between the like charges. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। ये जो मैंने, आ, ये वाला पाथ बनाया है आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इंटेंसिटी जो है electric field की बहुत ज्यादा है क्योंकि सघन है, तो जो डेंस पार्ट होता है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स में, अगर हम डेंस पार्ट देखेंगे तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फोर्स इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी। और अगर रेयरर पार्ट है, यहाँ पे विरल है, मतलब बहुत दूर दूर है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स, तो वहाँ पे electric field इंटेंसिटी कम होगी, ठीक है। तो ये जनरल सी बात है, आपको पता होनी चाहिए कि जहाँ पर ज़्यादा लोग इकट्ठे हैं वहाँ पे क्षेत्र ज़्यादा होगा उनका, वहाँ पे उनकी संख्या अगर संख्या अगर ज़्यादा है, डेंस इलाका है तो वो ज़्यादा शक्तिशाली होगा। तो वैसे ही ये यहाँ, यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जहाँ पे भी आपको ज़्यादा दिख रही है, घनी घनी दिख रही है, पास पास दिख रही है, वहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स, वहाँ पे electric field की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी, ठीक है, अंडरस्टूड है ये। उसके बाद आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जिसका नाम है electric line of force due to a uniform field. एक यूनिफॉर्म फील्ड है, उसकी वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स देखना है, उसकी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स की अगर हम बात करेंगे तो हम कैसे करेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो कभी भी अगर यूनिफॉर्म फील्ड है, यूनिफॉर्म का मतलब हो गया कि हर एक पॉइंट पर एक समान, तो जब भी हमें यूनिफॉर्म फील्ड को रिप्रेजेंट करना होता है तो हम पैरेलल लाइन से शो करते हैं। किससे? समांतर रेखाओं से। तो हम किसका प्रयोग करते हैं? समांतर रेखाओं का प्रयोग करते हैं या फिर पैरेलल लाइन का यूज करते हैं। तो ये जो पैरेलल लाइन आपको दिख रही है, ये जो मैंने यहाँ पे आपको दिख रही है ये लाइंस, ये लाइंस शो कर रही हैं electric line of force uniform है, ठीक है। ये जो uniform electric line of force है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो कभी भी अगर यूनिफॉर्म electric field को शो करना हो आपको तो आप पैरेलल लाइंस ले लीजिएगा, समांतर रेखाएं ले लीजिएगा, तो आप आसानी से उसको रिप्रेजेंट कर पाएंगे। उसके बाद आता है properties of electric line of force. तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स की क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं इसको हम समझ लेते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है, तो वो वन बाई वन हम डिस्कस करेंगे, एक एक प्रॉपर्टी को मैं आपको समझाते हुए चलूंगा, आप इसको नोट करते रहना। अपने notes जितने ज़्यादा स्ट्रांग बनाएंगे, जितना ज़्यादा आप अपनी तरफ से कोशिश करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप सीख पाएंगे और उतने ही ज़्यादा मार्क्स आप गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट यहाँ पे आता है, पहली प्रॉपर्टी इसकी ये है कि electric line of force are imaginary line, जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये काल्पनिक रेखाएं होती हैं, इसका वास्तविक वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता, तो ये क्या है, काल्पनिक है, ठीक है, इमेजिनरी लाइंस होती हैं ये। तो हम केवल एक सोच सकते हैं कि इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स ऐसी होंगी देखने में, इस डायरेक्शन में चलेंगी, वास्तव में ऐसी चलती हुई दिखाई नहीं देती है कि एक कोई टेस्ट charge चल रहा है और वो अपने पीछे लाइन बनाते हुए चल रहा है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं। सेकेंड है कि unit positive charge placed in in electric field tends to follow a path along the field line if it is free to do so. अगर electric field में किसी टेस्ट charge को हम उसको घूमने के लिए छोड़ दें, स्वतंत्र छोड़ दें, तो वो एक पाथ को फॉलो करेगा, जिस पाथ को वो फॉलो करता है वही electric field लाइन होती है या इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होती है, ठीक है। जो मैंने बताया था कि अगर टेस्ट charge को electric field में खुला छोड़ दें, क्योंकि बहुत स्मॉल होता है, वो फोर्स का को एक्सपीरियंस करेगा बहुत ही तेजी से के साथ में, तो वो जो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा उसकी वजह से वो क्या हो जाएगा, वो उससे दूर भागने लगेगा, और दूर भागेगा तो किसी एक पाथ को तो चूज करेगा ही, जिस पाथ पर वो चलेगा वही इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होंगी या विद्युत बल रेखाएँ होंगी, ठीक है। तो ये एक इमेजिनरी होती है, टोटली इमेजिनरी होती है, कोई इससे वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। वो कहते हैं ना कि ये घटना काल्पनिक है, इसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अगर किसी वास्तविकता से इसका संयोग पाया जाता है तो इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा, अगर इसका लिंक पाया जाता है। तो आगे हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। तो electric line of force emanate from positive charge to terminate on negative charge. जैसे मैंने बताया था कि पॉजिटिव charge से निकलती हैं और टर्मिनेट होती है किसकी तरफ, नेगेटिव charge की ओर टर्मिनेट होती हैं, नेगेटिव charge की ओर जाती हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको कभी भी electric field फाइंड करना होगा, चाहे वो एक्सिस पर फाइंड करना हो चाहे वो नॉन एक्सिस पोजीशन पर फाइंड करना हो, तो आप ये चीज ध्यान रखेंगे कि electric field की डायरेक्शन क्या होती है। डायरेक्शन अगर आपके दिमाग में है कि पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होती है हमेशा, तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आप आसानी से electric field की डायरेक्शन निकाल सकते हैं। मैग्नीट्यूड के लिए तो फॉर्मूला पता ही है कैसे निकालना है, बट डायरेक्शन आपको पता होगी तो आप ये प्लस माइनस कर पाओगे कि अगर सेम डायरेक्शन में तो प्लस करना है और अगर अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस करना है। अगला यहाँ पे होगा fourth point, the tangent to an electric field line at any point give the direction of the electric field at that point. अगर हम यहाँ पे किसी एक कर्व्ड पे कोई एक पॉइंट लेते हैं तो उस पर अगर मैं टेंजेंट देखूँगा तो टेंजेंट लाइन उस पर्टिकुलर पॉइंट पर electric field लाइन की डायरेक्शन को शो करेगी या electric field की डायरेक्शन को शो करेगी। तो ये फोर्थ पॉइंट हमें बता रहा है। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट, उम्मीद है कि चारों पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। इसको एक बार और रिवाइज करवा दूँगा। फिफ्थ पॉइंट देखते हैं। फिफ्थ पॉइंट क्या है? Two electric line of force can never cross each other. If they do so then the point of interaction there will be two tangents. It means there are two values of electric field at that point which is not possible. तो इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो कभी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, मतलब एक दूसरे को कट नहीं करेंगे, एक दूसरे को नहीं काटेंगे किसी भी पॉइंट पर। क्यों है ऐसा? क्योंकि हमें पता है कि जो टेंजेंट लाइन होती है वो electric field की डायरेक्शन को शो करती है। अभी जस्ट ऊपर वाले पार्ट में हमने देखा था फोर्थ पॉइंट में कि electric field लाइन को शो, electric field की डायरेक्शन को शो करती है किसी कर्व पर अगर हम पॉइंट लेते हैं उस पर टेंजेंट लाइन। तो अगर वो कट करेंगी, टेंजेंट लाइन आपस में कट करेंगी, तो ये जो कट पॉइंट है, इंटरसेक्शन पॉइंट है, यहाँ पर दो टेंजेंट लाइन हो सकती हैं। अब दो टेंजेंट लाइन होने का मतलब यह है कि इसकी दो डायरेक्शन हो जाएँगी electric field की, एक डायरेक्शन ये हो गई और एक डायरेक्शन ये हो गई, विच इज नॉट पॉसिबल. एक ही पॉइंट पर electric field की दो डायरेक्शन नहीं हो सकती। भाई टेस्ट charge तो एक ही है, तो टेस्ट charge अगर एक है तो वो दो डायरेक्शन में कैसे चलेगा? जैसे मैं अकेला हूं तो मैं एक साथ दो दिशाओं में कैसे चलूंगा?
तो कोई भी इंसान जब एक साथ दो दिशाओं में नहीं चल सकता तो एक पार्टिकल दो दिशाओं में एक साथ कैसे चल सकता है? तो ये पॉसिबल नहीं है, ये इम्पॉसिबल बात है, विच इज नॉट पॉसिबल। इसीलिए कभी भी फील्ड लाइन जो होती है वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर, ठीक है। तो इसका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। बहुत सारे क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं, कई बार, अ, एमसीक्यूज में ये क्वेश्चन आ जाता है, कई बार, अ, अ, आपका डेरिवेटिव पार्ट में भी इसको यूज कर लिया जाता है। Further, electric field belong a vector quantity, there can be only one resultant field at given point represented by the tangent at that point for the given line, line of force. तो ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, तो ये आपको पता होगा कि electric field is a vector quantity and, uh, उस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो electric field की फोर्स लाइन है वो electric field की डायरेक्शन को शो करती है, ठीक है। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और, और नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या है। तो अगली स्लाइड में यहाँ पे सिक्स पॉइंट इसका आता है कि electric line of force are closer where the electric field is stronger and, uh, the lines spread out where the electric field is weaker. तो जहां पर ये सघन होंगी, जहां पर ये पास-पास होंगी, वहां पर electric field स्ट्रांग होगा। जैसे मैंने बताया था कि अगर कई लोग इकट्ठे हैं एक साथ तो उनकी शक्ति ज़्यादा होगी, उनकी इंटेंसिटी ज़्यादा होगी, उनकी सामर्थ्य ज़्यादा होगी। और अगर दूर-दूर हैं, मतलब फैले हुए हैं, तो कि आसानी से उनको तोड़ना या फिर एक दूसरे को मार के निकल जाओ, कोई किसी को मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो वही है कि अगर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स दूर दूर हैं तो बहुत कमज़ोर होंगी, और अगर, अ, पास पास हैं तो वो क्या होंगी, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होंगी, ठीक है। तो ये पॉइंट आप नोट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख रहे होगे ये पास पास है, यहाँ पर आप देख रहे होगे दूर दूर है, तो ये जो है वो ज़्यादा है और ये कम है। इसी के साथ में ये देखिए seventh point, electric line of force are perpendicular to the surface of a positive और नेगेटिव charge बॉडी। तो पॉजिटिव charge, पॉजिटिव या नेगेटिव charge अगर कोई बॉडी है तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो ऑलवेज उसके परपेंडिकुलर होती है। जैसे ये है, ये एक शीट है, इस शीट पर पॉजिटिव charge है तो इसके परपेंडिकुलर लाइन ये निकल रही है। ऐसी ये कोई, अ, नॉन यूनिफॉर्म बॉडी है जिस पर पॉजिटिव charge है तो इससे परपेंडिकुलर, ये डायरेक्शन इससे परपेंडिकुलर, ये टेंजेंट इससे perpendicular, tangent perpendicular, tangent perpendicular, tangent perpendicular. तो ऑलवेज क्या होता है, परपेंडिकुलर होती है उस पर्टिकुलर बॉडी के, उस charge के, ठीक है। नेक्स्ट है electric line of force contract length wise to represent the attraction between two like charges. तो, अ, लेंथ वाइज ये रिप्रेजेंट करती हैं कि ये प-, अ, दो पॉजिटिव अगर charge है तो अनलाइक चार्जेस हैं, तो अनलाइक चार्जेस के बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, तो लेंथ उनकी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। लेंथ वाइज रिप्रेजेंटेशन आप उससे निकाल सकते हैं। तो अगर अट्रैक्शन हो रहा है, अट्रैक्शन में क्या होगा, charge एक दूसरे के पास आएंगे क्योंकि वो अट्रैक्ट करेगा एक दूसरे को, तो उससे क्या हो जाएगा, उसकी लेंथ कम हो जाएगी।
ऐसे ही यहाँ पे electric line of force exert lateral pressure to represent repulsion between two like charges. तो अगर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो है वो एक लेटरल प्रेशर, अ, अप्लाई कर रही है तो ये रिप्रेजेंट करेगा कि जो, अ, चार्जेस हैं वो लाइक चार्जेस हैं, जिससे वो क्या हो रहा है, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हमने देखा था यहाँ पे लाइक चार्जेस थे तो ये अट्रैक्ट कर रहे थे एक दूसरे को, ठीक है। इससे क्या होता है, इसकी लेंथ आप देखेंगे कि क्या है, कम है। यहाँ पर लेंथ बढ़ गई क्योंकि यहाँ पर क्या है, अनलाइक चार्जेस हैं, तो यहाँ पे एक लेटरल प्रेशर अप्लाई हो रहा है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं अपने। तो टेंथ पॉइंट है, इसका प्रॉपर्टी है the number of lines per unit cross sectional area perpendicular to the field line directly proportional to the magnitude of intensity of electric field in that region. तो नंबर ऑफ जो line per unit cross sectional area है, per unit cross sectional area का मतलब ये हो गया कि ये अगर एक, अ, कोई शेप है तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है ये, ये वाला, ठीक है, क्योंकि इसी पार्ट से ये मिलकर बना हुआ है, तो ये इसका क्या हो गया, क्रॉस सेक्शनल एरिया हो गया, यानी कि पाई आर स्क्वायर। ओके, तो ये क्रॉस सेक्शनल एरिया जो भी होगा, जो भी शेप है, हमें नहीं पता कैसी शेप है, तो उस शेप के लिए, पर्टिकुलर शेप के लिए जो क्रॉस सेक्शनल एरिया उसका होगा, per unit cross sectional area पर जितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइन होगी वो प्रपोर्शनल होगी electric field की इंटेंसिटी के, ठीक है। तो del N over del A is directly proportional to E, right. Del N over del A is directly proportional to E, E is a electric field, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, number of field line per unit cross sectional area perpendicular to the field lines is directly proportional to the magnitude of intensity of electric field in that region. Next point है, electric field, uh, electric line of force do not pass through the conductor, hence the interior of the conductor is free from the influence of the electric field. तो किसी भी कंडक्टर के अंदर से electric line of force pass नहीं हो सकती है। रीजन उसके पीछे क्या है? उसके पीछे रीजन ये है कि यहाँ तक जैसे ये पॉजिटिव प्लेट है, ये पूरा कंडक्टर है, ठीक है, तो इस पूरे कंडक्टर में अगर देखेंगे तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो नेगेटिव की वजह से ये वाले जो हॉलो पार्ट है यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक, अ, कह सकते हैं कि अपोजिट charge, एक इंडक्शन इफेक्ट लगेगा, और नेगेटिव की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव और पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा, जिससे एक शील्ड बन जाएगी। क्या बन जाएगी? एक शील्ड बन जाएगी, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्ड। क्या बोलते हैं जिसको? इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्ड। तो इस शील्ड की वजह से वो क्या हो जाएगा, एकदम रजिस्ट हो जाएगा वो पाथ, और उस पाथ पर कोई भी electric field लाइन नहीं होगी।
नेक्स्ट है electric line of force can pass through the insulator. Insulator से electric field लाइन ऑफ, जो, इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स है वो पास हो सकती हैं, कंडक्टर से नहीं होती है। ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है electric dipole. So what is the meaning of electric dipole? Dipole के बारे में मैंने, अ, फर्स्ट lecture में भी थोड़ा सा बताया था, तो अब हम इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो डाइपोल का मतलब होता है दो ध्रुव, डाई का मतलब होता है दो, ठीक है, और, अ, पोल का मतलब होता है ध्रुव यानी कि सिरे, ध्रुव या सिरे। तो अगर किसी भी एक सिस्टम के दो सिरे हैं, एक ऐसा सिस्टम जिसमें दो सिरे हैं या दो अलग-अलग तरीके के चार्जेस हैं जिनका नेचर अलग है लेकिन मैग्नीट्यूड सेम है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डाईपोल बोलते हैं, राइट। जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो, सेम हो लेकिन उनका नेचर अलग-अलग हो, एक पॉजिटिव हो दूसरा नेगेटिव हो, तो हम कह सकते हैं electric dipole is a pair of equal and opposite charges separated by a very small distance, जो कि बहुत ही कम दूरी से सेपरेट होते हैं। तो इस प्रकार के सिस्टम को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल कहते हैं। तो एक ऐसा सिस्टम जिसमें दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस बहुत ही कम दूरी पर रखे हों, तो इस प्रकार के सिस्टम को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल कहते हैं। So the electric field, uh, produced by dipole is known as electric dipole. Okay, electric field produced by a dipole is known as dipole field. तो वो एक डाइपोल फील्ड कहलाता है। जब एक डाइपोल की वजह से electric field जनरेट होता है, प्रोड्यूस होता है, तो उसको डाइपोल फील्ड कहते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल फील्ड कहते हैं। तो electric dipole moment is a vector quantity used to measure strength of an electric dipole. Electric dipole moment जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका यूज हम किस लिए करते हैं, strength of electric dipole. Electric dipole की जो स्ट्रेंथ है उसको मेजर करने के लिए हम इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को मेजर करते हैं, जिसका, अ, जो फॉर्मूला होता है वो होता है P is equal to Q into two L. ये जो टू एल है वो दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस है। ये टू एल क्यों लेते हैं, वजह क्या है इसके पीछे, देखो ये माइनस क्यों लेते हैं, ये प्लस क्यों लेते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि ये ओरिजिन के इस तरफ नेगेटिव होता है, तो एल डिस्टेंस पर ये क्या है, नेगेटिव charge है ओरिजिन से, और एल डिस्टेंस पर ये पॉजिटिव charge है। तो टोटल डिस्टेंस इनके बीच की क्या हो गई, टू एल हो गई। तो जनरली हम टू एल लेते हैं, ऐसा नहीं है कि हम ए बी आर या फिर ये नहीं ले सकते, लेकिन एक अपने डेरिवेशन को एक और इजी समझने के लिए हम यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो टू एल ले लेते हैं, ठीक है। तो P is equal to होता है Q into two L, और आई कैप इसलिए लिया है क्योंकि ये एक्स एक्सिस के अलोंग लिया है, वाई कैप भी हो सकता है, जे, जे कैप भी हो सकता है, के कैप भी हो सकता है, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि हम किस एक्सिस के अलोंग ले रहे हैं। तो Q into two L into I cap. So the magnitude of electric dipole moment is produced of magnitude of either charge and the distance between the two charges, ठीक है। तो product of magnitude of either charge, दोनों charge में से किसी का ही मैग्नीट्यूड ले लो क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। तो charge का मैग्नीट्यूड और उनके बीच की डिस्टेंस का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट के इक्वल होता है। तो direction is from negative to positive, इसकी डायरेक्शन क्या होती है, नेगेटिव से पॉजिटिव होती है। electric field की डायरेक्शन आपने देखी थी, वो थी पॉजिटिव से नेगेटिव। इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन अगर कोई आपसे पूछेंगे तो नेगेटिव से पॉजिटिव होती है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, अपोजिट है ये, ठीक है। ऐसा यूनिट जो होती है इसकी क्या होती है, कुलम मीटर होती है, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे ये क्या है, कुलम charge है, तो charge की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, कुलम होती है। और जो टू एल है वो क्या है, एक डिस्टेंस है, डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, मीटर होती है। तो कुलम मीटर इसकी क्या हो गई, एक यूनिट हो गई, ऐसा ही यूनिट हो गई जो कि हम जनरली यूज करेंगे, ठीक है, कुलम मीटर। नेक्स्ट इसी में एक नोट कर लीजिए कि an ideal dipole, dipole is the dipole in which the charge become larger and larger and the separation between, uh, becomes smaller and smaller. तो एक आइडियल डाइपोल वो होता है जिसमें charge जो है वो बढ़ता रहता है, बहुत बड़ा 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 होते रहता है, और जो डिस्टेंस है उनके बीच की वो छोटी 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 होती रहती है। तो डिस्टेंस कम होती रहती है और जो, आ, उनका मैग्नीट्यूड है, charge है, वो क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। तो larger magnitude of charge and smaller distance between the charge, तो वो एक आइडियल, अ, क्या होगा, डाइपोल होगा। इसी के साथ में अगर हमें electric field निकालना है एक डाइपोल की वजह से तो हम कैसे निकालेंगे, तो हमारे पास एक डाइपोल सिस्टम है ए बी, इसमें पहला वाला charge माइनस होगा ऑलवेज और दूसरा वाला charge जो है वो नेगेटिव, पॉजिटिव होगा, माइनस और, अ, प्लस। तो पहला माइनस क्यों लेते हैं, क्योंकि इसीलिए लेते हैं क्योंकि बाईं तरफ मैंने बताया अभी ओरिजिन के बाईं तरफ जो होता है वो नेगेटिव लेते हैं हम वैल्यू और ओरिजिन के दाहिनी तरफ हम पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं। तो इसीलिए हम लेफ्ट साइड में क्या ले लेते हैं, नेगेटिव क्यू ले लेते हैं, और पॉजिटिव साइड में हम क्या ले लेते हैं, माइनस क्यू ले लेते हैं, यूज कर लेते हैं। तो जनरली ये आपको समझ में आ गया होगा, ये आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। तो इस डाइपोल की वजह से हम दो इसकी पोजीशन पर, अ, electric field फाइंड कर सकते हैं। जैसा आप पहला देख रहे होंगे यहाँ पे at a point on axial line, अगर इसी इस लाइन पर ही इलेक्ट्रिक, अ, कोई पॉइंट है जहाँ पर हमें electric field फाइंड करना है तो हम उसके लिए, अ, क्या मेथड यूज़ करेंगे या क्या electric field की वैल्यू होगी इस डाइपोल के कारण उस पॉइंट पर। और अगर नॉन एक्सियल पॉइंट है तो उस पर electric field की वैल्यू क्या होगी, ये दोनों ही हम यहाँ पे समझेंगे। पहला यहाँ पे समझते हैं जो ये पॉइंट हमने लिखा हुआ है यहाँ पे at a point on axial line, अगर उसी पॉइंट पर हमें electric field फाइंड करना है तो हम कैसे निकालेंगे। तो हमारे पास एक डाइपोल सिस्टम जो है नेगेटिव एंड पॉजिटिव charge का एक पूरा सिस्टम, तो यहाँ पे इसका जो सेंटर पॉइंट है, जो कि जिसको हमने ओ से रिप्रेजेंट किया है, इसके बीच की डिस्टेंस मैंने बताई थी, ओ से इधर की तरफ एल होगी और इधर की तरफ भी एल होगी, तो ये हो गई एल और ये हो गई एल। इस पूरे अगर, अगर आपने फिगर को समझ लिया ना ठीक से तो आपको पूरे डेरिवेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट अगर आपने फिगर को नहीं समझा तो जन, डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम आएगी या आ सकती है, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है जहां पर ये पी लिखा हुआ है, जहां पर हमें electric field फाइंड करना है, electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो जस्ट अभी हमने एक सुपरपोजिशन प्रिंसिपल पढ़ा था जहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर कई सारे charge रखे हुए हैं तो उन सब charge का जो प्रभाव है वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पर पड़ेगा, यानी कि उससे electric field की जो इंटेंसिटी है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। अगर एक charge रखा हुआ है और इस पॉइंट पर हमें electric field निकालना था, सपोज ये charge है और यहाँ पर हमें electric field निकालना था, तो अब क्या होगा कि अगर दूसरा charge यहाँ पे रख गया और यहाँ पर electric field फाइंड करना है, तो दोनों charge जो है वो इस पर electric field अप्लाई करेंगे, इस पे एक फील्ड अप्लाई करेंगे, तो इन दोनों चार्जेस की वजह से जो फील्ड होगा वो कितना होगा, तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का यूज करेंगे, ठीक है। तो वही हमें यहाँ पे करना है, एक नेगेटिव charge है, एक पॉजिटिव charge है, पी पर हमें electric field फाइंड करना है, पहले हमें डायरेक्शन देखनी पड़ेगी। सिंपली हमें पता है कि डायरेक्शन जो होती है electric field की पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होती है, तो पॉजिटिव charge कहाँ है, पॉजिटिव है बी पर, नेगेटिव charge कहाँ है, नेगेटिव charge है ए पर। तो बी पर जो charge है उसकी वजह से electric field की डायरेक्शन ये हो गई ये वाली, यानी कि away from the positive charge, याद होगा आपको, पॉजिटिव charge से दूर की तरफ। यहां पर अगर नेगेटिव charge है, नेगेटिव charge की वजह से क्या हो गई पी पर direction towards the negative charge, यानी कि नेगेटिव charge की ओर। तो अब देखो दोनों की जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है, एक इस तरफ है एक इस तरफ है, दोनों की charge अपोजिट है। इसका मतलब अगर हमें नेट electric field निकालना है तो हमें माइनस करना पड़ेगा, तो क्योंकि electric field जो होती है वेक्टर क्वांटिटी है, तो E B minus E A, तो हम माइनस करेंगे ई ए को, electric field of A, sorry electric field due to A minus electric field due to B. तो अब यहां से अगर हमें निकालना है, ये सपोज सेंटर से एक्स डिस्टेंस पर है, तो ये जो हो जाएगा माइनस वाले charge से, इससे क्या हो जाएगी एक्स प्लस एल दूरी पर, और बी वाले charge से हो जाएगी एक्स माइनस एल दूरी पर। Is it clear? तो अब यहाँ पे हम ई ए की वैल्यू अगर निकालेंगे तो फॉर्मूला हमें पता ही है, one upon four pi epsilon naught Q upon X plus L whole square. क्यों? क्योंकि ये जो डिस्टेंस है वो एक्स प्लस एल है, ए से जो दूरी है पी तक की वो एक्स प्लस एल है। तो हमने क्या करा, दूरी का स्क्वायर एक्स प्लस एल का होल स्क्वायर। ऐसे ही बी के लिए जब निकालेंगे तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X minus L का स्क्वायर।
मैग्नीट्यूड अगर देखेंगे तो मैग्नीट्यूड अगर हम निकालेंगे पी पर, तो मैंने क्या बताया था, माइनस करेंगे तो माइनस हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X minus L का होल स्क्वायर माइनस एक्स और Q upon X plus L का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि बी पर जो electric field की इंटेंसिटी होगी वो ज्यादा होगी, क्योंकि ये जो charge है वो इससे कम दूरी पर है, और ए, बी की वजह से और ए की वजह से जो electric field की इंटेंसिटी होगी पी पर वो कम होगी, क्योंकि ये दूर है, जितना दूर होगा उतना ही electric field की इंटेंसिटी कम होगी। तो जब हमने इसको माइनस किया, माइनस करने पर हमें मिल जाएगा electric field at point P is equal to one upon four pi epsilon naught two into Q into two L into X upon X square minus L square का होल स्क्वायर। ठीक है, अगर एल की वैल्यू बहुत कम है एक्स से, तब अगर एल की जो वैल्यू है वो एक्स की रेस्पेक्ट में नेग्लिजिबल है सपोज, तब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से एल की वैल्यू हटा सकते हैं। तो ये हम यूज करेंगे और क्यू इंटू टू एल की जगह पी लगा देंगे तो हो जाएगा formula one upon four pi epsilon naught two P upon X cube. Okay, तो ये फॉर्मूला है एट एक्सियल पोजीशन। एक्सिस पर अगर हमें electric field निकालना है तो आपको यही फॉर्मूला याद रखना है, one upon four pi epsilon naught two P upon R cube या two P upon X cube. ये फॉर्मूला होगा किसके लिए, किसके लिए, ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन पर। ठीक है, तो मतलब एक्सियल पोजीशन पर अगर हमें निकालना है electric field तो इतना होगा। फॉर्मूला याद रखेंगे, बाकी आप आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगला पॉइंट आता है at a point on equatorial line. Equatorial line पर अगर कोई पॉइंट है तो electric field कितना होगा, ठीक है, इक्वेटोरियल पॉइंट पर अगर कोई पॉइंट है तो electric field कितना होगा डाइपोल की वजह से, ये हमें निकालना है। सेम वही करेंगे, देखो बी की वजह से electric field की डायरेक्शन हो गई ये इस तरफ, और ए की वजह से electric field की डायरेक्शन हो गई ये, ठीक है, ये दो डायरेक्शन हो गई। अब नेट जो electric field होगा वो होगा इस डायरेक्शन में जहां पे लिखा हुआ है ई क्यू। अब ये क्यू कोई पॉइंट है जहां पे हमें electric field की वैल्यू फाइंड करनी है, तो हम पहले ई बी निकालेंगे। ई बी कैसे निकालेंगे, तो ये डिस्टेंस यहां से यहां तक की कितनी थी, एल, ये डिस्टेंस हमने वाई ले ली, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या हो जाएगी, पाइथागोरस थ्योरम हो जाएगी यहां से यहां तक की डिस्टेंस निकालेंगे तो ये डिस्टेंस निकल के आ जाएगी square root of L square plus Y square. ठीक है, कितनी, square root of L square plus Y. तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, L square plus Y square, square root में इसको हम ये भी लिख सकते हैं L square plus Y square की पावर वन बाई टू। ठीक है, तो अब यहाँ से हम electric field अगर ए पर निकालेंगे तो यहाँ पे एक्स लिखा हुआ है, यहाँ पे वाई करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one upon four pi epsilon naught K लिख देते हैं हम इसको, और क्यू क्योंकि हम रिजल्टेंट हम जो है मैग्नीट्यूड लेते हैं charge का बेसिकली, क्योंकि electric field की जो डायरेक्शन होती है वो हमें पता होती है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे अपॉन आर स्क्वायर. तो आर कितना है, L square plus Y square, तो ये L square plus Y square की पावर वन बाई टू है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये पावर जो है वन बाई टू कैंसिल हो जाएगी। अब ए पर तो हमने निकाल लिया, बी पर निकालेंगे तो सेम इतना ही निकल के आएगा, K Q upon L square plus Y square. दोनों पर electric field आप देख पा रहे होंगे सेम आ रहा है क्योंकि डिस्टेंस सेम है, charge का मैग्नीट्यूड भी सेम है, तो electric field दोनों पर सेम होगा, एक ही जैसा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब इलेक्ट्रिक जो यहाँ पे हम इसका कंपोनेंट देखेंगे, क्योंकि electric field तो सेम है। अब इसके बी के दो कंपोनेंट यहाँ पे ब्रेक करो, पहला हो जाएगा, ये हो जाएगा ई बी साइन थीटा, और यहाँ पर नीचे टूटेगा ये वाला, ये वाला हो जाएगा ई ए साइन थीटा। ठीक है, यहाँ पर ये ब्रेक करा हुआ है ई बी साइन थीटा और ये हो गया ई ए साइन थीटा। इस तरफ जो जाएगा वो हो जाएगा ई बी कॉस थीटा और E B E A cos theta. दोनों की जो डायरेक्शन है E B cos theta and E A cos theta, इनकी डायरेक्शन सेम है। और ई बी साइन थीटा और ई ए साइन थीटा, इनकी डायरेक्शन क्या है, इसकी और इसकी डायरेक्शन अपोजिट है। तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, क्योंकि दोनों इक्वल है, ई ए और ई बी इक्वल है, sine theta sine theta cancel हो जाएंगे बिल्कुल एकदम। अब E B cos theta and E A cos theta ये दोनों ऐड हो जाएंगे, क्योंकि पर्टिकुलर डायरेक्शन में ये electric field लग रहा है, एक ही डायरेक्शन में लग रहा है। तो ई ए जो हो जाएगा या ई क्यू जो हो जाएगा क्यू पर हो जाएगा E A cos theta plus E B cos theta, दोनों को ऐड कर लो। तो अब हमें पता है कि ये जो electric field की इंटेंसिटी है वो क्या होगी, क्योंकि सेम है, ई ए और ई बी दोनों क्या है, बराबर है। तो क्या मैं लिख सकता हूँ, E Q is equal to two E A, किसी के भी इक्वल ले लो, ई ए को ई बी ले लो या ई बी को ई ए ले लो, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कॉस थीटा। ठीक है, कॉस थीटा की वैल्यू यहां से निकाल लो, तो थीटा कॉस थीटा क्या होता है, तो यहाँ पे हमें पता है कि cos theta is equal to कितना होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है। तो बेस, बेस अपॉन और हाइपोटेनस होता है, तो बेस और हाइपोटेनस को यहाँ पे ले लो, कॉस थीटा is equal to हो जाएगा, बेस कितना है यहाँ पे एल और हाइपोटेनस कितना है, हाइपोटेनस है इसका square root of L square plus Y square की पावर वन बाई टू। तो अगर हम यहाँ पे यूज करेंगे इसको, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, तो ये हो जाएगा E Q is equal to two into, ये कितना आ गया था, ये आ गया था ई ए, तो यहाँ पे हम ले लेंगे ई ए, कॉस थीटा की जगह यूज करेंगे L upon L square plus Y square की पावर वन बाई टू, और ई ए की वैल्यू यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो ई ए कितना था, तो ये था one upon four pi epsilon naught, के की जगह मैंने लिख दिया, यहाँ पर जो मैंने के लिया था ये वाला, ये के की जगह हम क्या ले लेंगे, one upon four pi epsilon naught use कर लेंगे, और Q upon L square plus Y square, तो Q upon L square plus Y square, और यहाँ पर आ जाएगा L upon L square plus Y square की पावर वन बाई टू। तो ये देखो, अगर यहाँ पे देखो तो ये हो गया Q इंटू टू एल, तो Q इंटू टू एल किसके इक्वल होता है, P के इक्वल होता है। तो ये हो गया one upon four pi epsilon naught, इसको लिख लिया मैंने P upon, ये हो जाएगा आपका L square plus Y square की पावर थ्री बाई टू।
ठीक है, थ्री बाई टू क्यों हो गई? क्योंकि यहाँ पे इसकी पावर है वन और ये वन बाई टू, तो one plus one by two कितना हो गया? थ्री बाई टू हो गया। अब यहाँ पे हमें पता है कि एल की जो वैल्यू है वो वाई से तो बहुत कम है, तो इसीलिए हम इसको क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो ई क्यू जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा P upon R, sorry Y cube. तो यहाँ पे डिस्टेंस जो भी लेंगे उसकी के अकॉर्डिंग चलेंगे, तो वाई क्यूब। तो ये electric field की इंटेंसिटी आ गई किस पर, इक्वेटोरियल पोजीशन पर आ गई निकल के। तो उम्मीद है कि ये वाला जो डेरिवेशन है वो भी आपको क्लियर हो गया होगा, पहले वाला डेरिवेशन भी आपको क्लियर हो गया होगा। इन दोनों डेरिवेशन को एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। पहले वाले में जो निकल के आ रहा था वो आ रहा था two P upon R cube, इस वाले में निकल के आ रहा है पी अपॉन आर क्यूब. तो बस क्या है कि अगर हम electric field एक्सियल पोजीशन पर देखेंगे डाइपोल मोमेंट की वजह से, तो वो दो गुना होगा इक्वेटोरियल पोजीशन पर जितना होता है उस, उससे। तो ये हो गया फॉर्मूला, इस फॉर्मूले को नोट कर लेंगे। And the direction of electric field intensity at the point on the equatorial line due to a dipole is parallel and opposite to the direction of the dipole moment. तो electric field इंटेंसिटी की जो डायरेक्शन होगी वो पैरेलल होगी लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगी डाइपोल मोमेंट के, ठीक है। क्योंकि मैंने बताया था कि पॉजिटिव टू नेगेटिव होता है electric field किसमें, electric field में, और नेगेटिव टू पॉजिटिव होता है डाइपोल मोमेंट में। तो ये अपोजिट है, इसीलिए अपोजिट डायरेक्शन होगी, ये ध्यान रखेंगे। So if the observation point is far away और when the dipole is very short, then the electric field intensity at the point on the axial line is double the electric field intensity at the point on the equatorial line. ये मैंने आपको बताया था कि अगर बहुत दूरी पर है पॉइंट, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर है, एल की वैल्यू बहुत कम है, नेग्लिजिबल की जा सकती है, तो उस केस में जो एक्सियल पोजीशन पर electric field होगा वो दो गुना होगा इक्वेटोरियल पोजीशन पर जो electric field है उसका। Okay, now next, torque on electric dipole in a uniform field. तो यूनिफॉर्म electric field अगर है तो उसमें अगर कोई डाइपोल रखा हुआ है तो उस पर टॉर्क कितना अप्लाई होगा। टॉर्क का मतलब होता है बलाघूर्ण। बलाघूर्ण का मतलब ये होता है कि एक ऐसा बल जिसकी वजह से घूर्णन गति हो सके, रोटेशनल मोशन हो सके। तो एक ऐसा फोर्स जो कि उत्तरदायी है, जो जिसकी वजह से क्या होता है, रोटेशनल मोशन होता है, तो उस फोर्स को हम क्या कहते हैं, टॉर्क कहते हैं, उस फोर्स को हम बलाघूर्ण कहते हैं। तो the force of magnitude P E act opposite to each other and hence net force acting on the dipole due to external uniform electric field is zero. तो देखो यहाँ पे एक electric field है, यूनिफॉर्म electric field यहाँ पे रखा हुआ है ई, जिसमें एक डाइपोल रखा हुआ है। डाइपोल का जो मैग्नीट्यूड है वो charge का मैग्नीट्यूड वो क्यू है और अपोजिट charge होते हैं ऑब्वियसली।
तो इस पर फोर्स जो लगेगा एफ इज इक्वल टू कितना होता है, क्यू ई होता है। तो ये फोर्स अप्लाई हो रहा है दोनों चार्जेस पर, तो ये जो charge पर, अ, फोर्स अप्लाई हो रहा है ये क्या होगा, अपोजिट होगा। क्यू ई जो फोर्स होगा वो क्या होगा, अपोजिट होगा। तो ये फोर्स अपोजिट है एक दूसरे के, जिसकी वजह से डाइपोल जो होगा उस पर एक्सटर्नल फोर्स कितना हो जाएगा, electric field is external uniform electric field क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्सटर्नल यूनिफॉर्म electric field कुछ भी नहीं होगा। So there is no translation motion और डाइपोल ऑफ द डाइपोल, कोई भी ट्रांसलेशनल मोशन डाइपोल का नहीं होगा। However the force are along different lines, क्योंकि फोर्स जो है वो अलग-अलग लाइंस पर है, and constitute a couple, hence the dipole will rotate and experience torque. तो ये अपनी साम्य स्थिति में आने की कोशिश करेगा। जैसे ये है, ये इसको इधर की तरफ फोर्स लगा रहा है, इधर की तरफ, तो ये इस तरीके से है, सपोज ऐसे है ये, तो इस पर इधर की तरफ फोर्स लग रहा है, इसको इधर की तरफ, तो ये घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, ठीक है, एक ही पोजीशन ऐसे है, घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, ऐसे है, ठीक है, ऐसे, और घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा। तो ये जो घूम के ऐसे, ये इस तरीके से है, तो घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, इसमें क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा। तो इस टॉर्क की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो टॉर्क क्या होता है, देखो फॉर्मूला नोट कर लेंगे। फॉर्मूला होता है टॉर्क का electric force and perpendicular distance का जो प्रोडक्ट होता है वो टॉर्क होता है। तो इलेक्ट्रिक फोर्स कितना अप्लाई हो रहा है इस पे, क्यू ई, इस पर भी, इस वाले सिरे पर और इस वाले सिरे पर क्यू ई अप्लाई हो रहा है। यहां से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, ये इस वाले से परपेंडिकुलर डिस्टेंस यही तो है, इसको मिला दो तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ठीक है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमने ले ली यहाँ पे, तो वो हम निकालेंगे कितनी आएगी निकल के, देखो तो ये हो गया torque is equal to electric force into perpendicular distance. Perpendicular distance अगर हम निकालेंगे तो वो कितनी निकल के आएगी, तो ये हो जाएगा यहाँ से थीटा एंगल पर है, तो ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली, इसको हम क्या बोलेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो हमें पता है साइन थीटा में आता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर निकालनी है तो साइन थीटा में होता है। ये जो है, अ, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो perpendicular distance upon this is hypotenuse, ये क्या है, टू एल, तो हमने यहाँ पे ले लिया टू एल। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, टू एल साइन थीटा। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, टू एल साइन थीटा। तो देख लो यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस की जगह two L sine theta use किया है और फोर्स की जगह क्यू ई यूज किया है। तो टाउ इज इक्वल टू हो जाएगा, टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं बलाघूर्ण को, तो टाउ इज इक्वल टू हो गया यहाँ पे क्यू ई into two L sine theta, right. अब ये जो Q है और टू एल है, Q और टू एल मिलकर क्या बनाते हैं, P, तो ये हो जाएगा P E sine theta. तो टाउ की वैल्यू क्या आ गई, P E sine theta आ गई। इसको हम साइन थीटा को अगर हटा दें तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं वेक्टर फॉर्म में, अ, P vector cross E vector, cross product आ जाएगा P vector cross E vector. तो tau vector is equal to हो गया P vector cross E vector. So direction of the tau is perpendicular and into the plane containing E P vector and E vector. तो इसकी जो डायरेक्शन होती है, डायरेक्शन ऑफ टॉर्क, वो क्या होती है, परपेंडिकुलर एंड इनटू, अंदर की तरफ, ठीक है, परपेंडिकुलर एंड इनटू अंदर की तरफ होती है किसके, into the plane containing P and E, right. तो ऐसा यूनिट ऑफ टॉर्क अगर हम देखेंगे तो वो कितना निकल के आएगी, so the SI unit of torque is newton metre. Important है, नोट कर लेंगे। अब इसमें तीन केस अराइज होते हैं। पहला केस क्या है, अगर थीटा की वैल्यू जीरो है तो टाउ कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है। अगर थीटा की वैल्यू 90 है तो उस केस में मैक्सिमम होता है, ठीक है, तो टाउ क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि पीई, क्योंकि sine theta is equal to sine 90 is equal to 1, ठीक है, मैक्सिमम होती है इस केस में वैल्यू, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, राइट। और अगर इस केस में देखो, अगर थीटा की वैल्यू 180 है, थीटा इज 180, देन उस केस में क्या हो जाएगा, टाउ जीरो हो जाएगा, क्योंकि sine 180 is also equal to 0। Okay, उम्मीद है कि ये जो बलाघूर्ण वाला टॉपिक है, यानी कि, अ, टॉर्क वाला जो टॉपिक है, वो आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि इस, अ, lecture का अंतिम टॉपिक है, ठीक है। इसके बाद lecture को हम क्या करेंगे, एंड करेंगे। चलिए आते हैं सबसे पहले अब इस पे, अ, वर्क की बात कर लेते हैं। वर्क क्या होता है, कार्य क्या होता है? कार्य होता है बल गुणा विस्थापन, ठीक है। कार्य होता है बल गुणा विस्थापन, यानी कि हमने जितना फोर्स लगाया उसकी वजह से जितना भी डिस्प्लेसमेंट हुआ है, जितना फोर्स लगाया उसकी वजह से जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो हमारे द्वारा किया गया कार्य है। अब अगर हम डो-, अ, जो ये था डाइपोल मूवमेंट, डाइपोल था, ये क्या कर रहा था, रोटेट कर रहा था, तो इसके रोटेशन की वजह से क्या कार्य होगा, क्या बल, अ, वर्क होगा, वो अगर हमें निकालना है तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, बलाघूर्ण और angular displacement, tau torque and angular displacement, angular displacement use करेंगे, ठीक है। तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डी थीटा से हमने यहाँ पे यूज किया है, अ, शो किया है। तो वर्क डन जब भी हमें निकालना होता है तो हम यूज करेंगे यहाँ पे फोर्स को और उसके साथ में जो भी डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो when an electric dipole is placed in a uniform electric field, it experiences torque and tends to align in such a way to attain stable equilibrium, ठीक है। तो एक स्टेबल इक्विलिब्रियम को ये क्या करेगा, अटेन करेगा। एंड यहाँ से डी डब्ल्यू इज इक्वल हो जाएगा tau into d theta and tau की वैल्यू होती है P E sine theta and d theta. तो इसको इंटीग्रेट करेंगे, अगर डब्ल्यू की वैल्यू निकालेंगे तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन कर देंगे विद लिमिट थीटा वन से लेके थीटा टू तक, क्योंकि ये जो एंगल बना रहा था थीटा वन से अब थीटा टू तक आ गया, जो इसकी फाइनल पोजीशन है। तो यहाँ तक कितना कार्य किया, तो हम यहाँ से जब साइन थीटा का इंटीग्रेशन करेंगे तो होता है माइनस कॉस थीटा। तो ये हो जाएगा, देखो यहाँ पे समझना, तो W is equal हो जाएगा P और E बाहर आ गया, ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा। लिमिट हमने लगाई थी थीटा वन से लेके थीटा टू तक, तो पहले आती है अपर लिमिट, उसके बाद आती है लोअर लिमिट। तो ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा वन और theta theta two and minus minus plus plus cos theta two, theta one sorry. तो इसको हम लिख सकते हैं W is equal to P E cos theta one minus cos theta two. तो यही फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है, P W is equal to, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको याद रख, याद कर रखेंगे या याद कर लेंगे। P E cos theta one minus cos theta two. तो अगर potential energy is arbitrary taken zero when the dipole is at 90 degree, तो पोटेंशियल एनर्जी या फिर वर्क डन जो है वो हम जीरो uh, कब ले सकते हैं, जब डिस्प्लेसमेंट या डाइपोल जो है वो 90 डिग्री पर होगा। तो उस केस में हम क्या ले लेंगे, जीरो ले लेंगे। And then potential energy is rotating in the dipole and including it at an angle theta is potential energy कितना हो जाएगा, P E cos theta minus P E cos theta. ठीक है, अगर 90 से हम रोटेट करके घुमा रहे हैं तो कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है, तो थीटा डिग्री पर अगर हमने उसको घुमाया तो u is equal to कितना हो जाएगा, minus P E cos theta, right. अब यहाँ पे नोट कर लेंगे कि potential energy can be taken zero arbitrary at any position of the dipole. कौन सी पोजीशन, पहला केस यहाँ पे अराइज हो जाएगा theta is equal to zero, then u is equal to minus P E, stable equilibrium होगा ये। अगर थीटा की वैल्यू 90 है तो u is equal to zero हो जाएगा, अगर थीटा की वैल्यू वन एट्टी डिग्री है तो ये हो जाएगा पी ई, ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होगा। स्टेबल क्या होगा, माइनस पी ई, अनस्टेबल क्या होगा, प्लस पी ई। तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये वाली जो पोजीशन मैंने लिखी है ये तीनों, तो ये जो पोजीशंस हैं ये वाली आप नोट कर लेंगे। देखो ये है स्टेबल इक्विलिब्रियम और ये है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव अगर आ रहा है, अगर पी की वैल्यू पॉजिटिव है तो ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम हो जाएगा, अगर ये पी की वैल्यू नेगेटिव है तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ओके। तो ये डिपेंड करता है एंगल पर बेसिकली। तो u is equal to हो जाएगा minus P E cos theta and W is equal to हो जाएगा P E cos theta one minus theta two. तो electrostatic potential and Gauss theorem इसमें कंबाइंड रूप से रहने वाला है। गॉस थ्योरम पहले मुझे आ, लेना चाहिए था, अब यहाँ पे बाद में क्यों ले रहे हैं उसके पीछे एक रीजन है, तो वो आपको इसी वीडियो में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. तो सबसे पहले हम बात करेंगे linear integral of electric field. तो electric field के लीनियर इंटीग्रल यानी कि ये रेखीय समाकलन की बात करेंगे।
उसके बाद हम बात करेंगे electric potential and potential difference, दोनों में क्या अंतर है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। उसके बाद देखेंगे electric potential due to single point charge, एक पॉइंट charge की वजह से जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वो कितना होगा। उसके बाद electric potential due to a group of charge, जैसे हमने देखा था सुपर पोजिशन प्रिंसिपल पिछले वीडियो में, वहां पर कई सारे charge थे, तो सिस्टम ऑफ charge की वजह से जब हमने electric field निकाला था तो हमने उसकी पर्टिकुलर डायरेक्शन भी देखी थी। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जब हम निकालेंगे ग्रुप ऑफ charge की वजह से, तो हम डायरेक्शन देखेंगे कि नहीं देखेंगे ये हम इसी lecture में पता करेंगे, और किस कितना होगा ग्रुप ऑफ charge की वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वो भी यहाँ से आपको पता चल जाएगा। उसके बाद आएगा electric potential due to electric dipole. Dipole मैंने आपको पिछले lecture में बताया था, अगर वो आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिएगा। तो डाइपोल की वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा ये हम देखेंगे। उसके बाद electric potential surface and their properties, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस यहाँ पे क्या होती है ये हम समझेंगे। इक्विपोटेंशियल, इक्विपोटेंशियल नाम से पता चल रहा है, इक्वी मीन्स होता है इक्वल, यानी कि कंटिन्यूअस, एक जैसी। तो इक्विपोटेंशियल का मीनिंग आप इसी lecture में समझेंगे क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होगी और उसकी प्रॉपर्टीज भी साथ में हम देखेंगे। फिर आता है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी। तो एक पोटेंशियल एनर्जी, एनर्जी जो है उसके कई सारे टाइप्स हो सकते हैं, जिसमें से एक टाइप है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी। तो उसका क्या रोल है इलेक्ट्रिसिटी के अंदर या इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर वो हम समझेंगे, और साथ ही साथ उसकी वैल्यू अगर हमें फाइंड करनी होगी कभी भी तो हम किस तरीके से उसकी वैल्यू फाइंड करेंगे ये भी हम इस lecture में जानेंगे। उसके बाद बात करेंगे एरिया वेक्टर क्या होता है, तो area vector, solid angle, electric flux, फिर गॉस थ्योरम। इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ने के बाद एरिया वेक्टर के बाद इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ते हैं और उसके बाद हम पढ़ेंगे गॉस थ्योरम एंड उसका जो प्रूफ है वो भी हम देखेंगे। फिर आ जाएगा Coulomb's law from Gauss theorem. Gauss theorem की हेल्प से कूलम्ब लॉ को हम किस तरीके से प्रूव करेंगे। कूलम्ब्स लॉ मैंने आपको फर्स्ट lecture में बताया था, जिसमें हमने ELECTROSTATIC force को कवर किया था, तो वो कूलम्ब्स लॉ था। तो वहां पे हमने देखा था कि फोर्स जो होता है वो charge के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और उसके बीच की जो डिस्टेंस होती है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये मैंने आपको फर्स्ट lecture में समझा दिया था। फिर उसके बाद देखेंगे क्या क्या एप्लीकेशंस हैं गॉस की, तो इन एप्लीकेशंस को भी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा आज के lecture में पूरा पोर्शन रहने वाला है। वन बाय वन हर टॉपिक को कवर करेंगे। lecture अगर लंबा हो जाए तो आप वन पॉइंट फाइव या फिर वन पॉइंट टू फाइव स्पीड करके इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. सबसे पहले हम बात करेंगे electric field. आपको मैंने बता दिया था electric field के लिए आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहां पे मैंने आपको बताई थी उसकी डेफिनेशन, साथ ही उसकी कुछ properties. Electric line of force भी हमने डिस्कस कर लिया था। तो इसके बाद हम आते हैं electric field के लिए। अगर हम देखेंगे electric field का जो लाइन इंटीग्रल होता है वो क्या होता है, ठीक है।
इसी के साथ में work done by electric field. तो लाइन इंटीग्रल जब हम निकालते हैं electric field का तो वो वर्क डन के इक्वल होता है, ये आप ध्यान रखेंगे। ये एक हेडिंग जो मैंने यहाँ पे लिखी है उसी से आपको थोड़ा सा आइडिया लग जा रहा होगा कि ये एक ही है। अगर हम electric field का लाइन इंटीग्रल ले रहे हैं तो वो वर्क डन के ही इक्वल होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एक थ्री डी मैंने प्लेन लिया है। तो यहाँ पे आ, इस सिस्टम में ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस और ये हो गया जेड एक्सिस। तो यहाँ पर ये इसका ओरिजिन है zero comma zero comma zero, right. A और बी यहाँ से इसमें जो charge है वो क्या हो रहा है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रहा है। तो charge को जब हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाते हैं तो वो जो पाथ ट्रेवल करता है वो क्या होता है, एक लीनियर पाथ होता है। तो जब हम charge को लेके जा रहे हैं तो उसमें charge के चारों ओर आपको पता है कि एक फील्ड होता है, एक रीजन होता है जिसको हम बोलते हैं electric field. तो उसका electric field भी क्या करेगा, उसके साथ साथ उसके चारों ओर चलता रहेगा। तो एक charge को उठा के अगर दूसरी जगह लेके जाओगे, यानी कि कुछ ना कुछ आपको वर्क डन करना पड़ेगा, तो वो जो वर्क डन होता है वो negative linear integral of electric field के इक्वल होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं negative line integral of electric field represent the work done by the electric field on a unit positive charge by moving it from one point to another point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर अगर हम किसी पॉइंट charge को लेके जा रहे हैं, पॉजिटिव पॉइंट charge को, तो उसका जो लीनियर इंटीग्रल है electric field का वो उसके वर्क डन के इक्वल होगा, ठीक है। तो W is equal to कितना होगा, माइनस, माइनस साइन क्या शो कर रहा है कि वो अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है, केवल डायरेक्शन को शो कर रहा है। So minus E dot D L, E vector dot D L, so ये वेक्टर है तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं W is equal to E D L cos theta, line integral with minus sign E D L cos theta. तो ये क्या आ रहा है, डॉट प्रोडक्ट आ रहा है, इसको हम बोलते हैं scalar product of vectors, okay. यहाँ पर क्यू नॉट जो है वो टेस्ट charge मान सकते हैं हम, जो कि किसमें रखा हुआ है, एक electric field में रखा हुआ है। एंड साथ ही साथ यहाँ पे फोर्स जो होता है वो कितना होता है, F is equal to Q naught E, जो कि किस पर एक्ट करेगा, टेस्ट charge पर एक्ट करेगा due to source of charge plus Q. तो इस प्लस क्यू charge की वजह से इस पॉजिटिव टेस्ट charge पर एक फोर्स अप्लाई होगा जो कि होगा one upon four pi epsilon naught Q one Q naught या Q Q naught upon R square. So it is radially outward. इसकी डायरेक्शन आप देख पा रहे होंगे कि ये रेडियली आउटवर्ड है। रेडियली आउटवर्ड का मतलब होता है कि यहाँ से इसकी रेडियस देखेंगे और इससे बाहर की तरफ इसकी डायरेक्शन होगी, ठीक है, बाहर की तरफ इसकी डायरेक्शन होगी। तो radially outward and tends to accelerate the test charge. To prevent this acceleration, equal and opposite force minus Q naught E has to be applied on the test charge. तो इसको इक्वल, इसको प्रिटेंड करने के लिए, इसको रोकने के लिए क्या करते हैं, एक अपोजिट फोर्स लगाना पड़ेगा इसी, इसकी अपोजिट डायरेक्शन में, जिसकी वजह से वो क्या रहे, स्टेबल रहे, इक्विलिब्रियम में रहे, ठीक है। तो total work done by the electric field on the test charge is moving it from A to B in the electric field कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा D W is equal to line integral with minus sign E vector dot D L vector is equal to Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A, ठीक है। ये टोटल वर्क डन यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इस फॉर्मूले को आप नोट कर सकते हैं, ये वर्क डन का फॉर्मूला है, नोट कर लीजिएगा इसको। तो लाइन इंटीग्रल जो होता है electric field का वो वर्क डन के इक्वल होता है, ये आपको कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। इससे बेस्ड काफी क्वेश्चंस आते हैं, जब भी आपको न्यूमेरिकल भी अगर ऐसा कुछ पूछा गया है तो आपको electric field गिवन है, तो with respect to linear, with respect to, uh, उसके लाइन के रेस्पेक्ट में या फिर उसकी लेंथ के रेस्पेक्ट में जब हम उसको इंटीग्रेट करेंगे, so we will get, uh, work done. Okay, now यहाँ पे आप देखिएगा ये फॉर्मूला अभी हमने जस्ट देखा था, T W is equal to Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A. Important formula है, इसको नोट कर लेंगे। इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स जो कि आपको नोट कर लेने चाहिए। पहला है यहाँ पे the equation shows that the work done in moving a test charge Q naught from point A to another point B along any path A B in an electric field due to plus Q charge depends only on the position of these two point. ये केवल और केवल इन दोनों पॉइंट्स की पोजीशन पर डिपेंड करता है and independent of actual path. इसके जो पाथ है, कौन सा पाथ वो ले रहा है, कौन सा पाथ वो ट्रेवल कर रहा है, सर्कुलर पाथ है या फिर लीनियर पाथ है या फिर पैराबोलिक पाथ है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इससे क्या होता है, वो इंडिपेंडेंट होता है। तो इंडिपेंडेंट होता है इसके पाथ से, ठीक है। ए से बी तक वो कौन सा पाथ चूज कर रहा है, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। कोई सा ही पाथ वो चूज कर सकता है। सेकेंड यहाँ पे that is, uh, line integral of electric field is path independent, जैसा कि मैंने अभी बताया था। एंड इसका मतलब ये है कि electric field जो होता है वो कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव फील्ड होता है। तो कंजर्वेटिव फील्ड वो होते हैं, कंजर्वेटिव वो, uh, वैल्यूज होती हैं जो कि पाथ इंडिपेंडेंट होती हैं। जितने भी पाथ इंडिपेंडेंट वैल्यू हैं वो कंजर्वेटिव होंगी। सो, इसीलिए electric field भी क्या है यहाँ पे एक कंजर्वेटिव है, कंजर्वेटिव फील्ड है। तो ये नोट कर लेंगे किसकी वजह से, क्योंकि ये इसका जो लाइन इंटीग्रल होता है वो पाथ इंडिपेंडेंट होता है। एंड, uh, फोर्थ पॉइंट यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, line integral of electric field over a closed path is zero. किसी भी क्लोज पाथ का लाइन इंटीग्रल अगर हम देखेंगे तो वो जीरो होगा, क्योंकि अगर आप वहाँ पे लिमिट अप्लाई करते हो ई डॉट डी एल, यहाँ पे अगर लिमिट अप्लाई करोगे तो कहाँ से कहाँ तक जाएगा, तो ये घूम घाम के अगर वहीं पे आ रहा है लौट के इस तरीके से, तो कोई भी डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं उसका, ठीक है। ये एक तरीके के डिस्प्लेसमेंट ही है डीएल, तो इसीलिए इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है, कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ए और बी दोनों सेम होंगे, point A and point B both are same, this means कि इसकी वैल्यू कितनी निकल के आएगी, जीरो निकल के आएगी। So line integral of only static electric field is independent of the path followed. However, line integral of the field due to the moving charge is not independent of the path because the field varies with time. ठीक है, जबकि integral of field due to moving charge, अगर कोई charge मूव कर रहा है तो उसकी, उसका जो, अ, electric field का इंटीग्रल होगा, उसकी वजह से लाइन इंटीग्रल जो होगा electric field का, वो पाथ इंडिपेंडेंट नहीं होगा, वो पाथ पर डिपेंड करेगा, क्योंकि उसमें क्या करेगा, फील्ड वेरी करेगा। अगर कोई charge मूव कर रहा है, देखो स्टेबल है, अगर एक जगह स्थिर है charge, तो उसमें क्या होता है कि electric field वेरी नहीं कर रहा है। जब charge मूव करेगा तो उसके साथ में electric field भी वेरी करेगा, उसके साथ में electric field भी चलेगा, जिस वजह से वो पाथ पर डिपेंड करने लगेगा, तब उसका लाइन इंटीग्रल जो होगा वो पाथ इंडिपेंडेंट नहीं होगा। This situation is valid only for rest charge. तो हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ रहे हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक में charge किसमें होता है, रेस्ट पे ही होता है। इसीलिए हमने कहा कि charge अगर रेस्ट पर है तो उसके द्वारा जो electric field प्रोड्यूस हो रहा है उसका लाइन इंटीग्रल जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वर्क डन के इक्वल होता है। तो अगर क्लोज्ड पाथ है तो वो जीरो होगा और पाथ इंडिपेंडेंट होगा अगर रेस्ट पर है तो, रेस्ट पर नहीं है तो वो पाथ पर डिपेंड करेगा, ठीक है। नेक्स्ट, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? तो पोटेंशियल जैसा कि हमने देखा था, पोटेंशियल का मतलब जैसे अगर आप अगर एनर्जी की बात करें तो बेसिकली जब हम पोटेंशियल की बात करते हैं तो एक तरीके से उसकी एनर्जी के साथ में रिलेट करके देखते हैं। तो हम यहाँ पे भी एनर्जी के साथ में उसके वर्क डन के साथ में रिलेट करके देखेंगे। तो पोटेंशियल क्या है, एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जहाँ पे हम फ्लो ऑफ charge को डिटरमाइन करते हैं जितना एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो रहा है। तो एक बॉडी से दूसरी बॉडी में charge जो फ्लो कर रहा है उसकी, उसका जो मेजरमेंट है, उसकी जो डिटर्मिनेशन है वो क्या है, एक, एक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, ठीक है। तो we can say electric potential is a physical quantity which determine the flow of charge from one body to another body, and it is a physical quantity that determine the degree of electrification of body. तो बॉडी के इलेक्ट्रिफिकेशन की डिग्री को डिटरमाइन करने वाली जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो होती है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ओके। इसी के साथ में electric potential at a point in a electric field is defined as the work done in moving a unit positive charge from infinity to that point against the electric force, electrostatic force, irrespective of the path followed. तो किसी भी एक charge को, मान लीजिए ये एक charge रखा हुआ है Q, इसके चारों ओर कुछ एक फील्ड है इसका, सपोज ये एक फील्ड है इसका, तो इनफाइनाइट से अगर हम किसी charge क्यू नॉट को अंदर लेके आते हैं, इस electric field के अंदर लेके आते हैं, ठीक है, या इस charge के नजदीक लेके आते हैं जहाँ तक electric field इसका है, तो वहाँ पे हम जब इस charge को लेके आ रहे हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि इस पे एक इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क करेगा, ELECTROSTATIC force वर्क करेगा, जो कि इसको धकेलेगा पीछे की तरफ, लेकिन हमें लेके आना है इसकी तरफ, ठीक है। तो इसकी तरफ जब हम लेके आएँगे पॉजिटिव charge को, टेस्ट charge को इसकी तरफ लेके आएँगे, तो हमें एक कार्य करना पड़ेगा, एक वर्क डन करना पड़ेगा। वो जो वर्क डन है जो हम अप्लाई कर रहे हैं किस पर, टेस्ट charge पर अगेंस्ट ELECTROSTATIC force, उसी वर्क डन की जो मेजरमेंट है वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के इक्वल होती है। फ्रॉम द इनफाइनाइट, अगर हम किसी charge को इनफाइनाइट से कहाँ लेके आ रहे हैं, electric field के अंदर लेके आ रहे हैं, तो हमें ELECTROSTATIC force के अगेंस्ट कुछ वर्क करना पड़ता है। उस वर्क डन को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं। तो इसको अगर हम समझना है, समझ, समझेंगे तो अभी जस्ट हमने देखा था line integral of electric field is equal to the work done, और हमने देखा कि ये जो फॉर्मूला था वो था Q Q naught upon four pi epsilon naught into one upon R B minus one upon R A. अब यहाँ से अगर हम देखेंगे दोनों को डिवाइड करते हैं क्यू नॉट से, तो क्यू नॉट से अगर हमने डिवाइड किया तो W A B upon Q naught is equal to हो गया Q upon four pi epsilon naught R one upon R A R B minus one upon R A. तो ये जो फॉर्मूला निकल के आया है ये पोटेंशियल के लिए, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए फॉर्मूला निकल के आया है। या हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं W infinity to B. Infinity to B का मतलब हो गया कि इंफिनिटी से हम बी पे लेके आ रहे हैं, ठीक है, कहाँ से, इंफिनिटी से बी पर लेके आ रहे हैं, यानी कि बी पोजीशन पर लेके आ रहे हैं, तो वो उसकी लोकेशन को शो कर रहा है। सपोज यहाँ पर बी है, यहाँ पर ए है, ठीक है। तो इस पॉइंट तक जितना भी लाने में जितना भी हमें वर्क डन करना पड़ा वो उसका क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा, राइट। तो हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं V is equal to W infinity to B upon Q naught, और we can say Q upon four pi epsilon naught R which is equal to V। तो ऐसा ही यूनिट अगर हम बात करें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की तो वो क्या होती है, वोल्ट होती है, या फिर जूल पर कुलम या न्यूटन मीटर पर कुलम, ये इसकी यूनिट होती है, ठीक है। क्या यूनिट होती है, यूनिट से एक बार नोट कर लेंगे। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की यूनिट या तो आप वोल्ट लिख लो, या फिर हम इसी को लिख सकते हैं जूल पर कुलम, क्योंकि W अपॉन क्यू है, ठीक है। W जूल वर्क डन की यूनिट होती है joule, and upon Q coulomb किसकी यूनिट होती है, charge की यूनिट होती है। या फिर हम इसको लिख सकते हैं न्यूटन मीटर पर कुलम, क्योंकि W is equal होता है, फोर्स इज इक्वल होता है, वर्क डन इज इक्वल होता है force into displacement upon Q। तो फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट की यूनिट होती है मीटर, एंड charge की यूनिट होती है कुलम। तो आप इनमें से कोई भी यूनिट यूज कर सकते हैं। बेसिकली हम वोल्ट ही यूज करते हैं, तो आपको पता होगा कि वोल्ट एक सिंगल क्वांटिटी है, तो हम बोलेंगे वोल्ट। जूल पर कुलम दो यूनिट आ रही है इसमें, न्यूटन मीटर पर कुलम तीन यूनिट आ रही है। तो आप एक सिंपल यूनिट याद रखिएगा इसकी, वोल्ट। ओके, कभी कभी क्वेश्चन आता है कि एमसीक्यूज गिवन होंगे which is not the unit of electric potential, which of the following is not the unit of electric potential. वहाँ पे ऑप्शंस गिवन होंगे volt, newton, newton metre per coulomb, joule per coulomb और एक और कोई दे दी न्यूटन मीटर। तो ये तीनों यूनिट तो हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की, बाकी जो चौथी है वो नहीं होगी। ओके, इसी के साथ में electric potential at a point is 1 volt if 1 joule of work is done in moving 1 coulomb charge from infinity to that point in the electric field. तो अगर हमें एक वोल्ट की डेफिनेशन बतानी है तो आप क्या कहेंगे कि एक कुलम आवेश पर, 1 कुलम charge पर 1 जूल वर्क जब किया जाएगा तो वो किसके इक्वल होगा, 1 वोल्ट के इक्वल होगा। या एक कुलम charge को, 1 कुलम charge को इंफिनिटी से electric field के अंदर लाने में एक जूल अगर कार्य करना पड़ा तो वो एक वोल्ट के इक्वल हो जाएगा। ओके, तो ये इसकी डेफिनेशन आप दे सकते हैं। इसके बाद आता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। डिफरेंस समझ में आ रहा है आपको? पहले पढ़ा था हमने इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जिसमें हम इनफाइनाइट से लेके आ रहे थे charge को, टेस्ट charge को। अब हम क्या देख रहे हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। डिफरेंस का मतलब हो गया कि अब हम पोजीशन में चेंज कर रहे हैं electric field के अंदर ही। ठीक है, अब कोई electric field है, ये सपोज एक हमने electric field ले लिया, यूनिफॉर्म electric field, यहाँ पर एक कोई पॉइंट ए है जहाँ पर क्यू charge रखा हुआ है, क्यू नॉट charge रखा हुआ है, और यहाँ पर कोई पॉइंट बी है। तो electric field के अंदर ही अगर हमें एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन तक टेस्ट charge को लेके जाना है तो हमें कुछ तो वर्क करना पड़ेगा। electric field के, electric field है तो इलेक्ट्रिक, ELECTROSTATIC force के अगेंस्ट हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो जितना वर्क मैंने किया electric field के अंदर एक charge को दूसरे, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में, वो उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस होगा। वो क्या होगा उसका? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस होगा। ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन आप देख सकते हैं, electric potential difference between any two point in the electric field is defined as the work done in moving a unit positive charge from one point to another point against electrostatic force irrespective of the path followed. Path कोई भी फॉलो करे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमने पढ़ा था अभी कि line integral of electric field is equal to work done which is not depends on the path. ठीक है, which is path independent. Okay, तो ये क्या हो जाएगा डब्ल्यू। अब ये बार बार हम कह रहे हैं पाथ इंडिपेंडेंट, इसका मतलब ये क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। वर्क डन क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। ठीक है, वर्क डन भी स्केलर क्वांटिटी है, पोटेंशियल भी स्केलर क्वांटिटी है, राइट।
अब यहाँ पे आप इस, इसको देख लीजिएगा, ए से लेके बी तक अगर हमने कुछ वर्क डन किया तो हमने line integral A to B E dot D L इस तरीके से हमने ले लिया। तो Q Q naught upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A which is equal to Q W A B upon Q naught is equal to Q upon four pi epsilon naught one upon R B minus one upon R A. और we can write W V V minus V A, ये डेल वी को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Del V. Del V क्या है यहाँ पे? Difference in potential, electric potential का जो डिफरेंस है वो हमने डेल वी से रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पे। So del V is equal to हो जाता है W A B upon Q naught. क्या हो जाता है? W A B upon Q naught. तो इसके लिए फॉर्मूला आप नोट कर लेंगे, Q upon four pi epsilon naught R B minus Q upon four pi epsilon naught R A. Okay, अब electric potential and potential difference जो होती है वो दोनों क्या है? स्केलर क्वांटिटी है, जैसे मैंने अभी बताया था आपको। क्यों? रीजन उसके पीछे यही है कि ये क्या है? पाथ इंडिपेंडेंट है, ठीक है, कोई पाथ पर ये डिपेंड तो कर नहीं रही है, कहीं पे भी चले जाओ तो ये क्या हो गई? पाथ इंडिपेंडेंट। दिस मीन्स ये एक स्केलर क्वांटिटी है और इसका लाइन इंटीग्रल जो है वो वर्क डन के इक्वल है, work done is also a scalar quantity. तो ऐसा आप समझ सकते हैं इसको कंपेयर करके, हालाँकि ऐसा होता नहीं है बहुत सारे केसेस में, क्योंकि वर्क डन एक स्केलर क्वांटिटी है जबकि force and displacement both are the vector quantity. तो आप इसको समझने के लिए कह सकते हैं कि electric potential and electric potential difference both are scalar quantities and electric potential जो होता है इंफिनिटी पर जीरो होता है, क्योंकि अभी हमने देखा V is inversely proportional to R। इसका मतलब अगर हम इंफिनिटी लेते हैं तो ये हो जाएगा इंफिनिटी, वन अपॉन इंफिनिटी होता है जीरो, तो V की वैल्यू इंफिनिटी पर कितनी हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। Electric potential near an isolated positive charge where Q is greater than zero, यानी कि पॉजिटिव charge है, that near an isolated negative charge, वो क्या होगा? Isolated positive charge and isolated negative charge के पास में जितना हम आएँगे उतना ही पोटेंशियल क्या होगा? इंक्रीज होगा, ठीक है। पॉजिटिव charge और नेगेटिव charge के पास आने पर क्या होता है? क्योंकि फील्ड इंक्रीज होता है, ठीक है, फील्ड बढ़ता है, और फील्ड बढ़ेगा, ई की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना ही पोटेंशियल भी बढ़ेगा। सिंस अपने अपनों ने देखा था कि ये डिपेंड किस पर कर रहा है, W A B upon Q naught is equal to line integral of E dot D L, depend कर रहा है ना ई पर, तो जितना electric field होगा उतना ही पोटेंशियल भी बढ़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सीजीएस यूनिट की अगर हम बात करें पोटेंशियल की, वो क्या होती है? स्टेट वोल्ट, ठीक है, या वन अर्ग पर स्टेट कुलम, क्या होती है? वन अर्ग पर स्टेट कुलम। तो ये इसकी यूनिट होती है, स्टेट वोल्ट लिख सकते हैं, स्टेट वोल्ट को हम लिख सकते हैं वन अर्ग पर स्टेट कुलम, तो ये इसकी यूनिट है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये सीजीएस यूनिट है।
नेक्स्ट आता है यहाँ पे electric potential due to single point charge. एक सिंगल पॉइंट charge अगर है हमारे पास, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमें निकालना है। क्या निकालना है? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। अभी तक हमने पिछले lecture में क्या निकाला था? electric field निकाला था। तो electric field और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बीच में आपको डिफरेंस पता है। Q अपॉन आर स्क्वायर आता है electric field में, Q अपॉन आर आता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में। एक है वेक्टर क्वांटिटी, एक है स्केलर क्वांटिटी। कौन सी वेक्टर है, कौन सी स्केलर है, कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है। अब यहाँ पे electric potential due to a single point charge अगर हमें देखना है तो सिंगल पॉइंट charge ये हमने ले लिया प्लस क्यू, यहाँ से कुछ डिस्टेंस पर electric field तो होगा ही, ठीक है। तो इससे प्लस क्यू से बाहर की तरफ आउटवर्ड डायरेक्शन में away from the positive charge electric field की डायरेक्शन होती है, ये हमने पिछले lecture में देखा था। तो electric field की डायरेक्शन ये हो गई। इनफाइनाइट से किसी charge को हम पी तक लेके आए, ये जो पॉइंट पी है यहाँ तक हम लेके आए क्यू नॉट को। Q naught is a test charge जो कि हम टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था which is not real, reality में नहीं है, इमेजिनरी है, ये भी हमने लिया है अपने डेरिवेशन को प्रूव करने के लिए। तो ये क्या है, बहुत ही स्मॉल पॉजिटिव charge है, टेस्ट charge, इन्फिनिटी से हम लेके आए और इस पर जो फोर्स लगेगा, पी पर ला के रख दिया हमने, इस पर जो फोर्स लग रहा है वो क्या लग रहा है, क्यू नॉट ई वेक्टर। ये फोर्स इस पर अप्लाई हो रहा है, इसको बोलेंगे ELECTROSTATIC force. ये ELECTROSTATIC force इस पे लग रहा है। हिंदी में क्या बोलेंगे ELECTROSTATIC force को? स्थिर विद्युत बल, ठीक है। ये इस पर अप्लाई हो रहा है। अब इसके अगेंस्ट हमें वर्क करना है, तो सपोज अब हम क्या कर रहे हैं कि P से Q तक और लेके आ रहे हैं, तो ये dx डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक हमने dx डिस्टेंस मान लिया, अब P से Q तक लेके आना है मुझे। तो मैं क्या करूँगा, अगेंस्ट ELECTROSTATIC force, यानी कि ये जो QE फोर्स लग रहा था इसके विपरीत मुझे एक बल लगाना पड़ेगा, एक फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा इस पॉइंट तक लाने के लिए। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं एक हमने Q charge लिया, Q नॉट एक टेस्ट charge लिया जिसको हमने P पर रखा, डिस्टेंस x है P तक की इस सोर्स से। उसके बाद हमने फोर्स ले लिया जो कि फोर्स है होगा इस पर Q naught E, radially outward direction हमें पता है, एक्सेलेरेट, एक्सेलेरेटेड, हमने क्या किया, टेस्ट charge को एक्सेलेरेट किया। And to prevent this acceleration equal and opposite force लगाना पड़ेगा जो कि होगा माइनस क्यू नॉट ई, क्योंकि plus Q naught E radially outward direction में था, अब हमें इनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाना है, किसकी तरफ, charge की तरफ फोर्स लगाना है। तो ये जब charge की तरफ फोर्स लगाएँगे तो वो नेगेटिव हो जाएगा। नेगेटिव देखो, जो साइन होते हैं ना बेसिकली वो डायरेक्शन को ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो डायरेक्शन यहाँ पे नेगेटिव अगर है तो इसका मतलब अपोजिट है, तो अपोजिट डायरेक्शन को शो करने के लिए हमने नेगेटिव साइन लगा दिया। तो has to be applied on the test charge and work done to move Q naught from P to Q through dx against Q naught E। तो Q naught E के अगेंस्ट, इसके विपरीत dx डिस्टेंस ट्रेवल करने में हमें कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, तो वो वर्क डन कितना हो जाएगा, तो dW is equal to हो जाएगा F dot dx।
F की वैल्यू कितनी है, क्यू नॉट ई हमने अप्लाई कर दी एंड डी एक्स, तो डी डब्ल्यू इज इक्वल हो जाएगा Q naught E D x cos 180। 180 क्यों लिया, क्योंकि दोनों अपोजिट है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, फोर्स लग रहा है इधर, इधर डायरेक्शन में, ठीक है। तो अगर फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो, अ, एंगल है वो 180 है, तो हम यहाँ पे कॉस 180 यूज करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉस 180 इज इक्वल होता है माइनस वन, तो ये हो जाएगा Q naught E D x, right. तो D W is equal to कितना हो गया, Q, Q naught upon four pi epsilon naught x square into D x. तो ई की वैल्यू ये हमने यहाँ पे अप्लाई कर दी है, तो ये हमें मिल गया ये वाला फॉर्मूला। अब हमें टोटल वर्क डन निकालना है to move Q naught from A to B, A से बी तक क्यू नॉट को मूव कराने में जो टोटल वर्क डन होगा वो कितना होगा, तो ये यहाँ पे निकल के आएगा, अ, W infinity to B, W infinity to B, infinite से बी तक लाने में कितना वर्क डन हमने करा है। तो लीनियर इंटीग्रल यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा, सॉरी यहाँ पे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा लिमिट के साथ में, तो हम लिमिट लगा देंगे infinite to R Q Q naught upon four pi epsilon naught x square and d x. तो बाकी जितने भी क्वांटिटीज है Q Q naught upon four pi epsilon naught ये आ गई बाहर, और वन अपॉन एक्स स्क्वायर का डी एक्स के रेस्पेक्ट में हमने क्या कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया। तो अब हम इंटीग्रेशन देखेंगे इसका, ठीक है। तो देखिएगा Q Q naught upon four pi epsilon naught, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर है तो वन अपॉन एक्स बचेगा केवल, ठीक है। वन अपॉन एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करेंगे तो कितना बचेगा, वन अपॉन एक्स बचेगा। एंड यहाँ पे लिमिट लगा दो विद माइनस साइन, ठीक है, एंड लिमिट लगा देंगे कहां से कहां तक, इनफाइनाइट टू आर। तो बस अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हमें पता है कि इनफाइनाइट टू आर अगर हमने लिमिट लगा दी है तो अब केवल ये पता होना चाहिए कि वन अपॉन इन्फिनिटी की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। तो पहले अपर लिमिट लगाएंगे, फिर क्या लगाएंगे, लोअर लिमिट। तो ये हो जाएगा माइनस, ऑलरेडी चल रहा था इसके आगे, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये हो जाएगा माइनस लगा दो चलो, तो Q Q naught upon four pi epsilon naught minus one upon R and minus minus यहाँ पे हो जाएगा plus one upon infinity which is zero, ठीक है। तो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई होगी तो कितना आ गया, ये आ गया आपके पास फॉर्मूला ये वाला, ये वाला। तो आप देख सकते हैं इसको, ये जो आपको दिख रहा है ये W infinite to B, uh, Q naught is equal to Q upon four pi epsilon naught R, and इसी के नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है V is equal to Q upon four pi epsilon naught R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप देख लेंगे, तो ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। दिख गया आपको। आई होप कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक सिंगल charge की वजह से मैंने आपको डेरिवेशन कैसे निकालते हैं वो आपको बता दिया, समझा दिया है। पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, लाइन इंटीग्रल क्या होता है, ये सब मैंने आपको अभी समझाया। लाइन इंटीग्रल जो होता है, अ, electric field का, वो किसके इक्वल होता है, वर्क डन के इक्वल होता है और वो क्या होता है, पाथ इंडिपेंडेंट होता है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि electric field is a conservative field. And हमने ये भी देखा कि electric potential is a vector, sorry scalar quantity, path पर डिपेंड नहीं करेगी, इसके लिए क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। तो हम इसमें साइन के साथ में वैल्यू पुट करेंगे इस फॉर्मूले में, क्यू की वैल्यू जब भी लेंगे तो साइन के साथ में लेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं। अब हमारे पास ग्रुप ऑफ पॉइंट charge हैं, ग्रुप ऑफ पॉइंट चार्जेस, इनकी वजह से हमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है। तो अब एक charge की वजह से electric field निकाल लिया, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकाल लिया, electric field हमने मल्टीपल चार्जेस की वजह से निकाला। अब हम मल्टीपल चार्जेस की वजह से क्या निकालेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी निकालेंगे। तो हमारे पास जो देखो अभी हमने जस्ट देखा था कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक वेक्टर क्वांटिटी तो नहीं है, तो इसीलिए एल्जेब्रा एडिशन को फॉलो नहीं करेगा, मतलब वेक्टर एडिशन को ये फॉलो तो नहीं करेगा। आपको क्या करना है, एक charge की वजह से पोटेंशियल निकालो, दूसरे की वजह से पोटेंशियल निकालो, तीसरे की वजह से, चौथे की वजह से, पांचवें की वजह से, जितने भी charge है उनकी वजह से पोटेंशियल निकाल लेंगे और सबको एक साथ ऐड कर देंगे। तो स्केलर क्वांटिटी होने का ये फायदा है हमारे पास कि हम डायरेक्ट ऐड करते हैं, मतलब डायरेक्ट एडिशन हम अप्लाई कर देते हैं स्केलर क्वांटिटी जब भी होती है। तो ये बहुत बड़ा हमारे पास बेनिफिट है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए। समझते हैं। तो ये कुछ चार्जेस हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और इस तरीके से एनवा charge यहाँ पे रखा हुआ है। तो one two three four five and N and so on charges रखे हुए हैं। तो यहाँ पे जो नेट इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल होगा किसी भी पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर आपको निकालना है इंडिविजुअली आप इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालिए और सबको ऐड कर दीजिए। तो किसी भी पॉइंट पर अगर आपको electric field निकाल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है तो हम क्या करेंगे, algebraic sum of their individual potential at that point. हम क्या लेंगे, एल्जेब्रिक पोटेंशियल ले लेंगे उस पॉइंट पर इंडिविजुअल चार्जेस की वजह से, तो वो क्या होगा, नेट पोटेंशियल के इक्वल होगा। तो वी पोटेंशियल, और पी पर जो पोटेंशियल है, electrostatic potential at P, V one plus V two plus V three plus V four and so on plus V N, ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। या फिर हम लिख सकते हैं V is equal to one upon four pi epsilon naught summation I is equal to one to N Q I upon R I. Okay, I represent कर रहा है इंटीजर को one two three four five six and so on N. Okay, and V is equal हो जाएगा one upon four pi epsilon naught summation of I is equal to one to N Q I upon R minus R I vector, R vector minus R I vector. तो ये वेक्टर फॉर्म में हो गया, इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं, जबकि ये स्केलर क्वांटिटी, ध्यान रखिएगा आर जो है वो वेक्टर, पोजीशन वेक्टर है, इसीलिए हम इसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, पोजीशन वेक्टर है आर। अब यहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो होता है किसी भी पॉइंट पर ड्यू टू charge, वो अफेक्ट नहीं होता by the presence of other charge. किसी भी पॉइंट पर अगर हमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है किसी भी charge की वजह से, तो दूसरे की वजह से उस पर कोई इफेक्ट, कोई, अ, इफेक्ट पड़ेगा नहीं, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे न्यूमेरिकल सॉल्व होते हैं। सपोज आपके पास दो चार्जेस रखे हुए हैं, तो एक की वजह से आप इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकाल रहे हो, तो इस वाले charge का इस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसकी वजह से इंडिविजुअल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अलग होगा, इसकी वजह से पोटेंशियल अलग होगा, ठीक है, इंडिविजुअली निकाल रहे हैं। ऐसी potential V alpha one upon R, sorry V जो है वो प्रोपोर्शनल होता है one upon R, whereas, uh, Coulomb's force जो होता है F is, is proportional to one upon R square. So potential is a scalar quantity where force is a vector quantity. Although V is called the potential at a point and it is actually equal to the potential difference between the points R and infinity. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी एक तरीके से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस ही है, बस अंतर यह है कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस हम जो पढ़ते थे तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट electric field के अंदर ही, जो कि हमें नोन थे, डेफिनेट थे पॉइंट। जब हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करते हैं तो हम charge को इन्फिनिटी से लेके आते हैं, कहां तक? एक पॉइंट तक जो कि electric field के अंदर है, ठीक है, बस ये फर्क है। वो भी क्या है, एक पोटेंशियल है, तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये वाली लाइन, ठीक है, तो नोट कर लेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं electric potential due to electric dipole. एक डाइपोल की वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होगा? जैसे हमने electric field निकाला था एक, अ, डाइपोल की वजह से, वैसे ही हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को भी समझेंगे, इसके डेरिवेशन को समझेंगे, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहले दो पोजीशन पर निकाल सकते हैं हम, ये भी पोटेंशियल हम दो पोजीशन पर क्यों निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने electric field भी दो पोजीशन पर निकाला था, एक था एक्सियल और एक था इक्वेटोरियल पोजीशन पर, इक्विलेटरल पोजीशन पर, ठीक है। तो बात करेंगे सबसे पहले at a point on axis, axial line, ठीक है। तो इसके लिए आपको केवल ये जो डायग्राम है, ये जो हमने फिगर लिया है, इसके लिए ये डायग्राम आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले हमने क्या लिया, एक डाइपोल सिस्टम ले लिया, minus Q and plus Q, ठीक है, minus Q and plus Q. मैंने बताया था कि माइनस साइन हम लेफ्ट साइड में क्यों लेते हैं, रीजन उसके पीछे ये है कि हम जब एक ओरिजिन ले रहे हैं पॉइंट, इसका जो सेंटर पॉइंट है वो, तो इसके लेफ्ट साइड में जो वैल्यू है वो एल, लेफ्ट साइड में और राइट साइड में वैल्यू एल। तो लेफ्ट साइड में नेगेटिव साइन होता है, ध्यान रखिएगा, लेफ्ट साइड में क्या होता है, नेगेटिव साइन होता है, और राइट साइड में जो होता है ओरिजिन के इधर वो पॉजिटिव होता है। तो इसीलिए हम minus sign minus Q left side में ले लेते हैं और प्लस क्यू राइट साइड में ले लेते हैं, ठीक है। अब इससे अगर हम देखें तो एक्सियल पॉइंट पर क्या हो जाएगा, V P at, uh, due to plus Q. तो पी पर अगर हमें पोटेंशियल निकालना है, ठीक है, किसकी वजह से, प्लस क्यू की वजह से निकालना है, तो हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, सेंटर से डिस्टेंस ले लेते हैं। तो ये एल होती है, ये एल होती है, तो यहाँ से हमने एक्स डिस्टेंस ले ली, तो यहाँ से बी से इसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, हो जाएगी एक्स माइनस एल। ए से इसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस एल।
ठीक है, अब आपको इतना पता चल गया। अब क्या करना है, फॉर्मूला आपको याद है, V is equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये फॉर्मूला होता है, बस इसको आपको अप्लाई करना है। ठीक है, अब यहाँ पे B की वजह से, इस प्लस Q की वजह से अगर पोटेंशियल निकालना है तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X upon L। जो डिस्टेंस है उसमें क्या रखेंगे, x माइनस एल रखेंगे। क्या रखेंगे, x minus L, okay. And ऐसी माइनस क्यू की वजह से जब हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालेंगे तो क्योंकि charge जो है माइनस है नेगेटिव, तो मैंने क्या बताया था स्केलर क्वांटिटी है, इस वजह से हम माइनस के साथ में यानी कि साइन के साथ में ही charge को पुट करेंगे। तो क्या हो जाएगा one upon four pi epsilon naught minus Q upon X plus L. Then जब हमें नेट इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है किसी पॉइंट पर तो हम उसको डायरेक्ट क्या करते हैं, ऐड करते थे। तो ऐड कर दिया हमने, तो V P is equal to हो जाएगा V P plus Q plus V P due to minus Q. तो ये हो जाएगा आपका Q upon four pi epsilon naught, ये पूरा कॉमन कॉमन आ गया Q upon four pi epsilon naught, and अंदर बचेगा one upon X minus L minus one upon X plus L, तो ये वैल्यू बचेगी। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं एलसीएम लेने के बाद तो ये हो जाएगा देखो Q upon four pi epsilon naught, LCM कितना हो जाएगा X square minus L square, right, यही हो जाएगा। एंड यहाँ पे हो जाएगा X plus L minus X plus L, okay, plus minus minus हो जाएगा तो एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो ये हो गया हमारे पास ये two L, L plus L कितना हो गया टू एल, तो ये हो गया one upon four pi epsilon naught Q into two L upon में X square minus L square. अब यहां से आपको क्लियरली पता चल रहा होगा कि ये जो Q इंटू टू एल है वो उसको हम क्या लिख सकते लिखते थे, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट के इक्वल यानी कि P के इक्वल लिखते थे। तो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं V P is equal to one upon four pi epsilon naught P upon X square X square minus L square. तो ये क्या आ गई, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकल के आ गया यहाँ पे एट पॉइंट पी। इस पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू इतनी निकल के आ गई। इसी के साथ में सेकंड जो है जिसमें हमें निकालना है इक्वेटोरियल लाइन पर, इक्वेटोरियल लाइन पर अगर हम देखेंगे तो वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा, जैसे हमने इक्वेटोरियल लाइन पर electric field निकाला था तो वो निकल के आया था one upon four pi epsilon naught P upon R cube, याद होगा आपको। तो ऐसे ही हम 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 यहाँ पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालेंगे इक्वेटोरियल लाइन पर। तो वही हमने क्या ले लिया, डाइपोल ले लिया, ए एंड बी, ए पर हो गया माइनस क्यू, बी पर हो गया प्लस क्यू। इसके सेंटर से वाई डिस्टेंस पर हमने एक पॉइंट ले लिया क्यू, जहां पर हमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल फाइंड करना है। तो हमने क्या करा यहाँ पे, वही सेम चीज अपनाई, प्लस क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा, तो वो होगा one upon four epsilon naught B Q upon B Q, B Q की डिस्टेंस कितनी होगी तो यहाँ से आपको पता चल जाएगी पाइथागोरस थ्योरम से, तो ये जाएगी Y square plus L square, ठीक है, स्क्वायर रूट में Y square plus L square. तो ये हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है? एंड यहाँ पे भी जो निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी? Y square plus L square. ये डिस्टेंस आपको क्लियर हो गई पाइथागोरस थ्योरम से। एंड यहाँ पे माइनस क्यू की वजह से निकल निकाल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? Minus Q upon A Q, यानी कि ये डिस्टेंस। तो दोनों डिस्टेंस आप देख पा रहे होंगे दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं A Q is equal to B Q which is equal to square root of Y square plus L square, ठीक है? तो ये इसके इक्वल हो गया। तो अगर दोनों को ऐड करेंगे तो वी क्यू जो निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा, दोनों ऐड हो जाएंगे तो दोनों ही इक्वल है तो माइनस माइनस ये दोनों कैंसिल हो गया तो इक्वल टू जीरो। तो इक्वेटोरियल पोजीशन पर जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है। क्लियर हो गया। So the net electrostatic potential at point in the electric field due to an electric dipole at any point on the equatorial line is zero. So ये मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट आपका नहीं होगा। अगर है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जिसमें हमें देखना है इक्विपोटेंशियल सरफेस। इक्वी का मतलब मैंने बताया था स्टार्टिंग में होता है एक समान, ठीक है, यानी कि एक समान विभव, ठीक है, एक समान, या फिर हम इसको लिख सकते हैं समविभव, और सरफेस का मतलब होता है पृष्ठ। तो एक समान विभव वाला पृष्ठ या फिर समविभव पृष्ठ क्या होता है? तो सम मतलब समान, जिसमें ऐसी सरफेस, ऐसा पृष्ठ जिसमें प्रत्येक स्थान पर जो पोटेंशियल हो वो एक समान हो, इक्वल हो, उसको हम इक्विपोटेंशियल सरफेस कहेंगे। तो इसको हम कह सकते हैं definition, a surface at every point of which the potential due to charge distribution is the same is called equipotential surface. And यहाँ पे हम कह सकते हैं कि so equipotential surface for a uniform electric field, अगर electric field जो है यूनिफॉर्म है उसके लिए इलेक्ट्रिक इक्विपोटेंशियल सरफेसेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्लेन हमने इक्विपोटेंशियल सरफेस लिया है। तो यूनिफॉर्म electric field हमने देखा था कि विभव जो होता है वो किस पर डिपेंड करता है, यानी कि पोटेंशियल जो है वो डिपेंड करता है linear integral of E dot D L, इस पर डिपेंड करता है। तो अगर ई की वैल्यू यूनिफॉर्म कर दी जाए, एक समान कर दी जाए, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, जो सरफेस रखा होगा उसका जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा। तो अगर कोई यूनिफॉर्म electric field में कोई सरफेस रखा हुआ है तो वो एक इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी, ठीक है। तो प्लेन इक्विपोटेंशियल सरफेस, तीनों का विभव यहाँ पे एक समान। एंड स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस, तो स्फेरिकल इक्विपोटेंशियल सरफेस इस तरीके की हो गई। यहाँ पे सेंटर में charge रखा हुआ है, सेंटर में जब charge रखा होगा तो यहाँ से हर डायरेक्शन में क्या होगा, electric field होगा, तो इसका स्फेयर, पूरे स्फीयर पर जो पोटेंशियल की वैल्यू होगी वो क्या होगी, सेम होगी। तो फॉर एन आइसोलेटेड charge, किसी भी एक आइसोलेटेड charge के लिए सेंटर पर हमें charge लेना पड़ेगा जिसकी वजह से वो एक इक्विपोटेंशियल सरफेस बना पाए। प्रॉपर्टीज जो होती है इक्विपोटेंशियल सरफेसेस की वो क्या क्या होती हैं, तो पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, देखो समझो, No work is done in moving a test charge from one point to another on an equipotential surface. किसी भी इक्विपोटेंशियल सरफेस पर अगर हम एक charge को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाएँगे तो उसमें जो वर्क डन होगा वो जीरो होगा, क्योंकि पोटेंशियल का जो डिफरेंस है वो कितना है, जीरो है। अभी हमने जस्ट देखा था वर्क डन इज इक्वल होता है क्यू डेल वी के इक्वल। तो डेल वी अगर जीरो है, since del V is equal to zero for equipotential surface, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर ए एंड बी दो पॉइंट हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस पर और दोनों इक्वल हैं तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। Second, electric field is always perpendicular to the element dl of the equipotential surface. तो इक्विपोटेंशियल सरफेस में जो electric field है वो हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, लंबवत होगा डीएल एलिमेंट के, यानी कि उसकी अगर छोटी सी लेंथ कोई ले लें सरफेस में तो उसके ऑलवेज क्या होगा, electric field परपेंडिकुलर होगा। तो ये सेकंड प्रॉपर्टी है इक्विपोटेंशियल सरफेस की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्योंकि हमें पता है W is equal होता है line integral E dot D L, तो ये अगर जीरो के इक्वल हो गया तो यहाँ से हम लिखेंगे E dot D L cos theta is equal to zero. तो थीटा की वैल्यू जीरो किसमें होती है, कॉस में, 90 डिग्री पर, तो cos 90 is equal to zero हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे theta is equal to cos inverse cos 90, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, 90 डिग्री। तो ये हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा electric field किसके, लाइन एलिमेंट के या एक एलिमेंट डीएल के परपेंडिकुलर होगा इक्विपोटेंशियल सरफेस के लिए। तो थीटा की वैल्यू 90 डिग्री, राइट। तो E is not equal to zero and dl is not equal to zero, but theta is equal to zero. Next, equipotential surface indicate a region of strong or weak electric field. So electric field is defined as the negative potential uh, gradient. तो electric field को जो हम डिफाइन करते हैं तो एक नेगेटिव पोटेंशियल ग्रेडियंट से उसको डिफाइन कर सकते हैं। This means E is equal to minus dV over dr. तो minus dV over dr ये क्या है, एक पोटेंशियल ग्रेडियंट है। पोटेंशियल ग्रेडियंट, ग्रेडियंट का मीनिंग जो होता है इसको आप समझ लेना क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। पोटेंशियल ग्रेडियंट जब भी हमें निकालना होगा तो हम पोजीशन के रेस्पेक्ट में उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो differentiation with respect to the position is known as the gradient. तो जब वो पोटेंशियल डिफरेंस निकालेंगे तो पोजीशन के रेस्पेक्ट में हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो उसका जो नेगेटिव पार्ट होता है पोटेंशियल ग्रेडियंट का वो electric field के इक्वल होता है। तो यहाँ से आपको निकले मिलेगा d R is equal to minus d V over E. Since dV is a constant on equipotential surface, so dr is directly proportional to 1 upon E, or we can say dr is inversely proportional to E. तो अगर E strong होगा, dr will small, that is the separation of the equipotential surface will be smaller. तो अगर E की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी तो इक्विपोटेंशियल सरफेस के बीच का जो सेपरेशन होगा वो बहुत कम होगा, ठीक है। That is perpendicular equipotential surface are crowded and vice versa. तो अगर ये स्ट्रांग नहीं है, electric field स्ट्रांग नहीं है, बहुत वीक है, तो इसके बीच की डिस्टेंस ज़्यादा होगी। इसका मतलब जो इक्विपोटेंशियल सरफेस है वो क्राउडेड नहीं होकर रेयरर होगी। Two equipotential surfaces can not intersect. दो इक्विपोटेंशियल सरफेस जो होंगी वो कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। सेम जैसे हमने इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स पढ़ा था। तो इसके पीछे रीजन क्या है कि अगर दो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सरफेस आपस में इंटरसेक्ट करती हैं, इसका मतलब हो गया then at point of intersection there will be two values of electric potential that is which is not possible. तो उस इंटरसेक्शन पॉइंट पर दो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होंगे, दो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की डायरेक्शन हो जाएँगी या दो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल मौजूद होने चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है, जो कि संभव नहीं है। तो कुछ पॉइंट यहाँ पे नोट कर लीजिएगा जो कि रेफर करते हैं इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को। uh, जैसे electric potential is a scalar quantity whereas the potential gradient is a vector quantity. Note कर लेना, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, जबकि पोटेंशियल ग्रेडियंट जो है वो क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो dV over dr is a vector quantity, जबकि सिंगली वी की अगर हम बात करें तो वो क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। So the negative sign of potential gradient shows that the rate of change of potential with distance is always against the electric field intensity. हमेशा क्या होगा, अपोजिट होगा electric field इंटेंसिटी के। Okay, next electric potential energy. तो अब हम आ गए हैं आखिरकार एनर्जी पर। तो एनर्जी हम कैसे निकालते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की? तो जो हमने वर्क किया था, आपको याद होगा कि हम क्या कर रहे थे, एक वर्क कर रहे थे किसी टेस्ट, टेस्ट charge पर इनफाइनाइट से electric field के अंदर लाने पे, या फिर electric field को ही electric field के अंदर ही एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में हम किसी charge पर वर्क कर रहे थे इलेक्ट्रो ELECTROSTATIC force के अगेंस्ट। तो ये जो वर्क डन है वही क्या होती है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाती है। ठीक है, तो the work done in moving a charge Q from infinity to a point of field against the electrostatic force is called electrostatic potential energy. यानी कि W is equal to होता है QV and electrostatic potential energy of two charge system अगर हम निकालेंगे तो वो निकल के आएगा U is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon magnitude of R two vector minus R one vector. ये क्या है, पोजीशन वेक्टर्स है। तो पोजीशन वेक्टर्स अगर दो यहाँ पे गिवन है तो उनके डिफरेंस का मैग्नीट्यूड जब हम निकालेंगे तो वो हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो U is equal to हो गया one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two. तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, नोट कर लेना। इससे रिलेटेड काफी क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो देख लीजिए इस फॉर्मूले को, इसको डायग्राम को और इस फॉर्मूले को आप देख लीजिएगा, ये भी आपका काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो electrostatic potential energy of three charges system, तीन charge का अगर कोई सिस्टम है तो उसकी वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो कितनी होगी? तो हमारे पास देखो सिंगल ही charge की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है, डबल charge की वजह से भी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है, सिंगल charge की वजह से, डबल charge की वजह से और ट्रिपल charge भी है तो भी हमें आ, क्या निकालना आता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल निकालना आता है। अब एनर्जी की अगर हम बात कर रहे हैं तो एनर्जी डिपेंड करती है दोनों चार्जेस पे, ठीक है। तो U is equal to देखो तीन charge यहाँ पे रखे हुए हैं, ए पर, बी पर और सी पर। तो ए पर रखा हुआ है Q1, बी पर रखा हुआ है Q2 और सी पर रखा हुआ है Q3। इसकी पोजीशन जो है अलग अलग दे रखी है, ए की पोजीशन है R1 vector, बी की है R2 vector और सी की है R3 vector. तो अगर हम यहाँ पे एनर्जी निकालेंगे तो ये हो जाएगी one upon four pi epsilon naught Q one Q two और इसके बीच का जो पोटेंस डिफरेंस होगा, पोजीशन डिफरेंस, वो क्या होगा, R two minus R one, तो मैग्नीट्यूड ले लेंगे R two vector minus R one vector. Second Q Q one और क्यू थ्री के बीच में निकालेंगे तो हम इन दोनों के बीच का मैग्नीट्यूड लेंगे, पोजीशन वेक्टर के डिफरेंस का मैग्नीट्यूड, तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q three upon mod of R three minus R one vector. फिर उसके बाद अगर हम ये निकालेंगे सेकेंड थर्ड के लिए तो Q2 और Q3 के बीच का निकाल लेंगे, तो ये निकल के आ जाएगा one upon four pi epsilon naught Q two Q three upon mod of R three minus R two vector. तो फाइनली जो u की वैल्यू निकल के आएगी वो निकल के आएगी one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two plus Q one Q three upon R three one plus Q two Q three upon R three two, ठीक है। तो ये एनर्जी आप याद रखेंगे, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी अगर तीन charge रखे हुए हैं सिस्टम में, थ्री चार्जेस हैं, तो उनकी वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी। और अगर एन charge रखे हुए हैं तो इसी से आप निकाल सकते हैं, U is equal हो जाएगा one by two, one upon four pi epsilon naught summation I is equal to one to N summation of J is equal to one to I और जे दोनों इक्वल नहीं होंगे, वन टू एन हम यहाँ पे लेंगे तो, और ये हो जाएगा Q I Q J upon position vector R J minus R I vector, ठीक है, का मैग्नीट्यूड। तो ये फॉर्मूला आप नोट कर लीजिएगा फॉर अगर एन चार्जेस रखे हुए हैं तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी ये होगी, ठीक है। Next area vector, area vector क्या होता है, एरिया वेक्टर को हम समझते हैं। तो व्हाट इज एरिया, एरिया का मतलब होता है कि उस पर्टिकुलर सरफेस ने कितना क्षेत्र रीजन कवर कर रखा है, वो उसका एरिया होगा। अब एरिया अभी तक हमने पढ़ा था कि ये एक स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन ये वेक्टर कैसे हो गई? तो एरिया की एक पर्टिकुलर डायरेक्शन होती है जिस वजह से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं एरिया वेक्टर के रूप में। तो स्मॉल एरिया जो होगा सरफेस का वो रिप्रेजेंट होता है वेक्टर के रूप में, इसीलिए इसको बोलते हैं एरिया वेक्टर। तो डी एस जो है वो हमने एरिया वेक्टर कहा, और इसकी जो डायरेक्शन होती है वो होती है perpendicular to the surface always. क्या होती है?
perpendicular to the surface हमेशा, राइट। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स की अगर हम बात करें तो एरिया वेक्टर आपने समझ लिया। एरिया वेक्टर क्या होता है? अगर छोटा सा कोई एलिमेंट लें हम किसी एरिया का तो एक वेक्टर होगा जिसकी डायरेक्शन होती है परपेंडिकुलर टू द सरफेस। अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है? फ्लक्स हमने देखा कि electric field में अगर हम कोई सरफेस रख दे ले जाके तो उसमें से कुछ फील्ड लाइन गुजरेंगी, क्योंकि electric field हमने स्टार्टिंग में पहले सेकंड lecture में देखा था कि electric field होता क्या है। electric field वही होता है जिसमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो गुजरती हैं, यानी कि जब इलेक्ट्रिक टेस्ट charge को electric field के अंदर लाते हैं तो वो जब मूव करता है तो वो रिप्रेजेंट करता है electric field line of force को। तो electric field क्या होता है? ऐसा रीजन जो कि जहां पर कि दूसरा charge किसी फोर्स को एक्सपीरियंस कर रहा है, तो उनको रिप्रेजेंट करने के लिए हमने इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स ली। तो अगर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स में electric field में किसी सरफेस को रख दें तो उसमें से कुछ फील्ड लाइन गुजरती है, ठीक है। तो electric flux linked with any surface is defined as the total number of electric line of force that normally pass through the surface. तो नॉर्मली जितनी, यानी कि परपेंडिकुलर जितनी फील्ड लाइन उससे गुजर रही हैं, उसके नॉर्मल जितनी फील्ड लाइन गुजर रही हैं वो उसका इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा। तो अगर किसी सरफेस को electric field के अंदर रखा जाता है तो उस सरफेस से नॉर्मली जितनी फील्ड लाइन गुजरती हैं उस number number of field line को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, तो फाई इज इक्वल टू होता है ई डॉट डी एस या d phi is equal to होता है E dot D S, where D S is a area vector. तो ई और डी एस दोनों क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है, तो इनका स्केलर प्रोडक्ट हम यहाँ पे यूज करते हैं, तो ये हो जाएगा E D S cos theta. So total electric flux phi over the whole surface ds due to an electric field, field E, phi is equal to integration या सरफेस इंटीग्रेशन, S आ रहा है यहाँ पे, इसको क्या बोलते हैं? सरफेस इंटीग्रेशन। तो surface integration E dot ds which is equal to E S cos theta, या फिर हम लिख सकते हैं E vector dot S vector. तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, ध्यान रखिएगा। Electric flux is a scalar quantity but it is a property of vector field, ठीक है। ये वेक्टर फील्ड की प्रॉपर्टी है लेकिन ये एक स्केलर क्वांटिटी है। सो ऐसा यूनिट जो होती है वो इसकी होती है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलम, या फिर हम इसको ये भी ले सकते हैं जूल मीटर पर कुलम। तो दोनों ही ऐसा यूनिट इसकी, मतलब दोनों ही यूनिट्स इसकी करेक्ट हैं। तो आप न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलम भी लिख सकते हैं या फिर जूल मीटर पर कुलम भी इसकी यूनिट यूज कर सकते हैं, राइट।
नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। कुछ इसके स्पेशल केसेस हैं तो उसको हमें समझना है। जैसे अगर थीटा की वैल्यू जीरो से लेके 90 के बीच में है तो फाई की वैल्यू क्या होगी? पॉजिटिव होगी। अगर थीटा की वैल्यू समझ लेते हैं यहाँ पे, phi is equal to, phi is equal to E S cos theta. तो यहाँ पे जीरो से लेके 90 के बीच में कॉस थीटा क्या होता है? पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो इसीलिए क्या होगी? ये वैल्यू पॉजिटिव मिलेगी। अगर 90 पे अगर हम देखेंगे तो ये जीरो होगी क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है। अगर हम 90 से लेके 180 तक इसकी वैल्यू चेक करेंगे तो वो नेगेटिव मिलेगी क्योंकि 90 टू 180 तक कॉस की वैल्यू नेगेटिव मिलती है, ठीक है। तो it it depends on angle, angle पर डिपेंड करता है ये। अब बात करते हैं सॉलिड एंगल की। तो सॉलिड एंगल क्या होता है? हमने रेडियल एंगल पढ़े हैं, रेडियंस एंगल पढ़े हैं। अब रेडियंस एंगल हमने देखे हैं, प्लेन एंगल देखे हैं। अब सॉलिड एंगल क्या होता है? Solid angle is a three dimensional equivalent of the ordinary two dimensional plane angle. तो जहां पर हम प्लेन एंगल की बात करते थे वहां पे हम टू डी का यूज करते थे, टू डायमेंशन का यूज करते थे। अब अगर हम सॉलिड एंगल की बात करेंगे तो थ्री डी का यूज करेंगे। जैसे आपने सॉफ्टी देखी होगी, कोन देखी होगी, कोन देखा होगा, तो कोन के बीच में एक एंगल होता है, तो वो थ्री डी ज्योमेट्री से ही हम निकाल सकते हैं, तो वो एक सॉलिड एंगल है। तो सॉलिड एंगल की डेफिनेशन समझ में आ गई। सॉलिड एंगल क्या है? थ्री डी में अगर हम किसी एंगल को मेजर करते हैं तो वो सॉलिड एंगल होगा। जैसे स्फीयर के लिए हम एंगल मेजर करें या फिर एक क्यूब है हमारे पास, क्यूबाइड है, उसका एंगल मेजर करें फ्रॉम द सेंटर, तो वो सॉलिड एंगल मिलेगा हमें। ऐसा यूनिट सॉलिड एंगल की जो होती है वो होती है स्टेरेडियन। प्लेन एंगल की क्या होती है? रेडियन होती है। सॉलिड एंगल की होती है steradian. And solid angle subtended by area element ds at the centre O of the sphere of radius R. तो डी ओमेगा से रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पे, जनरली डी ओमेगा से रिप्रेजेंट कर देते हैं हम इसको, और ये होता है D S cos theta upon R square. तो फॉर्मूला याद रखेंगे सॉलिड एंगल के लिए, यही है इंपॉर्टेंट इसके लिए। तो D omega is equal to कितना होगा? D S cos theta upon R square, या फिर ओमेगा इज इक्वल हो जाएगा D S cos theta upon R square, या फिर फोर पाई। तो एक स्फीयर के लिए ये जो वैल्यू होती है वो फोर पाई के इक्वल होती है, फोर पाई स्टेरेडियन। क्लोज्ड अगर कोई लूप है तो जनरली उसके लिए जो वैल्यू होती है वो फोर पाई के इक्वल होती है। वैसे आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, इस फॉर्मूले में ही वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। अब अगर हम प्रूफ करें, सबसे पहले देखें गॉस थ्योरम। गॉस थ्योरम क्या होती है? गॉस ने, गॉस एक फिजिसिस्ट थे, उन्होंने भौतिक विज्ञानी, उन्होंने क्या करा, अपनी एक थ्योरी सामने लेके आए वो, जिसमें उन्होंने बताया कि electric field and D S यानी कि सरफेस एरिया का जो प्रोडक्ट होता है वो फाई के इक्वल होने के साथ साथ जो उसने टोटल charge कवर कर रखा है, किसी सरफेस ने जितना charge कवर कर रखा है उस charge का one upon epsilon naught times होता है फ्लक्स। ठीक है, तो इसकी, इनकी जो थ्योरी थी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी और इस थ्योरी की वजह से ही काफ़ी जो डेरिवेशन है वो हमारे चैप्टर में, वो हमारे टॉपिक में, वो हमारे सिलेबस में और ऐड हो गए और वो हमें पढ़ने भी है और वो डेरिवेशन इनकी हेल्प से बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर गॉस थ्योरम का स्टेटमेंट हम देखें तो the surface integral of electric field intensity over any closed hypothetical surface, hypothetical surface का मतलब होता है गाउसियन सरफेस या क्लोज्ड सरफेस जो कि थ्री डी में है, in free space is equal to one upon epsilon naught times the net charge enclosed within the surface. तो इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी क्लोज्ड सरफेस से गुजरने वाले फ्लक्स की जो वैल्यू होती है वो उस सरफेस के द्वारा घिरे कुल charge का वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट गुनी होती है। ठीक है, कुल charge की वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट गुनी होती है। तो phi is equal to one upon epsilon naught times of summation of Q I. Q summation जो शो कर रहा है वो नेट charge को शो कर रहा है, टोटल charge उसने कितना कवर कर रखा है वो हमें यहाँ पे देखना है, सिंगल charge की वजह से नहीं, टोटल charge कितना कवर किया है। ठीक है, तो ये हो गया गॉस थ्योरम। तो phi is equal to Q upon epsilon naught Q enclosed लिख देते हैं यहाँ पे अपॉन एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, एप्सिलॉन नॉट यहाँ पे परमिटिविटी आपको पता है eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb square per newton metre square इसकी यूनिट होती है, ये आपको याद होना चाहिए। प्रूफ अगर हम देखें गॉस थ्योरम का for symmetrically spherically symmetric surface, तो अगर कोई स्फेरिकली सिमेट्रिक सरफेस है उसके लिए अगर हम प्रूफ करना चाहें गॉस थ्योरम को इजीली प्रूफ कर सकते हैं। तो हमें पता है कि फाई इज इक्वल टू कितना होता है, ई डॉट डी एस होता है। तो ई की वैल्यू हम यहाँ पे लगा देंगे, ई इज इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square and D S यहाँ पे हमने यूज कर लिया। डी एस क्या है यहाँ पे सरफेस एरिया है। तो हमें पता है स्फीयर का जो एरिया होता है वो कितना होता है, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यही होता है ना। तो हम यहाँ पे यही यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आर डॉट एन वेक्टर कितना हो गया, वन के इक्वल हो गया। तो यहाँ पे डी फाइव इज इक्वल हो गया one upon four pi epsilon naught D Q D S upon R square. तो हम अगर इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो डी एस इज इक्वल हो जाएगा एस यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर. तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, यानी कि बचा फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो बचा हमारे पास क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो this is the Gauss theorem और ये इक्वल हो गई फाई ई के, यानी कि फ्लक्स के, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के इक्वल हो गई। अब बात करते हैं proof of Gauss theorem for a closed surface of any shape. किसी भी शेप के लिए अगर हमें गॉस थ्योरम को प्रूफ करना है तो वो हम कैसे प्रूफ करेंगे, बहुत ही ईजी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। तो ये हमारे पास क्या है, एक कोई भी इरेगुलर सरफेस है, ठीक है।
इरेगुलर सरफेस का मतलब हो गया कि इसके बारे में हमें नहीं पता कि इसकी शेप क्या है, इसका साइज क्या है, ये हमें नहीं पता। तो हमने क्या करा, इस पर कोई भी एक charge ले लिया इसके अंदर प्लस क्यू, और इसके जो सरफेस है यहाँ से हमने एक एंगल सबस्टेंड करवा दिया इस पर, जो कि होगा सॉलिड एंगल। कौन सा एंगल होगा? सॉलिड एंगल होगा। तो सॉलिड एंगल को हमने रिप्रेजेंट किससे करना है? डी ओमेगा से रिप्रेजेंट करना है। तो हमने यहाँ पे एक सॉलिड एंगल ले लिया। ये पता है कि ये जो सरफेस है इसकी जो डायरेक्शन होगी वो परपेंडिकुलर आउटवर्ड होगी, तो ये हो गई परपेंडिकुलर आउटवर्ड डीएस की डायरेक्शन। ये electric field है, electric field positive to negative होता है, तो इनके बीच में कुछ एंगल बन रहा है थीटा, ठीक है। तो फाई इज इक्वल टू होता है ई डॉट डी एस, इसको हमने रिप्रेजेंट किया one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap into D S N cap. तो क्यू आर डॉट एन की वैल्यू तो वन हो गई, तो यहाँ पे मतलब, अ, one into one cos theta, क्योंकि यहाँ पे सेम डायरेक्शन में नहीं है इसीलिए एंगल जीरो नहीं लेंगे, तो यहाँ पे थीटा ले लिया हमने। तो यहाँ पे हो जाएगा, अ, D phi is equal to Q upon four pi epsilon naught D S cos theta upon R square, ठीक है। अब क्लोज्ड सरफेस के लिए D S cos theta upon R square की वैल्यू हमने पहले कैसे कितनी प्रूव की थी, फोर पाई। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली फोर पाई अप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा phi is equal to one upon four pi epsilon naught integration closed integration of d omega which is equal to four pi, four pi से फोर पाई कैंसिल हो गया एंड अगेन हमें मिल गया Q upon epsilon naught which is a Gauss theorem statement. Okay, तो ये हमारा गॉस थ्योरम यहाँ पे भी प्रूफ हो गया। किसी भी क्लोज्ड सरफेस के लिए अगर हमें प्रूफ करनी है गॉस थ्योरम तो इजीली हम इसी मेथड से प्रूफ कर सकते हैं, चाहे वो कैसी भी हो। अब हमने इरेगुलर सरफेस ली है, आप रेगुलर सरफेस ले सकते हैं, आप सिमेट्रिक ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सिमेट्रिक नहीं लिए, यहाँ पे इरेगुलर यानी कि अनसिमेट्रिक, अ, सरफेस हमने यूज की है, ठीक है। Next, deduction of Coulomb's law from Gauss theorem. Gauss theorem की हेल्प से कूलम्स लॉ को कैसे प्रूव करेंगे, बहुत ही ईजी है। तो, अ, गॉस थ्योरम हमें पता है, गॉस से हमें पता है कि ई डॉट डी एस यानी कि फाई इज इक्वल टू होता है closed integral E dot D S and which is equal to Q upon epsilon naught. अब सिंस ये दोनों क्या है, सेम डायरेक्शन में है, यहाँ पे हमने एक सरफेस ले लिया, मतलब एक गोला ले लिया, स्फीयर, सेंटर में रखा हुआ है charge, ये दोनों सेम डायरेक्शन में होंगे, surface area and, uh, electric field, तो इनके बीच का एंगल कितना हो गया, जीरो। तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, यानी कि cos zero is equal to one. तो ये हो जाएगा अपने पास E dot S is equal to Q upon epsilon naught, और एस इज इक्वल टू हो गया यहाँ पे गोले के लिए या स्फीयर के लिए फोर पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे अपने को मिल जाएगा E is equal to Q upon four pi epsilon naught R square. यही ई की वैल्यू अगर हम F is equal to Q E यहाँ पे अप्लाई कर दें तो मिलेगा हमें क्यू नॉट ई लिख दें तो Q naught and Q upon four pi epsilon naught R square. तो ये एफ की वैल्यू आ गई। यही क्या है, कूलम्ब लॉ है, कूलम्स लॉ है। तो ये कूलम्स लॉ यहाँ से इजीली प्रूफ हो गया, कुछ आपको करने की जरूरत नहीं पड़ी, कुछ आपको ज्यादा माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं पड़ी, आसानी से आपने कूलम्स लॉ यहाँ पे प्रूफ कर लिया, ठीक है, बहुत ईजी है।
राइट। तो जब भी आता है, दो नंबर का क्वेश्चन आता है ये बोर्ड में, तो deduction of Coulomb's law from Gauss theorem आपको प्रूव करना हो तो आप ऐसे ही यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसके बाद आती है एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं गॉस थ्योरम की। तो गॉस थ्योरम की बहुत सारी एप्लीकेशंस है। एक हमें लीनियर, अ, वायर गिवन है जिसकी वजह से हमें electric field फाइंड करना है उससे कुछ डिस्टेंस पर, तो हम कैसे फाइंड करेंगे। सरफेस एक, अ, स्फेरिकल शेल है, उससे में उसके सेंटर पर या उसके बाहर electric field फाइंड करना है, कैसे फाइंड करेंगे। तो ये बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिसको हमें कवर करना है इसमें। तो देखते हैं हम किस तरीके से गॉस थ्योरम की एप्लीकेशंस को हम, अ, फाइंड करते हैं, सॉल्व करते हैं, ठीक है। So the first application of Gauss theorem is, uh, electric field intensity due to an elect-, uh, infinitely long straight charged wire. तो हमें क्या करना है, electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है एक infinitely long straight charged wire की वजह से। तो वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक infinitely long wire, long wire ले लिया। देख लो यहाँ पे इसकी प्लस इनफाइनाइट तक लेंथ इधर है और माइनस इनफाइनाइट तक लेंथ इधर है, तो यानी कि बहुत लंबी दूरी तक ये फैला हुआ है, अनंत तक ये फैला हुआ है, ये हम मान लेंगे, और इस पर पॉजिटिव charge है, ठीक है। तो इसकी वजह से अगर मुझे किसी पॉइंट पर electric field फाइंड करना है तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, कौन सी टेक्निक यूज करेंगे, कौन सा मेथड यूज करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक गाउसियन सरफेस लेना पड़ेगा। जो यहाँ पे दिख रहा है ये ग्रीन कलर का, ये एक गाउसियन सरफेस है। कौन सा सरफेस है, गाउसियन सरफेस। तो गाउसियन सरफेस आप लिख सकते हैं डेफिनेशन इसकी। तो ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, Gaussian surface is a closed surface around a charge distribution such that a electric field intensity has a singly fixed value at every point on the surface. तो इस, ये इसकी डेफिनेशन है, आप नोट कर लीजिएगा। Gaussian surface is a closed surface around a charged distribution. तो गाउसियन सरफेस किसी भी एक charge डिस्ट्रीब्यूशन के अराउंड एक क्लोज सरफेस होती है, अ, जिसमें electric field इंटेंसिटी जो होती है सिंगली फिक्स्ड होती है हर एक पॉइंट पर, सरफेस के हर एक पॉइंट पर जो electric field इंटेंसिटी होती है वो क्लोजली क्या होती है, फिक्स होती है। ओके, तो ये आप नोट कर लेंगे डेफिनेशन। आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया होगा, नोट कर लीजिएगा। ओके, आते हैं अपने डेरिवेशन पर। तो from Gauss law we know that phi is equal to कितना होता है, Q upon epsilon naught, and which is equal to closed surface, uh, surface integral या closed integral E dot D S, इसके इक्वल होता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस सरफेस पर देखिए, इस जो हमने सिलेंड्रिकल सरफेस एज्यूम की है, गाउसियन सरफेस ली है, सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस आपको यहाँ पे लेनी पड़ेगी। तो इसके थ्री जो फेसेस है उन फेसेस पर देखते हैं कि सरफेस एरिया किधर होगा। तो फर्स्ट यहाँ पे ए लिया, ए की जो, ए का जो सरफेस एरिया है वो इस तरफ है, और electric field की डायरेक्शन किस तरफ होगी, इस तरफ होगी, यानी कि सरफेस एरिया इस तरफ है और electric field नीचे की ओर है, ठीक है। सरफेस एरिया इस तरफ, electric field नीचे की ओर, मतलब दोनों के बीच का एंगल कितना है, 90 डिग्री है।
ऐसे ही यहाँ पर देखिए इस वाले सरफेस पर भी जो सरफेस एरिया है वो इधर की तरफ है, इस तरफ, और electric field नीचे की तरफ है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना 90 डिग्री है। तब हम क्या करेंगे, ये जो इसका एक पूरा कर्व्ड सरफेस है, जैसे ये है तो इसका कर्व्ड सरफेस एक ही है, बाकी ये जो अपर एंड बॉटम सरफेस है ये अलग अलग है। तो अपर एंड बॉटम सरफेस इसकी अलग अलग है, लेकिन इसका क्लोज्ड सरफेस जो ये क्रॉस सेक्शनल जिसको कर्व्ड सरफेस बोलेंगे, सॉरी क्लोज्ड कर्व्ड सरफेस इसका क्या है, एक है, सिंगल है। कहीं पे भी हम क्या ले लेंगे, ये पॉइंट सी लिया, सरफेस सी, इससे जो डायरेक्शन है electric field की वो इधर है, और इसके जो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन है वो भी इस तरफ है, तो यानी कि दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री, ओ sorry zero degree, theta is equal to zero. तो अब यहाँ पे हमने तीनों के वजह से जो फ्लक्स है वो यहाँ पे नोट कर लिया। तो फाई टोटल जो होगा flux phi, phi net is equal to कितना होगा, surface integral E dot D S is equal to surface integral D to A, A D S cos 90 plus B integral B E D S cos 90 plus closed integral C at C E D S cos zero. Cos zero की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा ई इंटीग्रेशन डी एस। और ये क्या हमने लिया है, ये जो सरफेस हमने ली है ये आपको दिख रही होगी कि हमने सिलेंड्रिकल सरफेस लिया है। तो सिलेंड्रिकल सरफेस के लिए हम जो यूज करेंगे वो यहाँ पे देख लेना, ये जो लिखा हुआ है ना two pi R L, two pi R L जो है वो यहाँ पे क्या है, इसके एरिया को शो कर रहा है। तो टू पाई आर एल या टू पाई आर एच लेते हैं, तो एल हमने यहाँ पे लेंथ ली है इसकी, टू पाई आर एल क्या है, इसका एरिया है। तो यहाँ पे हमने जो लिखा है ये है इसका two pi R L area, तो ये हो जाएगा phi is equal to E into two pi R L, तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम इसको कंपेयर कराएंगे किससे, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट से, तो हमें कितना मिलेगा, देखो ये जो मिला हुआ है यहाँ पे, ये जो वैल्यू थी ये क्या थी, E into two pi R L. अब E into two pi R L किसके इक्वल है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के इक्वल है। So we can write, can we write, यहाँ पे आप देखिएगा Q, Q upon epsilon naught है, तो क्यू जो होता है वो किसके इक्वल होता है, लैम्डा इंटू एल। लैम्डा मैंने आपको बताया था फर्स्ट lecture में, आपको याद होगा लीनियर charge डेंसिटी जो कि होता है क्यू अपॉन एल के इक्वल, तो क्यू अपॉन एल के इक्वल होता है तो लैम्डा एल हो गया क्यू के इक्वल। तो हमने यहाँ पे क्यू की जगह लैम्डा एल वैल्यू पुट कर दी, तो lambda L upon epsilon naught हो गया ये। इसको कंपेयर करेंगे E into two pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught, तो यहाँ पे ई की वैल्यू निकल के आएगी one upon two pi epsilon naught lambda upon R. अगर हम टू से ऊपर मल्टीप्लाई और टू से नीचे मल्टीप्लाई कर दें, यानी कि डिनोमिनेटर और नोमिनेटर दोनों में, न्यूमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई करें, तो क्या हो जाएगा, E is equal to one upon four pi epsilon naught two epsilon, two lambda upon R. ये जो वैल्यू मिल रही है आपको, ये electric field की वैल्यू है, वैल्यू है किसी एक अनंत लंबाई के एक चालक तार की वजह से, यानी कि इनफाइनाइट लेंथ के एक कंडक्टर वायर की वजह से। तो वेक्टर फॉर्म में अगर हम इसको रिप्रेजेंट करें तो ई वेक्टर इज इक्वल हो जाएगा one upon four pi epsilon naught two lambda upon R and R cap. So the direction of the electric field intensity is radially outward from the posi-, uh, positive line charge. From, uh, for negative line charge, negative line charge के लिए अगर हम देखेंगे तो it will be radially inward.
पॉजिटिव लाइन charge के लिए देखेंगे तो ये रेडियली आउटवर्ड होगा और नेगेटिव लाइन charge के लिए देखेंगे तो वो नेगेटिवली इनवर्ड होगा, radially inward. Okay, so note कर लीजिएगा ये पॉइंट कि electric field intensity is independent of the size of the Gaussian surface. Gaussian surface का साइज आप कुछ भी ले लीजिए, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लेंथ नहीं आ रही है, ठीक है। So, uh, the, uh, it depends only on the distance of the point of consideration, that is the Gaussian surface should contain the point of consideration. तो Gaussian surface उस पॉइंट को लेकर चलनी चाहिए या उस पॉइंट से होकर जानी चाहिए जिस पॉइंट पर हमें electric field फाइंड करना है। ओके, नेक्स्ट जो इसकी एप्लीकेशन है वो है electric field intensity due to infinitely long thin plane sheet of charge. एक प्लेन शीट हमने ले ली जो कि चार्ज्ड प्लेन शीट है, उसकी वजह से अगर हमें electric field फाइंड करना है किसी सरफेस पर तो हम देखेंगे कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ये एक शीट ली है, ये जो आपको स्काई ब्लू कलर की दिख रही है, इस पे पॉजिटिव charge है, तो ये क्या है, चार्ज्ड शीट है जिस पर पॉजिटिव charge हमने लिया है। तो इसके, इससे कुछ दूरी पर अगर हमें किसी पॉइंट पर electric field फाइंड करना है तो वहां पे हमें एक गाउसियन सरफेस लेना पड़ेगा। तो हम अगेन कौन सा गाउसियन सरफेस लेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये बना हुआ है सिलेंड्रिकल। तो हमने सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस लिया है। सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस लेने का फायदा ये है कि वहां पे हम उसके दोनों एंड पर भी देख सकते हैं एरिया क्या है और उसके कर्व्ड सरफेस पर भी एरिया देख सकते हैं, तो ये एक फायदा है, ठीक है। तो हमने एक सिलेंड्रिकल गाउसियन सरफेस ले ली। गाउस लॉ से हमें पता है फाई इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon epsilon naught and which is equal to surface integral E dot D S. अब इसमें भी हम क्या करेंगे, देखो electric field हमें देखना है तो electric field की डायरेक्शन इधर की तरफ अगर लेफ्ट राइट साइड में देखेंगे तो इधर होगी, लेफ्ट साइड में देखेंगे तो इधर होगी। तो ये है बेसिकली, अगर आपको समझना है तो कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हो कि ये हमारे पास एक सरफेस है, इस पर पूरे पर charge है, ठीक है, इस पर पूरे पर क्या है, charge है। तो यहां से अगर इसकी सरफेस देखेंगे इस तरफ ये पॉजिटिव है, इस तरफ भी पॉजिटिव charge है, तो यहां से पॉजिटिव से इधर की तरफ electric field होगा, पॉजिटिव से इधर की तरफ भी electric field होगा, इधर की तरफ electric field होगा और इधर की तरफ भी electric field होगा। इधर वाले की वजह से इधर डायरेक्शन होगी electric field की, इधर वाली सरफेस की वजह से इधर डायरेक्शन होगी electric field की। ओके, तो उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो दोनों तरफ इसकी electric field की डायरेक्शन है। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये जो सरफेस हमने ली है ए, तो इसमें क्या है कि ई और डी एस दोनों सेम डायरेक्शन में, theta is equal to zero. यहाँ पे ये जो सरफेस ली है दोनों सेम डायरेक्शन में, theta is equal to zero. ये कर्व्ड सरफेस ली है, यहाँ पे थीटा इज इक्वल टू 90। तीनों को ऐड करेंगे जैसे हमने पहले किया था, तो यहाँ पे इन दोनों की वजह से तो electric field, अ, अ, गाउस, अ, फ्लक्स मिलेगा, बट इसकी वजह से कोई भी फ्लक्स मिलेगा, यानी कि ये जीरो हो गया। तो यहाँ पे कितना मिलेगा, ये मिला टू ई इंटीग्रेशन डी एस, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे ये दिख रही होगी वैल्यू यहाँ पे आपको, ये क्या लिखा हुआ है, two E into D S, यानी कि पाई आर स्क्वायर। हमने डी एस जो है वो क्या ले लिया, पाई आर स्क्वायर ले लिया। पाई आर स्क्वायर क्यों लिया होगा, इसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा ना, दोनों सिरे वाला जो एंड पॉइंट होंगे वो क्या होंगे, सर्कुलर होंगे, तो वो कितने हो जाएंगे, पाई आर स्क्वायर के इक्वल हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा यहाँ पे pi r square, two E into pi r square. तो हम इसको ले सकते हैं क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि इस क्यू यहाँ, यहाँ पे क्या है, सिग्मा ए, ठीक है, के इक्वल होगा, क्योंकि इसका सरफेस है शीट का, तो हम यहाँ पे सरफेस charge डिस्ट्रीब्यूशन लेंगे। तो ये हो जाएगा, सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं सरफेस charge डिस्ट्रीब्यूशन को या सरफेस charge डेंसिटी को, तो ये हो जाएगा sigma is equal to Q upon A, यानी कि Q is equal to sigma A. तो ये ए इज इक्वल टू हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, तो sigma into pi r square. तो ये हो गया Q upon epsilon naught is equal to sigma upon sigma into pi r square upon epsilon naught. ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब two E into pi r square is equal to कितना हो गया, sigma pi r square upon epsilon naught, या फिर ई इज इक्वल टू हो गया sigma upon two epsilon naught. तो वेक्टर फॉर्म में अगर लिखेंगे तो ई वेक्टर इज इक्वल टू हो गया sigma upon two epsilon naught into i cap. Okay, तो ये इंपॉर्टेंट है, सिंगल शीट अगर है तो उसकी वजह से जो electric field होगा वो इतना होगा। तो the direction of electric field intensity is normal to the plane and away from the positive charge distribution. Positive charge से दूर की ओर होगा और नॉर्मल टू द प्लेन होगा। And for negative charge distribution it will be towards the plane, ये जो होगा वो टुवर्ड्स द प्लेन होगा। नोट कर लेंगे, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Electric point, electric field intensity is independent of the size of the Gaussian surface constructed. जो भी हमने गाउसियन सरफेस लिया है इस सिलेंड्रिकल, उसके साइज पर ये डिपेंड नहीं करेगा। And neither depends on the distance of the point considered, consideration nor the radius of the cylindrical surface. ठीक है, ना तो इसकी रेडियस पर ना ही इसके डिस्टेंस पर। ठीक है, so if the point, plane sheet is thick, अगर प्लेन शीट थिक है then the charge distribution will be available on the both side, so the charge enclosed within the Gaussian surface will be twice as before. So therefore the field will be twice. तो field कितना हो जाएगा, E is equal to sigma upon epsilon naught. Got it? तो अगर ये थिक शीट है, इसकी थिकनेस है कुछ, तो दोनों सरफेस पर इसके आ, क्या होगा, charge होगा, सेम charge होगा, जिसकी वजह से अगर हम निकालेंगे तो electric field ट्वाइस हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो E is equal हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो this is also important point for you, note कर लेना। नाउ ये हम देखते हैं electric field intensity due to two parallel infinitely long thin plane sheet of charge. तो हमारे पास दो इनफाइनाइटली लॉन्ग शीट है, ठीक है, और इसकी वजह से हमें electric field फाइंड करना है, दोनों पर सेम charge हमने ले लिया है। सिग्मा वन एंड सिग्मा टू इसकी charge डेंसिटीज है। तो अब क्या होगा, electric field इंटेंसिटी आपको डायरेक्शन ध्यान रखनी है, पहले मेन क्या है, डायरेक्शन है। इसकी वजह से बाहर की तरफ रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन होगी ये, इसकी वजह से ये वन पहली शीट ली है हमने, दिस इज सिग्मा वन, तो इसकी वजह से electric field की डायरेक्शन ही होगी, दिस इज सिग्मा टू, तो इसकी वजह से electric field की डायरेक्शन इधर होगी, ठीक है। अब इसकी वजह से अगर हम पहली प्लेट की वजह से electric field देखेंगे तो सेम डायरेक्शन में हो गई, पहली और दूसरी प्लेट की वजह से सेम डायरेक्शन होगी आउटवर्ड, बाहर की तरफ आउटसाइड अगर हम देखेंगे तो electric field सेम डायरेक्शन में ही आ रहा है दोनों प्लेट्स की वजह से। अगर अंदर की तरफ देखेंगे तो electric field जो है वो electric field पहली प्लेट की वजह से इधर होगा, दूसरी प्लेट की वजह से इधर होगा, तो अपोजिट डायरेक्शन में है। तो इसको हम समझते हैं कुछ इस तरीके से, अगर हमें आउटवर्ड डायरेक्शन में निकालना है तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो E is equal to हो जाएगा E one plus E two. अगर आउटवर्ड डायरेक्शन आउटसाइड निकालेंगे इन प्लेट्स के आउटसाइड तो ये हो जाएगा E is equal to E one plus E two, यानी कि sigma one plus sigma two upon two epsilon naught. और अगर अंदर की तरफ निकालेंगे तो ये हो जाएगा E one minus E two, तो इसको हम माइनस करेंगे sigma one minus sigma two. और अगर हम, अ, फिर से अगेन बाहर की तरफ निकालेंगे तो फिर से ऐड करेंगे, तो बाहर की तरफ सेम होगा electric field E is equal to sigma one plus sigma two upon two epsilon naught. अगर ये दोनों इक्वल हैं तो डी हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अगर इक्वल नहीं है तो हमें अलग-अलग ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे इक्वल होंगे तो डायरेक्टली ऐड होके फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। नाउ, uh, केस हम यहाँ पे देख लेते हैं। केस वाइज अगर हम इसको स्टडी करेंगे, पहला केस तो हमने लिया था कि अगर सिग्मा की वैल्यू, सिग्मा वन की वैल्यू सिग्मा टू से ज़्यादा है। सेकेंड केस में हमने ले लिया कि सिग्मा वन प्लस में है और सिग्मा टू माइनस में है। तो इसमें क्या होगा कि प्लेट ये वाली माइनस में है, ये वाली, और ये वाली प्लेट क्या होगी, प्लस में होगी। तो आउटसाइड अगर देखेंगे तो ये अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा अपने को electric field. तो electric field अगर अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा तो माइनस हो जाएंगे। ये इनसाइड देखेंगे तो सेम डायरेक्शन में होगा तो प्लस हो जाएंगे। ऐसी आउटसाइड देखेंगे तो अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए माइनस। तो बाहर की तरफ जो electric field होगा वो होगा E one minus E two दोनों में ही, और अंदर की तरफ जो electric field होगा वो होगा E one plus E two. तो उसका जस्ट अपोजिट केस लगा देंगे, E one plus E two sigma one plus sigma two upon two epsilon naught inside या between the plates, and outside अगर देखेंगे तो वो हो जाएगा sigma one minus sigma two upon two epsilon naught, ठीक है। ये केस टू हो गया। सेकेंड, अ, थर्ड केस अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो electric field है वो सेम है, मतलब अब यहाँ पे हमने सिग्मा वन और सिग्मा टू नहीं लिया, हमने दोनों इक्वल ले लिए। तो दोनों इक्वल और अपोजिट है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, देखो अंदर की तरफ जो electric field हो जाएगा वो क्या ऐड हो रहा था E one plus E two, तो इसका मतलब सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट मिल जाएगा हमें electric field. बाहर की तरफ दोनों इक्वल हो गए तो ये माइनस कर रहे थे ई वन और E two both are equal, this means E is equal to कितना हो जाएगा जीरो, एंड आउटसाइड यहाँ पे भी क्या हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है। उसके बाद electric field intensity due to uniform charge this spherical shell, कोई एक स्फेरिकल शेल है, इसकी वजह से अगर हमें electric field फाइंड करना है, electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो हम तीन केस अराइज करेंगे, इस सेल के अंदर, इस सेल पर और इसके बाहर। तो पहला हो गया at a point P outside the shell. अगर शेल के बाहर कोई एक पॉइंट है जिस पर हमें electric field फाइंड करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक गाउसियन सरफेस लेनी पड़ेगी, क्योंकि हमने स्फेरिकल शेल लिया है तो गाउसियन सरफेस भी कैसी होगी, स्फेरिकल होगी। तो गाउसियन सरफेस जो है वो स्फेरिकल है, ठीक है। तो electric field due to uniformly charged thin spherical sheet at a point outside the shell is such as if the whole charge were constructed, uh, concentrated at the center of the shell. तो हम इस तरीके से अज्यूम करके चलेंगे कि इसका पूरा का पूरा जो charge है वो इसके सेंटर पर फिक्स है। तो P पॉइंट पर आउटसाइड हमें निकालना है अगर electric field, तो हम क्या करेंगे, गॉस सरफेस, गॉस थ्योरम का यूज करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट ले लिया P, जिससे रेडियस है इसकी कैपिटल आर और, और सॉरी इसकी रेडियस है अंदर वाले शेल की कैपिटल आर और बाहर वाले की जो रेडियस है वो है स्मॉल आर। तो यहाँ पे जो है वो केस क्या है, capital R small R is greater than capital R. तो phi flux is equal to हो जाएगा Q upon epsilon naught and, uh, ये इक्वल होता है surface integral E dot D S के। Since E and D S are the same direction, are in the same direction, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो theta is equal to zero. इसका मतलब हो गया हम लिख सकते हैं E dot D S is equal to phi, तो हमें मिल जाएगा E S is equal to Q upon epsilon naught. S की वैल्यू लगाएँगे फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि इसका जो एरिया है बाहर वाली सरफेस का, इसकी रेडियस है स्मॉल आर, इसीलिए हो जाएगा four pi small R square is equal to Q upon epsilon naught. तो यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे ई की, which is equal to Q upon four pi epsilon naught R square. तो ये electric field मिल गया। अगर हमें पता है कि क्यू इज इक्वल टू होता है सिग्मा इंटू ए, तो ए लगाएँगे यहाँ पे फोर पाई और कैपिटल आर स्क्वायर। तो ये जो हमने कैपिटल आर यूज किया वो इसलिए यूज किया है क्योंकि charge जो डिस्ट्रीब्यूट है वो अंदर वाली सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट है, बाहर वाली सरफेस पर तो डिस्ट्रीब्यूट नहीं है। तो हम क्यू की जब वैल्यू निकालेंगे तो वो sigma into four pi capital R square लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा sigma is equal to capital R square. So ये हो जाएगा E is equal to sigma R square upon epsilon naught R square. So ये वैल्यू मिल जाएगी हमें E is equal to sigma R square, sigma upon epsilon naught R square upon capital, uh, small R square, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sigma upon epsilon naught R upon small R का होल स्क्वायर। तो ये electric field निकल के आएगा आउटसाइड द, uh, हॉलो स्फीयर, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट या सेकंड केस हम इसका अराइज करेंगे कि हमें अगर पॉइंट ए जो कि सेल पर ही है, अगर हमें इस पर electric field फाइंड करना है तो वही गॉस सरफेस, गॉस, uh, थ्योरम से हमें पता है कि closed surface integral is equal to E dot D S is equal to Q upon epsilon naught. तो हम यहाँ पे यूज कर देंगे इसको और ये हो जाएगा E into four pi R square is equal to Q upon epsilon naught and E is equal to हो जाएगा Q upon four pi epsilon naught into capital R square. Capital R square इसीलिए क्योंकि यहाँ पे अब हम सरफेस पर ही निकाल रहे हैं और इसकी रेडियस है कैपिटल आर। तो ये हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, क्योंकि sigma into sigma is equal to कितना हो गया, Q upon four pi epsilon naught R square, four Q upon four pi R square. So this is equal to sigma Q upon four pi और आर स्क्वायर, ये पूरी वैल्यू सिग्मा के इक्वल हो गई, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट बचा। तो electric field due to uniformly charged thin spherical shell at a point on the sphere, uh, surface of the shell is maximum. तो इस केस में क्या होता है, वो मैक्सिमम होता है electric field. नेक्स्ट लास्ट जो केस uh, है इसका, और इसके बाद हम एंड करेंगे lecture को, तो वो हमें निकालना है इनसाइड द शेल। शेल के अंदर electric field अगर हमें फाइंड करना है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगेन गॉस थ्योरम का यूज करेंगे, closed integral E dot D S is equal to Q upon epsilon naught. Since E dot D S are the same direction, तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। उसके बाद फिर से हमने phi is equal to E dot D S is equal to Q upon epsilon naught लिखा, एंड ये हो जाएगा ई इंटू आर डैश, हमने रेडियस ली है four pi R dash square is equal to Q upon epsilon naught, या फिर क्यू की वैल्यू देखो यहाँ पे जीरो है, क्योंकि इसने कोई भी charge को कवर नहीं कर रखा है। अगर हम देखें तो charge पूरा का पूरा सरफेस पर है, अंदर तो कोई charge है नहीं। तो हम ये जब गॉस थ्योरम यूज करते हैं तो हम लेते हैं एनक्लोज्ड charge. क्या लेते हैं, एनक्लोज्ड charge कितना है, तो एनक्लोज्ड charge यहाँ पर कितना है, शून्य है, यानी कि जीरो है। तो जब एनक्लोज्ड charge यहाँ पर जीरो हो जाएगा तो पूरा का पूरा जो electric field है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो since Q is equal to zero inside the Gaussian surface, so E is equal to zero, so this property E is equal to zero inside the cavity is used for electrostatic shielding. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग के लिए ये जो प्रॉपर्टी है वो यूज होती है। और ये जो ग्राफ आप देख पा रहे हैं, ये ग्राफ बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। ये ग्राफ आप बना सकते हैं, electric field and radius R के बीच का ये ग्राफ है। तो ये पहले आप देख पा रहे होंगे, पहले क्या है, ये आर तक electric field ई रहा और उसके बाद ये घटते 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 और एक लास्ट में ये कंटिन्यूअस हो गया, ठीक है। लास्ट में ये क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस हो जाएगा, ओके, फिक्स हो जाएगा। तो ये इसका ग्राफ है, इसको नोट कर लीजिएगा। और इसी तरीके से हमने इसके तो थ्री और फोर एप्लीकेशंस देखे हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिएगा अपने। पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा behaviour of conductors in electrostatic field. तो जो भी चालक हैं उनका बिहेवियर, उनका व्यवहार ELECTROSTATIC force में कैसा होता है, ये हमें सबसे पहले देखना है। उसके बाद एक इलेक्ट्रिकल capacitance क्या होता है उसकी डेफिनेशन हम समझेंगे एंड उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, प्रिंसिपल ऑफ capacitance. उसके बाद capacitance of parallel plate capacitor, कोई भी पैरेलल प्लेट capacitor है उसका capacitance कितना होता है। फिर अगर हम उसको सीरीज या फिर पैरेलल में देखें तो इक्विवेलेंट capacitance कितना निकल के आएगा।
एनर्जी कितनी स्टोर कर पाएगा capacitor, ये भी हमें समझना है, उसकी एनर्जी डेंसिटी क्या होगी। उसके बाद एनर्जी सीरीज कॉम्बिनेशन में या फिर पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम अगर capacitor को रख रहे हैं तो कितनी एनर्जी का स्टोर हो सकता है, लॉस कितनी हो सकती है capacitor में एनर्जी, और कितनी हम शेयर करते हैं जब दो capacitor के बीच में एनर्जी शेयर की जाती है तो उसमें एनर्जी का लॉस कितना हो होता है, तो ये भी हम इस डेरिवेशन की हेल्प से इस टॉपिक में, इस lecture में समझेंगे। फिर non polar and non polar and non polar molecules क्या होते हैं, उसी के साथ में इसी से एक रिलेटेड टॉपिक है जो कि है पोलराइजेशन ऑफ डाइइलेक्ट्रिक। तो ये नॉन पोलर एंड पोलर जो मॉलिक्यूल्स है वो हमें किस लिए पढ़ने हैं, तो वो हमें इसीलिए पढ़ने हैं क्योंकि हमें पोलराइजेशन को समझना है और पोलराइजेशन की हेल्प से डाइइलेक्ट्रिक जो होता है किसी मीडियम का उसको समझना है। तो ये एक दूसरे से लिंक है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप पहले तीनों lecture देख लीजिए ताकि आपको ये समझ में आ जाए। Polarising vectors and dielectric strength क्या होती है ये हम समझेंगे उसके बाद। फिर parallel plate capacitor with dielectric slab and then one D graph generator. One D graph generator अब जो है एनसीईआरटी में हट गया है, सिलेबस से हट गया है फिलहाल, फिर भी हम इसको देख लेंगे कि आपको कभी entrance exam में अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो हम सारे ही टॉपिक कवर करेंगे ताकि आपकी जो तैयारी है बोर्ड ही ना बल्कि आप IIT jee या फिर neet की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी वो पूरी तैयारी हो सके। अब बात करते हैं सबसे पहले behaviour of conductors in electrostatic field. तो चालक क्या होते हैं उसकी बात करेंगे, उसके बाद उनका बिहेवियर ELECTROSTATIC field में कैसा होता है वो हम बात करेंगे। सबसे पहले कंडक्टर अगर हम समझें तो कंडक्टर का मतलब होता है जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद हो, ठीक है। कंडक्टर का जनरल मीनिंग यही होता है कि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद है, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया जो फ्री है वो कहीं घूम सकता है। जैसे मैं अभी फ्री हूं तो मैं कहीं पे भी घूम सकता हूं, जहां पे भी जाना चाहूं मैं जा सकता हूं, तो ये मेरा मूल अधिकार है, ठीक है। ऐसे ही जो किसी भी मटेरियल में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो फ्री अगर है तो वो कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है। इलेक्ट्रॉन के मूव से ही इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, ये हम नेक्स्ट चैप्टर में भी समझेंगे। वैसे मैंने आपको प्रीवियस lecture में भी आपको बताया है कि इलेक्ट्रॉन अगर मोशन करेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी, ठीक है। तो अगर किसी मटेरियल में फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद है तो वो क्या होता है, कंडक्टर होता है। तो उसका बिहेवियर अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में समझना चाहें तो वो बिहेवियर कैसा शो करता है तो वो हम समझेंगे। ये आप मुझे बताइएगा कि ये जो पैरेलल लाइन्स है ये किसको शो कर रही है, तो ये मुझे आप बता दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, जिसमें है net electric field intensity in the interior of the conductor is zero. तो किसी भी एक कंडक्टर में नेट electric field में अगर किसी electric field में अगर कोई कंडक्टर रखा हुआ है तो उसमें जो इंटेंसिटी होगी या फिर उसकी electric field की इंटेंसिटी होगी उस कंडक्टर के अंदर, नेट electric field इंटेंसिटी, तो वो कितनी होगी, जीरो होगी। उसके पीछे रीजन क्या है वो हम समझते हैं। देखो क्या है, ये एक इरेगुलर शेप का कोई एक मटेरियल है, कोई एक कंडक्टर है, जो कि हमने किसमें रखा है, electric field के अंदर रखा है। electric field के अंदर रखते ही क्या होगा कि हमें पता है electric field की एक डायरेक्शन जो होती है वो यूनिक होती है, यानी कि positive to negative, right, positive से नेगेटिव की तरफ इसकी डायरेक्शन होती है। तो मतलब ये है कि electric field की डायरेक्शन अगर ये है तो मतलब यहाँ पे पॉजिटिव charge होगा। तो अगर ये पॉजिटिव charge है तो कंडक्टर पे क्या होता है, इंडक्शन की इफेक्ट से नेगेटिव charge आ जाता है उस सरफेस पर, यानी कि उसके जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब एक तरफ इकट्ठे हो जाएँगे, ठीक है। वो दो पोलर मतलब दो पार्ट में डिवाइड हो जाएँगे उसके जो इलेक्ट्रॉन एंड जो पॉजिटिव charge है, प्रोटॉन नहीं कहेंगे क्योंकि प्रोटॉन अलग होते नहीं है, तो हम ये कहेंगे negative charge and positive charge क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। तो यहाँ से इस वाली सरफेस पर जो ये पॉजिटिव के पास वाली सरफेस है यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव charge आ जाएगा, और जो नेगेटिव के पास वाली सरफेस है यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव charge आ जाएगा। तो ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव है ये क्या हो गया, इकट्ठा हो गया एक तरफ। अब यहाँ पे पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ electric field गया, यहाँ पे electric field पार हो गया, बीच में कुछ भी नहीं है। आप देखोगे बीच में क्या है, खोखला एकदम खाली है। तो इसीलिए electric field जो होता है किसी कंडक्टर के भीतर वो क्या होता है, जीरो होता है। So when conductor is placed in an electrostatic field, the charge means free electron drift, drift toward the positive plate, leaving the positive core behind. So at an equilibrium, so the electric field due to polarization become equal to the applied field, and so that net electrostatic inside the electric, uh, ele-, uh, inside the conductor is zero. तो इसीलिए नेट electric field जो होगा कंडक्टर के अंदर वो कितना होगा, जीरो होगा, शून्य होगा। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, मुझे ऐसा लगता है कि इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगर कंडक्टर समझ लिया हो तो कंडक्टर के साथ साथ हम यहाँ पे ये भी देख लेते हैं कि अगर हम यहाँ पे किसी एक ELECTROSTATIC field को ले रहे हैं, ठीक है, तो electric field just outside the charged conductor is perpendicular to the surface of the conductor. अगर हम जस्ट उसके बाहर की ओर electric field को देखें तो वो क्या होता है, परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है, उस सरफेस के परपेंडिकुलर electric field की डायरेक्शन होगी। ओके, सो ये अगर ये सरफेस है तो electric field जो होगा ये इसकी डायरेक्शन ये हो गई, राइट। तो suppose the electric field is acting at the angle other than 90 degree, 90 degree पर नहीं है, मतलब किसी और पर्टिकुलर एंगल पर है, then there will be a component E cos theta. तो उसका हम कौन सा कंपोनेंट लेंगे, ई कॉस थीटा कंपोनेंट लेंगे, जो कि किसके परपेंडिकुलर होगा, उस सरफेस के, जिस पॉइंट पर हम ले रहे हैं उस पॉइंट की जो सरफेस है उसके परपेंडिकुलर होगा। So acting along the tangent at the point to the surface which will tends to accelerate.
The charge on the surface leading to surface current, ठीक है, but there is no surface current in electrostatics, so theta is equal to 90 and cos 90 is equal to 0। तो उस केस में थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, और cos 90 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी। तो इसका मतलब electric field जो है उसी डायरेक्शन में होगा। Got it. Next, net charge in interior of conductor is 0। तो इस कंडक्टर के अंदर जो नेट charge है वो कितना है, 0, जिस वजह से electric field 0 हुआ था अगर आपको याद हो। तो the charge are temporarily separated, the total charge of the system is 0। तो इस charge का जो टोटल, इस सिस्टम का जो टोटल charge होगा वो कितना होगा, 0 होगा। Phi E is equal to हमने पढ़ा था surface integral E dot D S is equal to Q upon epsilon naught, Gauss theorem से। गॉस थ्योरम पिछले lecture में मैंने आपको बताई थी, तो वहाँ से हमने ये रिलेशन देखा था। तो क्योंकि ई की वैल्यू 0 है, इसका मतलब जो क्यू की वैल्यू होगी वो भी क्या होगी, 0 होगी। इंटीरियर अगर हम, अ, अंदर की तरफ नेट charge देखेंगे, क्यू एनक्लोज देखेंगे, तो वो भी कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। सो charge, फोर्थ पॉइंट है, charge always resides on the surface of a conductor. तो charge जो होता है हमेशा जो कंडक्टर है उसकी सरफेस पर होता है। charge जो होता है हमेशा कंडक्टर की क्या होता है, सरफेस पर होता है, reside on the surface of the conductor. तो मान लेते हैं कि conductor is given some excess charge Q, construct a Gaussian surface just inside the conductor. तो अगर हम इसके जस्ट अंदर की तरफ देखें उस सरफेस के अंदर, तो क्यू की वैल्यू क्या होगी, 0 होगी। ये आप ध्यान रखेंगे, बहुत बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि we have a conductor, then what is the electric field inside the conductor, then it will always be 0 because the net charge, uh, inside the conductor will 0, क्योंकि उसके अंदर जो नेट charge होगा वो कितना होगा, 0 होगा, जिस वजह से हम electric field जो, uh, लेंगे यहाँ पे वो कितना लेंगे, 0 लेंगे। तो आप इसको देख सकते हैं, ये वाला जो मैंने आपको बताया था सेकंड वाला, ये आप देख लीजिएगा। इसके जस्ट अंदर मैंने ये गाउसियन सरफेस लिए, तो इस गाउसियन सरफेस में नेट charge कितना है, 0 है। फिफ्थ पॉइंट होगा electric potential is constant for entire conductor. पूरे कंडक्टर के लिए जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, क्योंकि हमें पता है कि dV is equal to कितना होता है, E डॉट डी आर। तो अगर E की वैल्यू 0 है interior of the conductor, therefore dV is also is equal to 0, that is V is equal to constant. तो पोटेंशियल डिफरेंस 0 होगा, जिसकी वजह से V क्या है, कांस्टेंट होगा, यानी कि ये एक इक्वी पोटेंशियल सरफेस होगी। V कांस्टेंट कब होता है, जब इक्वी पोटेंशियल सरफेस होती है, ठीक है। सिक्स पॉइंट नोट करेंगे, सरफेस charge डिस्ट्रीब्यूशन में be different at different points. Surface charge जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अलग-अलग पॉइंट्स पर अलग-अलग हो सकता है, उसके बीच में डिफरेंस हो सकता है, क्योंकि हमें पता है कि सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon S. Every conductor is an equipotential volume.
यानी कि थ्री डी में अगर हम देखेंगे rather than just an equipotential surface. तो इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम होता है इक्विपोटेंशियल सरफेस की बजाय बजाय इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम उसका होता है, एंड, uh, ये होता है टू डायमेंशनल। ओके, अब बात करें इलेक्ट्रिक capacitance की, तो इलेक्ट्रिक capacitance क्या होता है? तो इलेक्ट्रिक capacitance एक मेजरमेंट होता है किसी कंडक्टर की, अ, कंडक्टर के, की एक योग्यता है मेजर करने की, जिससे हम क्या कर सकते हैं, कितना charge हम उसमें स्टोर कर सकते हैं। तो capacitance और कुछ नहीं है, किसी कंडक्टर में कितना charge स्टोर किया जा सकता है, उस कंडक्टर की कैपेसिटी कितनी है charge को स्टोर करने की, वो उसका क्या है, capacitance होता है। तो ये जो charge है वो डिपेंड करता है किसके, किस पर डिपेंड करता है, ये वोल्टेज पर, यानी कि पोटेंशियल पर डिपेंड करता है। तो Q इज इक्वल टू होता है सी वी, क्योंकि Q is proportional to, directly proportional to V, तो हम यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट एक लगाएंगे जो कि हो गया यहाँ पे C। तो C की वैल्यू यहाँ पे कितनी निकल के आई है, ये निकल के आई है Q अपॉन V। ये जो C है यही यहाँ पे क्या है, capacitance है। तो अगर V is equal to one volt है, देन C जो होगा वो Q के इक्वल होगा। तो हम ये डेफिनेशन लिखेंगे कि capacitance of conductor is defined as charge required to raise its potential through one unit. तो किसी भी कंडक्टर का पोटेंशियल एक यूनिट बढ़ाने के लिए, वन वोल्ट बढ़ाने के लिए जितने charge की जरूरत होती है, जितने charge की आवश्यकता होती है, वही उसका क्या है, capacitance है। इसकी ऐसा यूनिट जो होती है वो होती है फैराड, जो कि बहुत बड़ी यूनिट है, ठीक है, अपने आप में। इसका सिंबल जो होता है वो ये होता है, दो हमने पैरेलल लाइन ली और इस तरीके से सर्किट में पैरेलल लाइन, ना कोई छोटी ना कोई बड़ी, ठीक है। तो capacitance का सिंपल सिंबल क्या होगा, ये दो पैरेलल लाइन जो कि बराबर होंगी, इनमें से कोई छोटी बड़ी नहीं होगी, ठीक है। तो वो इसका सिंबल होता है। कभी भी सर्किट में अगर आपको ऐसा सिंबल दिख जाए समझ जाइएगा क्योंकि वो capacitor है। So capacitance is said to be 1 farad when 1 coulomb of charge raises the, uh, potential of conductor by 1 volt. तो 1 फैराड वो यूनिट होगी capacitor की, capacitance की, या 1 फैराड वो होगा जिससे एक कूलम charge किसी कंडक्टर का एक वोल्ट पोटेंशियल बढ़ा दे, ठीक है। तो वो क्या होगा, एक फैराड के इक्वल होगा, क्योंकि हमने देखा था Q अपॉन V के इक्वल होता है, तो यहाँ पे भी 1 रखेंगे 1 कूलम एंड यहाँ पे भी 1 रखेंगे 1 वोल्ट। 1 कूलम पर वोल्ट ये किसके इक्वल होगा, capacitance के इक्वल हो गया, यानी कि 1 फैराड के इक्वल हो गया। तो एक फैराड वो यूनिट है जब हम किसी एक कूलम charge को, अ, क्या करते हैं, किसी कंडक्टर के एक वोल्ट पोटेंशियल को बढ़ाने के लिए यूज करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, एक फैराड कहते हैं। Since 1 coulomb is a big amount, एक कूलम जो होता है बहुत बड़ा अमाउंट होता है, ठीक है। तो the capacitance will usually in the range of 1 milli, uh, milli farad, micro farad, nano farad और पिको फैराड। इसीलिए हम जनरली यूज करते हैं, तो कौन सी यूनिट करते हैं, milli farad, nano farad, micro farad या फिर पिको फैराड। तो मैं एक बार आपको बता देता हूं कि ये क्या होते हैं। तो 1 मिली फैराड इज इक्वल होता है ten to the power minus three farad.
इसी के साथ में वन माइक्रोफैराड जो होता है वो होता है ten to the power minus six farad. One nano farad जो होता है वो होता है ten to the power minus nine farad. और वन पिको फैराड जो होता है वो होता है ten to the power minus twelve farad. Okay, तो ये आप ध्यान रखेंगे, जनरली इन्हीं यूनिट्स का यूज करते हैं हम फैराड में। नेक्स्ट हम बात करेंगे capacitance of an isolated spherical conductor, किसी एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर के capacitance की। तो हमारे पास एक स्फेरिकल, आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है जिसकी रेडियस हमें स्मॉल आर गिवन है, इसके सेंटर पर प्लस क्यू charge है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, potential at any point on the surface वो कितना होगा, हमने फॉर्मूला प्रीवियस lecture में देखा था, वी इज इक्वल टू होता है Q upon four pi epsilon naught into R. यहाँ से अगर आप चेक करो, क्योंकि सी इज इक्वल टू होता है Q upon V, previous slide में आपको बताया था मैंने, तो वी की वैल्यू यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा C is equal to Q upon क्या हो गया, वी की वैल्यू यहाँ पे लगा दो तो Q upon four pi epsilon naught R. तो क्यू से क्यू कैंसिल हो गया, ये पूरा ऊपर जाएगा तो four pi epsilon naught R ये बच गया। तो सी इज इक्वल टू कितना हो गया, four pi epsilon naught R. ये जो निकल के आया है ये किसी एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर की कैपेसिटी होती है। तो अर्थ जो है वो एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है, इसकी कैपेसिटी अगर हमें निकालनी है तो अर्थ की रेडियस हम R is equal to six thousand four hundred kilometre अगर हम यूज करेंगे तो हम ये अर्थ की कैपेसिटी आसानी से निकाल सकते हैं। तो capacitance of spherical conductor is directly proportional to its radius. तो सी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इसके रेडियस के, बाकी फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ये कांस्टेंट है। Above equation is true for conducting sphere, hollow और सॉलिड, चाहे वो हॉलो हो चाहे वो सॉलिड स्फीयर हो, दोनों के लिए ये क्या है, सही है। अगर स्फीयर जो है वो किसी मीडियम में है तो हम क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, तो C is equal to four pi epsilon naught epsilon R into R. Okay, अगर किसी मीडियम में है तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। कैपेसिटी जो होती है अर्थ की वो होती है 711 माइक्रोफैराड। ये क्वेश्चन आता है कि अर्थ की कैपेसिटी कितनी होती है, तो इसका आंसर होगा 711 माइक्रोफैराड। ठीक है, तो अर्थ की कैपेसिटी होती है। निकालना कैसे है, मैंने बताया था कि आर की वैल्यू कितनी यूज करेंगे, 6400 किलोमीटर यूज कर लीजिए, तो आपको ये जो कैपेसिटी है वो आपको मिल जाएगी। ओके, इसी के बाद प्रिंसिपल ऑफ capacitance की बात करें तो प्रिंसिपल ऑफ capacitance में अगर हम समझे तो हमारे पास दो प्लेट है, इसको समझिएगा plate A and plate B. तो प्लेट ए को हमने क्या किया, पॉजिटिवली charge किया। प्लेट ए को हमने क्या किया, पॉजिटिवली charge किया। बी हमारे पास जो प्लेट है वो न्यूट्रल है एकदम, बी पर कोई भी charge नहीं है। प्लेट ए पर पॉजिटिव charge है, बी पर कोई भी charge नहीं है। इसके बीच में जो पोटेंशियल है वो कितना है, वी है। तो अब क्या करा हमने कि बी को जब हम नजदीक लेके आएँगे इसके, तो नजदीक वाला जो इसका सिरा है पॉजिटिव की वजह से इस पे क्या होगा, इंडक्शन की वजह से इस पर नेगेटिव charge अपने आप आ जाएगा। तो इसके पास वाली प्लेट पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया, और इसके दूर वाली प्लेट पर क्या आ गया, अपने आप ही पॉजिटिव charge हो गया। ठीक है, तो अभी भी इस पर कोई भी charge नहीं है। इधर वाली प्लेट पर क्या हो गया, पॉजिटिव charge इकट्ठा हो गया, नेगेटिव charge इकट्ठा हो गया, इधर वाली प्लेट पर पॉजिटिव charge इकट्ठा हो गया। तो अभी हमें क्या करना है कि एक तरफ वाली प्लेट के charge को हटाना है। तो हमने क्या करा कि बी की जो फारदेस्ट साइड है इसको हमने क्या कर दिया, अर्थेड कर दिया। तो अर्थेड जब हम करेंगे तो पॉजिटिव charge जो होंगे वो न्यूट्रलाइज हो जाएँगे अर्थ की वजह से, क्योंकि उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, 711 माइक्रोफैराड आपने पढ़ी थी अभी। तो, अ, उससे क्या हो जाएँगे, वो न्यूट्रलाइज, न्यूट्रलाइज हो जाएँगे। और न्यूट्रलाइज जब हो जाएँगे तो यहाँ पे आप देख लेना, ये जो भी लिखा हुआ है ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो न्यूट्रलाइज होने के बाद केवल और केवल क्या बचेगा, नेगेटिव charge बचेगा प्लेट बी पर। क्या बचेगा, केवल नेगेटिव charge बचेगा। तो ए का पॉजिटिव charge, प्लेट ए पर कौन सा charge था, पॉजिटिव charge, और बी पर क्या आ गया, नेगेटिव charge आ गया। तो ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव charge आए हैं प्लेट पर, इसी की वजह से टोटल पोटेंशियल होगा। सो ये जो पूरा सिस्टम है वो क्या कहलाता है, capacitor कहलाता है। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया क्या करा हमने, एक पॉजिटिवली charge प्लेट ली, उसके इफेक्ट से जो न्यूट्रलाइज प्लेट थी उस पर भी charge आ गया, उसके पास वाली प्लेट पर नेगेटिव charge और दूर वाली प्लेट पर पॉजिटिव charge. पॉजिटिव charge को हमने अर्थेड किया जिससे वो न्यूट्रलाइज हो गया। अब केवल प्लेट्स पर पॉजिटिव ए पर और नेगेटिव बी पर बचा हुआ है। तो ये जो पूरा कॉम्बिनेशन है यही क्या है, capacitor है, क्योंकि इसके बीच में charge स्टोर है। ओके, अब इसको समझते हैं यहाँ पे capacitance of parallel plate capacitor. तो क्या पैरेलल प्लेट capacitor की capacitance कैसे निकालते हैं वो हमें समझना है। तो पैरेलल प्लेट का मतलब हो गया जब प्लेट को हम पैरेलली कनेक्ट करते हैं, पैरेलल रखते हैं एक दूसरे के, तो उसको हम बोलते हैं पैरेलल प्लेट, और उसके अंदर charge स्टोर होता है, इसीलिए वो capacitor हो गया। तो एक प्लेट हमने ए ले ली, एक और दूसरी प्लेट जो हो गई ए डैश हो गई, ऐसा मान लेते हैं। तो प्लेट ए जो है वो पॉजिटिवली charge है और दूसरी प्लेट जो है वो नेगेटिवली charge है। दोनों पर डेंसिटी जो है charge की वो सेम है, इनके बीच की डिस्टेंस डी ले ली हमने। So parallel plate capacitor is an arrangement of two parallel conducting plates of equal area separated by air medium और any other insulated medium such that such as paper हो सकता है, माइका हो सकता है, ग्लास हो सकता है, वुड हो सकता है या सेरेमिक हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, जब पैरेलल प्लेट capacitor लेते हैं तो या तो हम उसके बीच में हवा रहने दें, एयर रहने दें, कुछ ना भरे, या फिर हम कोई ना कोई एक डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का यूज करते हैं। डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का यूज क्यों करते हैं वो मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है, क्यों किया जाता है, उसका क्या फायदा है। तो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम कुछ भी हो सकता है, चाहे वो पेपर हो, चाहे वो माइका हो, चाहे वो, अ, ग्लास हो या वुड हो या फिर सेरेमिक हो, कुछ भी हम इसकी जगह यूज कर सकते हैं। सबका जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो अलग अलग होता है। तो फॉर्मूला होता है V is equal to E D, तो यहाँ से अपने को मिलेगा sigma upon epsilon naught into D, क्योंकि E is equal to होता है किसी एक प्लेट की वजह से electric field हमने फाइंड किया था, आपको याद होगा। आ, कौन से lecture में, थर्ड lecture में, ELECTROSTATICS के थर्ड पार्ट में मैंने आपको बताया था जब गॉस की एप्लीकेशंस पढ़ रहे थे। तो E is equal to होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट और इंटू डी। तो वी की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, ये निकल के आएगी Q D upon A epsilon naught. तो वी कितना निकल के आएगा, Q D upon A epsilon naught, क्योंकि सिग्मा इज इक्वल टू होता है क्यू अपॉन ए, हमने सिग्मा की जगह क्यू अपॉन ए पुट कर दिया। तो सी इज इक्वल टू होता है क्यू अपॉन बी। तो अगर हम यहाँ पे ये वैल्यू उठा के रखेंगे वी की जगह, तो हमें क्या मिल जाएगा, C is equal to A epsilon naught upon D. तो if space between the plates is filled with dielectric medium of relative permittivity epsilon R, तो इसमें हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे C is equal to A epsilon naught epsilon R upon D. Epsilon naught मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये क्या होती है, परमिटिविटी होती है वैक्यूम की, इसका मान होता है 8.85 into ten to the power minus twelve coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। और जबकि जो एप्सिलॉन आर है वो रिलेटिव परमिटिविटी है, ठीक है। रिलेटिव परमिटिविटी कैसे, तो हम वैक्यूम के रेस्पेक्ट में मीडियम की परमिटिविटी जब निकालते हैं तो वो रिलेटिव परमिटिविटी होती है, ठीक है। आगे बात करें capacitance of parallel plate capacitor जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है to the area of the plates, ठीक है। प्लेट का जितना भी एरिया है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यहाँ से आपको देखने को मिल रहा होगा, C is directly proportional to A, क्या है, A epsilon naught upon D, and inversely proportional to the distance of the separation between them, इनके बीच की जो डिस्टेंस है उनके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने जो यहाँ पे लिखा हुआ है काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका। तो ये फॉर्मूला याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, C is equal to A epsilon naught upon D या फिर C is equal to A epsilon naught epsilon R upon D. तो ये एप्सिलॉन नॉट की जगह जब अगर कोई मीडियम होगा तो हम रिलेटिव परमिटिविटी उसके साथ में मल्टी प्रोडक्ट के साथ प्रोडक्ट में ले लेंगे। अब आते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन पर capacitor के। तो capacitor का अगर सीरीज कॉम्बिनेशन हम लेते हैं, सीरीज का मतलब होता है कि पहले capacitor की दूसरी प्लेट दूसरे capacitor की पहली प्लेट से जुड़ी होगी, दूसरे capacitor की दूसरी प्लेट तीसरे capacitor की पहली प्लेट से जुड़ी होगी। तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, यानी कि ये जो capacitor है, सपोज ये हमारे पास एक capacitor है, तो इसकी ये वाली पहली प्लेट हो गई, सपोज ये वाली पहली प्लेट है, ये वाली दूसरी प्लेट है, तो इसके साथ में ये एक capacitor और जुड़ा होगा, तो ये वाली पहली प्लेट हो गई, ये वाली दूसरी प्लेट हो गई, तो ये कॉम्बिनेशन जुड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। तो ये पहली प्लेट है capacitor की, ये दूसरी प्लेट है capacitor की, ये दूसरी प्लेट आप देखो तो पहली प्लेट से जुड़ी हुई है दूसरे capacitor की, ठीक है, इस तरीके से जुड़ी हुई है। ऐसे ही अगर आप देखेंगे कि दूसरे capacitor की जो दूसरी प्लेट है वो किससे जुड़ी हुई है, तीसरे capacitor की पहली प्लेट से। तो इस तरीके का जो कॉम्बिनेशन होता है वो क्या होता है, सीरीज कॉम्बिनेशन होता है capacitor का। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो charge होता है वो क्या होता है, हर एक capacitor में सेम होगा, एक होगा। अगर इस पे अगर टू माइक्रोकूलम का charge है तो इस पे भी टू माइक्रोकूलम का charge होगा। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में charge जो होता है वो सेम होता है, एंड पोटेंशियल जो पोटेंशियल का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टू द capacitance. इसका मतलब V is equal to V one plus V two plus V three, या फिर V is equal to Q upon C, V one is equal to हो जाएगा Q upon C one, V two is equal to हो जाएगा Q upon C three, and V three is equal to हो जाएगा Q upon C three, V two is equal to Q upon C two and V three is equal to Q upon C three, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये जो वॉल्यूम जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल हर एक capacitor में अलग-अलग होगा सीरीज कॉम्बिनेशन में, जबकि charge हर एक capacitor में सेम होगा, ठीक है।
तो Q अपॉन C अगर हमें निकालना है तो ये जाएगा Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, तो वन अपॉन सी मिलेगा one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. तो यही होता है सीरीज में जब हम इसको कनेक्ट करते हैं। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें तो रेसिप्रोकल ऑफ इफेक्टिव capacitance जो होगा वो सम होगा रेसिप्रोकल ऑफ इंडिविजुअल capacitance के। तो अगर हमें capacitance का जो है इक्विवेलेंट निकालना है तो नोट करने वाली बात यह है कि, अ, effective capacitance in series combination is less than the least of all individual capacitance. तो अगर हम, अ, सीरीज में capacitance को कनेक्ट करते हैं तो हर एक capacitance से उसकी जो capacitance होती है वो क्या होती है, कम होती है, ठीक है। ये ध्यान रखेंगे, सीरीज में कॉम्बिनेशन में क्या होता है, less than the least of the individual capacitances. Second जो आता है वो आता है हमारा पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि पहली प्लेट पहली प्लेट से जुड़ी होगी, दूसरी प्लेट दूसरी प्लेट से, तीसरी प्लेट तीसरी प्लेट से, तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन जो होता है वो पैरेलल प्लेट कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इस कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल capacitor के बीच में जो होगा वो सेम होगा, पोटेंशियल अक्रॉस द capacitor वो क्या होगा, सब में सेम होगा। इस वाले में जितना पोटेंशियल है सी वन में उतना ही सी टू पर होगा, उतना ही सी थ्री पर होगा, तो सब में पोटेंशियल क्या होता है, सेम होता है। जबकि charge का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो अलग-अलग होता है। पहले वाले में हमने क्या देखा था, charge का डिस्ट्रीब्यूशन सेम होगा, पहले वाले पर जितना, पहले capacitor पर जितना charge होगा दूसरा ही दूसरे पर होगा, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन में हमने देखा था कि charge जो होता है वो सेम, आ, हर एक capacitor में सेम होता है, ठीक है। जबकि यहाँ पर जो होगा charge अलग-अलग होगा और पोटेंशियल सब में सेम होगा। तो Q is equal हो जाएगा यहाँ पे Q1 plus Q2 plus Q3। तो यहाँ से हमें Q is equal होता है C one B, Q one यहाँ पे हो जाएगा C one B, Q two हो जाएगा C two V, Q three हो जाएगा सी थ्री वी, एंड यहाँ पे Q is equal to C V जब लगाएंगे तो C one V plus C two V plus C three V, V यहाँ पे कॉमन लेके वी सी वी कैंसिल करेंगे तो C is equal हो जाएगा C one plus C two plus C three and so on. जितने भी लगे होंगे एन अगर लगे हुए हैं यहाँ पे capacitance, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन अगर capacitance लगे हुए हैं तो हो जाएगा C is equal to C one plus C two plus C three plus C four dot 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 C N. Okay, तो the effective capacitance is the sum of the individual capacitance. Note करने वाली बात यह है कि effective capacitance in parallel combination is larger than the largest of all the individual capacitance. इनमें से जो भी लार्जेस्ट capacitance होगा उससे भी बड़ा होगा क्या, ये जो, अ, पैरेलल प्लेट capacitance में निकल के आएगा इक्विवेलेंट capacitance वो, ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा। इसके बाद एनर्जी स्टोर्ड इन capacitor, कितनी एनर्जी स्टोर होगी capacitor में वो अगर हमें निकालना है तो capacitance आपको समझ में आ गया, दो प्लेटें हैं उनको आपस में हमने कनेक्ट कर दिया, किसी, अ, उसके बीच में बैटरी अप्लाई कर दी तो वो एक capacitor बन जाता है। उसके बीच में कोई डाइलेक्ट्रिक मीडियम हो या ना हो, अगर एयर है तो के की वैल्यू डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हो जाएगा के इज इक्वल टू वन, अगर कोई और मीडियम है तो के उसकी ज़्यादा होगी वैल्यू, ठीक है।
और ये ध्यान रखना कंडक्टर के लिए जो होती है ये इनफाइनाइट होती है, ठीक है। कंडक्टर के लिए जो के की वैल्यू होती है वो इनफाइनाइट होती है। So the process of charging a capacitor is equivalent to the transforming charge from one plate to another plate of capacitor. So the moment charging start, there is a potential difference between the plates and therefore to transfer charges against that potential difference some work is to be done. अगर यहाँ से जब हम इस पे पोटेंशियल अप्लाई करते हैं तो ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ में हमने कनेक्ट कर दिया तो पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव charge आया, ये नेगेटिव की वजह से यहाँ पे नेगेटिव charge आया। तो अब क्या होगा कि यहाँ से charge जो होंगे वो क्या होंगे, ट्रांसफर होंगे, जिसकी वजह से कुछ ना कुछ इसमें वर्क डन होगा, कोई कार्य होगा। तो this work is store as electrostatic potential energy in capacitor. तो यही जो कार्य है, यही जो वर्क डन है, वो इसके अंदर एक एनर्जी के रूप में क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। और अगर यहाँ पे हम मान लें कि D Q be the charge transferred against the potential difference, एक डी क्यू charge जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस के अगेंस्ट इसमें ट्रांसफर हुआ है, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, W इज इक्वल टू हमें पता है V इंटू क्यू होता है, तो D W is equal to हो जाएगा V into D Q which is equal to potential energy. तो ये हो गया V की जगह अगर हम Q अपॉन C अप्लाई करें तो Q upon C into D Q, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो U यहाँ पे मिल जाएगा integration of zero to Q, Q upon C D Q, या फिर U इज इक्वल हो जाएगा half Q square upon C। एक फॉर्मूला, फर्स्ट फॉर्मूला यहाँ पे निकल के आया। सेकेंड फॉर्मूला, इसमें कई सारे फॉर्मूलाज हैं तो ये फॉर्मूलाज आपको नोट कर लेने हैं, ये फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए। मैं बता भी दूंगा कि किस तरीके से हम निकालते हैं, फॉर्मूला निकालने की टेक्निक्स क्या है। तो पहला फॉर्मूला यहाँ पे निकाला ये, तो इसको इंटीग्रेट किया तो Q upon half Q square upon C आया। दूसरा Q की जगह हमने सी वी रख दिया तो हाफ सी वी स्क्वायर आया। तीसरा one upon Q B, Q B कैसे आया, जब C की जगह हम क्या रख देंगे, Q अपॉन C रख देंगे, तो ये फॉर्मूला निकल के आ जाएगा। तो ये तीन फॉर्मूले हैं यहाँ पे, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड एनर्जी के लिए। तो इन तीनों में से कोई सा भी एक याद होना चाहिए तो आप बाकी के तीनों आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये एनर्जी समझ में आ गई कि किस तरीके से स्टोर होती है या कितनी एनर्जी स्टोर होती है capacitance के अंदर। तो फिर से बता देता हूं कि एक charge के ट्रांसफर होने में पोटेंशियल के अगेंस्ट, पोटेंशियल डिफरेंस के अगेंस्ट charge जब ट्रांसफर होता है एक प्लेट से दूसरी प्लेट में, तो जितना वर्क डन होता है वही उसकी एनर्जी के रूप में स्टोर होता है। तो वो वर्क डन होता है half Q square upon C. तो ये फॉर्मूला जो है वो एनर्जी के लिए हमें मिल जाता है यहाँ पे। एनर्जी डेंसिटी क्या होती है? डेंसिटी होती है पर यूनिट वॉल्यूम पर कितनी एनर्जी है। तो U इज इक्वल टू अभी हमने निकाला था हाफ सी वी स्क्वायर होता है, और C इज इक्वल टू होता है A epsilon naught upon D, और V is equal to potential difference जो होता है वो ई डी के इक्वल होता है। तो अगर हम यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट करें तो C की और V की, तो हमें मिल जाएगा half epsilon naught A D E square, या फिर ए डी जो है वो यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम है, ये क्या है, वॉल्यूम है।
तो ए डी को इसके अपॉन में लेके आएँगे तो U upon A D is equal हो जाएगा half epsilon naught E square. तो ये जो फॉर्मूला मिला है half epsilon naught E square, यही क्या है, एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है? एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला है ये, ठीक है। तो ऐसा यूनिट जो होती है एनर्जी डेंसिटी की वो होती है जूल पर मीटर क्यूब। क्यों होती है? क्योंकि एनर्जी जो है वो वर्क पर work done per unit volume है या एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम है। तो मीटर क्यूब जो होती है वो वॉल्यूम की यूनिट होती है। तो यहाँ पे ऐसा यूनिट जो निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी, जूल पर मीटर क्यूब निकल के आएगी। And energy density is generalise as the energy per unit volume of field, ये मैंने बताया था। तो energy per unit volume of the field is known as the energy density. And energy stored in the series combination of the capacitor, capacitor series combination, combination में कितनी एनर्जी स्टोर होगी ये निकालना अगर हमें है तो सबसे पहले इक्विवेलेंट capacitance पता होना चाहिए। सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, तो one upon C one plus one upon C two plus one upon C three and so on one upon C N, इस तरीके से होता है। तो अगर हम यहाँ पे वन अपॉन सी की जगह ये वाला फॉर्मूला क्या है, half Q square upon C, तो वन अपॉन सी की जगह इसको लिख सकते हैं Q square into one upon C. One upon C की जगह हमने ये पुट कर दिया जो सीरीज कॉम्बिनेशन में होता है, तो ये सारी वैल्यूज हमने यहाँ पे लगा दी, तो हमें क्या मिलेगा, half Q square into one upon C one plus one upon C two plus one upon C three dot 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 one upon C N. या फिर हम इसको लिख सकते हैं U is equal to U one plus U two plus U three plus dot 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 U N. So the total energy stored in the system is the sum of energy stored in the individual capacitor. Series में अगर हमें एनर्जी का, एनर्जी स्टोर्ड, कितनी एनर्जी स्टोर हुई है ये निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इंडिविजुअली निकाल लेंगे कि एनर्जी पहली capacitor में कितनी है, दूसरी में कितनी है, तीसरी में कितनी है, और उसको हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, total energy stored in combination, series combination of capacitor, ठीक है, ये मिल जाएगा। नेक्स्ट, एनर्जी कितनी स्टोर होगी पैरेलल कॉम्बिनेशन में, तो energy stored in parallel combination of capacitor, तो हमें पता है सी इज इक्वल टू कितना होता है, C one plus C two plus C three dot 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 C N. Formula हमारे पास है हाफ सी वी स्क्वायर, तो इस फॉर्मूले का हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं, तो सी की जगह C one plus C two plus C three dot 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 C N कर देंगे, तो ये हो जाएगा again U is equal to U one plus U two plus U three dot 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 U N. फिर से वही, the total energy stored in the system is the sum of the energy stored in the individual capacitor. तो वो भी, वो भी, अ, क्या आ रहा है, वही निकल के आ रहा है जो हमने सीरीज में निकाला था। तो इंडिविजुअल capacitor में जितनी एनर्जी स्टोर हो रही है उसमें हम क्या कर देंगे, दो सबको ऐड कर देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगी, एनर्जी मिल जाएगी कितनी स्टोर हो रही है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। अब हम बात करते हैं लॉस ऑफ एनर्जी की, यानी कि अगर हम पैरेलल या सीरीज कॉम्बिनेशन में capacitor को कनेक्ट करते हैं तो एनर्जी का कुछ लॉस होता है, तो वो लॉस कितना होता है वो हमें समझना है।
तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास दो capacitor हैं जिनका capacitance C1 और C2 है, उन पे charge जो है वो है Q1 and Q2 and potential जो है उनका वो है C V1 and V2। तो टोटल charge जो होगा आफ्टर शेयरिंग वो इक्वल होगा टोटल charge बिफोर शेयरिंग, क्योंकि charge तो कंजर्व कंजर्व रहता है, हमने पढ़ा था कंजर्वेटिव ऑफ charge, कंजर्वेशन हमने पढ़ा था लॉ उसका, principle of conservation of charge. तो हमने ये देखा था कि charge जो होता है वो क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट तो हो सकता है लेकिन खत्म नहीं होगा, charge जो है नष्ट नहीं होगा, ठीक है, ना तो हम उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, वो क्या होता है केवल ट्रांसफर होता है। तो टोटल charge उतना ही रहेगा जो पहले था और जो बाद में है उनकी वैल्यू इक्वल होगी। तो हमने लिखा total charge after sharing is equal to total charge before sharing because of principle of conservation of charge, ठीक है। तो ये हो जाएगा, देखो capacitance हम किसमें देख रहे हैं, हम देख रहे हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में। पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो हम ऐड करते हैं capacitance को तो वो कैसे करते हैं, डायरेक्ट सम लेते हैं। तो हमने दो capacitor लिए हैं, हम इसमें बहुत सारे capacitor भी ले सकते हैं, तो डिपेंड करता है कि हम डेरिवेटिव डेरिवेशन कैसा ले रहे हैं या फिर कैसा सर्किट ले रहे हैं। दो capacitor के लिए C1 प्लस C2 हो जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में, एंड वोल्टेज जो होती है किसमें, पैरेलल कॉम्बिनेशन में, वो क्या होती है, इक्वल होती है, सेम होती है दोनों के लिए। तो V सेम रहेगी, तो इसीलिए V1 C1 plus C2 into V is equal to C1 V1, ठीक है, क्या हो जाएगा C1 V1 plus C2 V2, got it. ये क्या है टोटल, क्योंकि हमने क्या करा इसको अलग अलग कर दिया, तो अलग अलग करा तो अब इसमें जो कैपेसिटी होगी, मतलब जो इसकी इसका जो charge एनर्जी होगी वो क्या हो जाएगी, C one V one Q is equal to C one V one plus C two V two. तो V की वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी है, तो C1 प्लस C2 को इसके अपॉन में भेज देंगे, तो V is equal हो जाएगा C one V one plus C two V two upon C one plus C two. तो ये क्या होता है, पोटेंशियल निकल के आ गया। अब यहाँ से जब हमें पोटेंशियल मिल गया तो अब हमें क्या करना है, टोटल एनर्जी कितनी होगी बिफोर शेयरिंग वो निकाल सकते हैं। तो U1 is equal to हो जाएगा one upon C one V one square plus one upon two C two V two square. तो U is equal to इतना हो गया। अब यहाँ पे हम निकालेंगे इनिशियली, सॉरी इनिशियली जो एनर्जी होगी वो इतनी होगी, तो टोटल एनर्जी अगर हमें निकालनी है तो फाइनल एनर्जी कितनी हो जाएगी, half C one plus C two V square. अब दोनों को हमें क्या करना है, माइनस कर देना है। तो इनिशियली कितनी एनर्जी थी और फाइनल एनर्जी कितनी है, दोनों को माइनस कर देंगे तो लॉस मिल जाएगा, लॉस ऑफ एनर्जी। तो लॉस ऑफ एनर्जी निकालने के लिए इनिशियल में से फाइनल माइनस कर दिया तो हमें मिल गया C one C two into में V one minus V two square upon two C one plus C two. ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, ठीक है, स्टार मार्क कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं IIT jee के एग्जाम में भी, आपके neet के एग्जाम में या फिर बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। बोर्ड में तो सिंपल क्वेश्चन आएंगे इससे रिलेटेड, या फिर capacitance सिंपल डेरिवेशन आता है, आ, लेकिन इसके entrance exam में काफी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि U initial minus U final जो होता है वो ग्रेटर देन होता है जीरो से, एंड ये भी कह सकते हैं कि U इनिशियली जो होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा U फाइनल से। सो देयरफॉर There is some loss of energy when two charged capacitor are connected together. जब दो charge capacitor को आपस में कनेक्ट करोगे तो जरूर कुछ एनर्जी का लॉस होगा। So the loss of energy appears as the heat and the wire connecting the two capacitors may be hot, may be become hot. तो जो सर्किट में हमने वायर यूज किया है वो क्या हो जाता है, गर्म पड़ जाता है क्योंकि एनर्जी लॉस हो रही है, ठीक है। वो हीट के रूप में निकलेगी, मतलब किसी ना किसी रूप में तो निकलेगी, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा है कि एनर्जी कंजर्व रहती है, तो एनर्जी कोई तो रूप में निकलेगी ना, मतलब ट्रांसफर हो जाती है एक रूप से दूसरे रूप में। तो आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जिसका नाम है पोलर मॉलिक्यूल्स। पोलर मॉलिक्यूल्स को हम समझेंगे। पोलर का मीनिंग मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, डाइइलेक्ट्रिक हो गया या डाइपोल हो गया। पोल मैंने जब बताया था, पोल का मतलब होता है सिरे, ठीक है, पोलर सिरे होता है उसका। तो दो सिरों में अगर ये बट जाता है तो उसको बोलते हैं पोलर, ठीक है। So the molecule in which the centre of positive charges does not coincide with the center of the negative charges is called a polar molecule. Okay, so, uh, polar molecule does not have the symmetric shape. तो पोलर मॉलिक्यूल जो होते हैं उनकी जो शेप होती है वो सिमेट्रिक नहीं होती है। सो, यहाँ पे हम कह सकते हैं जैसे एच सी एल है, एच टू ओ है, uh, एन एच थ्री है, सी ओ टू है, ये एल्कोहल है, ये सभी जो है वो पोलर मॉलिक्यूल है। And effect of electric field on polar molecule, polar molecule पर electric field का क्या इफेक्ट पड़ता है ये हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख सकते हैं अगर electric field जीरो है तब, electric field कुछ है तब। तो अगर electric field जो है वो जीरो है तो उस केस में क्या होगा, डाइपोल मोमेंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव दो सिरों में बटे हुए हैं। तो in the absence of the external electric field the permanent dipole of the molecule oriented in the random direction and hence the net dipole moment is zero. तो उस केस में क्या होगा, देखो ये जो है वो रैंडमली कहीं पे भी, अ, मूव करेंगे, जिस वजह से इसका जो नेट, अ, डाइपोल मोमेंट होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जबकि अगर कोई एक्सटर्नल electric field हम अप्लाई करते हैं तब ऐसा नहीं होगा। जब हम electric field इस पे अप्लाई करेंगे, एक्सटर्नल electric field अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे जो डाइपोल्स हैं वो अपने आप में ही क्या होंगे, ओरिएंट होंगे and regular fashion and hence dipole moment जो होगा वो किसमें इंड्यूस होगा। पहले डाइपोल मोमेंट इंड्यूस नहीं हो रहा था क्योंकि electric field वहां पे जीरो, जीरो था। electric field जीरो होने की वजह से जो था वो, अ, रैंडमली कहीं पे भी वो ओरिएंट हो रहे थे, कहीं पे भी मोशन कर रहे थे, जिस वजह से टोटल जो नेट डाइपोल मोमेंट था वो कितना हो गया था, जीरो हो गया था। अब यहाँ पे अपने आप में ही वो क्या हो रहे हैं, स्ट्रेच हो रहे हैं, अपने आप में ही वो, आ, क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, जिस वजह से क्या होगा, एक डाइपोल मोमेंट क्या होगा, इंड्यूस हो जाएगा। So the complete alignment is not possible due to thermal agitation. Thermal agitation में ये जो है वो कंप्लीट अलाइनमेंट पॉसिबल नहीं है, राइट। electric field में ये पॉसिबल है। अब यहाँ पे देखिएगा नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। A molecule in which the centre of positive charge coincide with the center of the negative charge is called the non-polar molecule. So non-polar molecules जो होते हैं उनकी जो शेप होती है वो सिमेट्रिक होती है। सिमेट्रिक शेप जैसे N2 है, CH4 है, O2 है, C6H6 है, तो इस तरीके के जितने भी हैं मॉलिक्यूल वो क्या होंगे, नॉन पोलर मॉलिक्यूल होंगे। इनकी जो शेप होगी वो क्या होगी, सिमेट्रिकल होगी। इफेक्ट क्या होता है electric field का, इसको भी समझते हैं। तो अगर electric field जीरो है तो डाइपोल मोमेंट तो जीरो होगा, ऑब्वियसली बात है कि absence of external electric field, the electric field effect of effect effective positive and negative centers coincide and hence dipole is not formed. ठीक है, डाइपोल यहाँ पे फॉर्म नहीं होगा। जबकि electric field की प्रेजेंस में, तो फील्ड की प्रेजेंस में क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा ये जो है वो क्या कर रहे हैं, अपने आप में ही मोशन कर रहे हैं। जैसे electric field आया तो ये रोटेट, मतलब ये क्या करने के लगा, मोशन में आ गया। तो अगर electric field हम अप्लाई करते हैं तो positive charge are pushed in the direction of the electric field and uh, the electrons are pushed in the direction opposite to the electric field. तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, सेपरेशन हो जाता है ऑफ द इफेक्टिव सेंटर्स का, and positive and negative charges जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं और डाइपोल जो होता है इसमें फॉर्म होता है। पहले वाले में डाइपोल फॉर्म नहीं होता क्योंकि उनका जो सेंटर था वो एक ही था। दूसरे वाले में डाइपोल इसलिए फॉर्म हो रहा है क्योंकि पॉजिटिव जो होते हैं वो electric field की डायरेक्शन में हो जाते हैं और नेगेटिव electric field की अपोजिट डायरेक्शन में हो जाते हैं। तो कोई इलेक्ट कोई भी इसमें आ, आ, यहाँ पे डाइपोल मोमेंटम एक या डाइपोल जो होता है एक फॉर्म हो जाता है। ठीक है, तो डाइपोल मोमेंटम भी होगा। अब हम बात करेंगे डाइलेक्ट्रिक्स की। डाइलेक्ट्रिक्स क्या होते हैं? Generally a non conducting molecule, non conducting medium और इंसुलेटर इज कॉल्ड डाइलेक्ट्रिक। एक कोई नॉन कंडक्टिंग मीडियम या फिर इंसुलेटर्स जो होते हैं उनको हम डाइलेक्ट्रिक बोल देते हैं। So precisely non conducting material in which induced charge are produced on their faces on application of electric field is are called dielectrics. तो जैसे एयर है, H2 है, ग्लास है, माइका है, पैराफिन वैक्स है या फिर ट्रांसफॉर्मर ऑयल है, तो ये सभी क्या है, एक uh, इसकी तरह बिहेव करते हैं, डाइलेक्ट्रिक्स की तरह बिहेव करते हैं। तो इनके अलग-अलग कॉन्स्टेंट्स होते हैं, इनकी अलग-अलग वैल्यूज होती हैं। तो पोलराइजेशन जो होगा डाइलेक्ट्रिक्स का वो कैसे होता है वो भी हम समझ लेते हैं। तो दो प्लेट हमने ले ली, एक हमने ली है पॉजिटिव प्लेट और दूसरी ली है नेगेटिव प्लेट। इसके बीच में हमने क्या भर दिया, डाइलेक्ट्रिक भर दिया। तो electric field की जो डायरेक्शन होगी वो किस तरफ होगी, पॉजिटिव टू नेगेटिव की तरफ होगी। तो अगर हम नॉन पोलर डाइलेक्ट्रिक स्लैब किसी एक electric field के अंदर रखते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, एक इंटरनली electric field क्रिएट हो जाता है, क्योंकि पॉजिटिव charge जितने भी होंगे वो नेगेटिव प्लेट की तरफ आ जाएंगे और नेगेटिव charge जितने भी होंगे वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। तो अब क्या हो जाएगा, एक electric field जो होगा वो क्या हो जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में, एक्सटर्नल electric field की अपोजिट डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं E naught is the applied Electric field and EP is the induced field in the dielectric. तो the net electric field E N is equal to कितना हो जाएगा, E naught minus EP. That is field is reduced when a dielectric slab is introduced. अगर हम डाइइलेक्ट्रिक स्लैब इसमें इंट्रोड्यूस करते हैं तो electric field जो होता है वो क्या होता है, रिड्यूस होता है। सो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो होता है वो क्या होता है, K is equal to E naught upon E naught minus EP. Dielectric constant जब भी आपको निकालना होगा तो हम देखेंगे कि पहले electric field कितना था और अब जब हमने इसमें डाइइलेक्ट्रिक मीडियम अप्लाई कर दिया तो अब electric field कितना है, तो उसका जो रेशियो होगा तो वो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होगा। पोलराइजेशन वेक्टर की बात करते हैं तो polarization vector measures the degree of polarization of the dielectric. It is defined as the dipole moment of the unit volume of polarization polarized dielectric. तो पोलराइज वेक्टर जो होता है वो क्या होती है, पोलराइजेशन की डिग्री का मेजरमेंट होता है कि कितना पोलराइजिंग, पोलराइजेशन, पोलराइजेशन है डाइइलेक्ट्रिक का। तो डाइइलेक्ट्रिक के पोलराइजेशन की डिग्री का जो मेजरमेंट होता है वो पोलराइजेशन वेक्टर होता है। It defines as the dipole moment of unit volume of the polarized dielectric. If n is the number of atoms or molecules per unit, uh, volume of dielectric, then polarization vector जो होगा वो कितना होगा, P vector is equal to n into P vector. ठीक है, यहाँ पे आप कैपिटल P देख पा रहे होंगे, ये कैपिटल P है और ये स्मॉल p है, तो ये ध्यान रखना। ऐसा ही यूनिट जो होती है पोलराइजेशन वेक्टर की वो होती है कूलम्ब मीटर स्क्वायर। ऐसा यूनिट पोलराइजेशन वेक्टर की क्या होती है, कूलम्ब मीटर स्क्वायर। यहाँ पे डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या होती है, This is the maximum value of electric field intensity that can be applied to the electric, uh, dielectric without electric breakdown. तो, तो क्या होता है कि जब हम प्लेट लेते हैं या electric field अप्लाई करते हैं तो अगर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा तो क्या हो जाएगा कि उसके अंदर जो डाइइलेक्ट्रिक भरा हुआ है उसके मॉलिक्यूल्स बहुत ज़्यादा खिंच जाएँगे प्लेट्स की तरफ, जिसकी वजह से वो ब्रेक हो सकता है बीच में से। ठीक है, तो हमें वो, अ, वैल्यू लेनी है, यानी कि उतनी लिमिट तक electric field की वैल्यू यूज करनी है एक्सटर्नल electric field की, जिससे वो अंदर का जो डाइइलेक्ट्रिक है वो ब्रेक ना हो, यानी कि उसका जो पोलराइजेशन है पॉजिटिव एंड नेगेटिव के बीच में वो एक, अ, मैक्सिमम तो रहे लेकिन वो ब्रेक ना हो, टूट ना पाए। तो उतनी मैक्सिमम वैल्यू, जो मैक्सिमम वैल्यू होती है electric field की जिसकी वजह से वो टूट ना पाए अंदर का जो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम है, ठीक है, वो ब्रेक ना हो पाए, तो उस मैक्सिमम वैल्यू को, उस मैक्सिमम electric field की वैल्यू को क्या कहते हैं, electric field की मैक्सिमम वैल्यू को ही क्या कहते हैं, डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कहते हैं। ठीक है, इसकी ऐसा यूनिट जो होती है वो वोल्ट पर मीटर होती है। आपको याद होगा कि वोल्ट पर मीटर जो होता है वो क्या होता है, यूनिट होती है electric field की। तो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ और कुछ नहीं है, electric field ही है, बट मैक्सिमम वैल्यू है electric field की। ये जो है इसकी जो प्रैक्टिकल यूनिट की बात करें तो वो किलो वोल्ट पर मिलीमीटर होती है। क्या होती है, किलो वोल्ट पर मिलीमीटर होती है। अब जैसे हम बात करें डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की तो वैक्यूम के लिए ये इन्फिनिटी होती है, इनफाइनाइट होती है, क्योंकि वैक्यूम को तो तोड़ना पॉसिबल ही नहीं है। एयर के लिए ये 0.8 से 1 होती है, आ, ये पोर्सिलेन के लिए ये जो होती है वो फोर से लेके एट तक होती है। साइरेक्स के लिए जो होती है ये ये फोर्टीन होती है अप्रॉक्स साइरेक्स के लिए। पेपर के लिए ये फोर्टीन टू सिक्सटीन होती है, रबर के लिए ट्वेंटी वन होती है और माइका के लिए क्या होती है ये वन सिक्सटी टू टू हंड्रेड होती है। तो माइका जो है वो यहाँ पे डाइइलेक्ट्रिक काफ़ी अच्छा डाइइलेक्ट्रिक माना जाता है, जिसकी स्ट्रेंथ जो होती है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, 160 से लेके 200 तक। Capacitance of parallel plate capacitor with dielectric slab, तो capacitance डाइइलेक्ट्रिक स्लैब के साथ में अगर हमें इसका पैरेलल प्लेट capacitor का capacitance निकालना है तो यहाँ पे हमने क्या करा, एक पैरेलल प्लेट capacitance लिया, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये प्लेट पॉजिटिव है और ये नेगेटिव प्लेट है, ठीक है, ऊपर वाली प्लेट पर पॉजिटिव charge है, नीचे वाली प्लेट पर नेगेटिव charge है। इसके बीच में हमने क्या कर दिया, डाइइलेक्ट्रिक भर दिया है, जिसकी थिकनेस हमने ले ली टी, तो T is the thickness of dielectric medium and total जो यहाँ पे प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस है वो है डी। तो बचा हुआ जो पार्ट है वो एयर का हो गया, तो एयर का जो पार्ट है वो कितना बचा, तो वो बचा डी में से हम टी को माइनस कर देंगे, तो डी माइनस टी जो है वो एयर का पार्ट है। तो हम यहाँ पे अगर वोल्टेज निकालते हैं तो वो हो जाएगा ई नॉट, ई नॉट क्या है वो एक्सटर्नल electric field जो हमने अप्लाई करा है वो, तो E naught D minus T plus E N और इंटू टी, ठीक है। ई एन जो है वो ये जो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम हमने अप्लाई करा है इस पे electric field की वैल्यू है। ई एन जो है टोटल नेट electric field है, E N net electric field है जो कि इक्वल होता है E naught external electric field minus polarising electric field. तो पोलराइजिंग electric field के इक्वल को अगर हम माइनस करते हैं एक्सटर्नल electric field में से तो हमें नेट electric field मिल जाता है। तो हमने क्या करा यहाँ पे, क्योंकि डाइइलेक्ट्रिक पर इतना ही electric field होगा, polarising electric sorry E net होगा, तो ई नेट की मल्टीप्लाई करी हमने टी से एंड ई नॉट जो है एक्सटर्नल electric field उसकी मल्टीप्लाई करी, जो एयर वाला मीडियम है, एयर वाला मीडियम कितना है डी माइनस टी, ठीक है, इससे मल्टीप्लाई करी क्योंकि V is equal to E into D होता है, डिस्टेंस होता है, electric field इंटू डिस्टेंस। तो के होता है, के होता है यहाँ पे E naught upon E N, या फिर ई एन को हम लिख सकते हैं E naught upon K. So we can get यहाँ पे ई इज इक्वल हो जाएगा E naught D, D minus T plus E naught upon K. E N की जगह हमने क्या कर दिया, E naught upon K put कर दिया into T. V is equal to यहाँ पे मिल जाएगा ई नॉट को हमने कॉमन ले लिया तो D minus T plus T upon K, ठीक है, ये वाला टर्म याद रखना। एंड ई नॉट यहाँ पे हम आ, पता है कि सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, अगर किसी प्लेट के लिए हम electric field निकालते हैं तो वो निकल के आता है प्लेट के बीच में, अगर अपोजिट प्लेट्स हैं पॉजिटिव एंड नेगेटिव, इनके बीच में electric field निकालेंगे तो वो कितना निकल के आएगा, sigma upon epsilon naught, which is equal to Q A upon epsilon naught, ठीक है, Q upon A epsilon naught, ये हो जाएगा क्यू अपॉन।
A epsilon naught, ठीक है। सी इज इक्वल होता है क्यू अपॉन बी, तो वी अगर हम यहाँ पे ये वाली वैल्यू पुट करते हैं और, अ, तो ये हमें मिल जाएगा, क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, ए एप्सिलॉन नॉट यहाँ पे ऊपर पहुँच जाएगा, तो हो जाएगा D minus T plus T upon K, कितना हो जाएगा C is equal to A epsilon naught upon D minus T plus T upon K, या फिर सी इज इक्वल हो जाएगा सी नॉट, यहाँ पे आप देख लीजिएगा फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, C is equal to C naught upon one minus T upon D, one minus T upon K. तो this is the formula for capacitance, uh, due to dielectric medium. तो सी जो है वो यहाँ पे ग्रेटर देन होगा सी नॉट से, क्योंकि अब हमने यहाँ पे एक डाइलेक्ट्रिक मीडियम रख दिया है, तो capacitance इंक्रीज होगा यहाँ पे विद इंट्रोड्यूसिंग डाइलेक्ट्रिक स्लैब। अगर हम कोई डाइलेक्ट्रिक स्लैब, स्लैब इसमें इंट्रोड्यूस करते हैं तो इसकी वजह से जो capacitance है इसका वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर हम डाइलेक्ट्रिक स्लैब यहाँ पे ऑक्यूपाई करते हैं the whole space between the plates, that is T is equal to D, पूरी मतलब अब हम कोई भी जगह खाली नहीं छोड़ेंगे, प्लेट्स के बीच में पूरा का पूरा जो स्पेस है वो डाइलेक्ट्रिक से भर देंगे, तो उस केस में सी की वैल्यू के सी नॉट के इक्वल हो जाएगी, यानी कि डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो होगा वो C K is equal to C upon C naught होगा। तो डाइलेक्ट्रिक स्लैब के लिए अगर हम बात करें तो फिजिकल क्वांटिटीज देखते हैं, and with battery connected and with without with battery disconnected and with battery connected. तो charge जो होता है वो सेम रहता है, बैटरी को हटा दिया जाए तब भी, बैटरी को अगर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो charge जो होगा वो इंक्रीज, बैटरी को अगर कनेक्ट किया जाए तो charge इंक्रीज होता है, ठीक है, यानी कि charge उसमें और स्टोर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, K C naught V naught. Capacitance की बात करें तो वो इंक्रीज होता है बैटरी डिस्कनेक्ट करने पर, और charge अगर कनेक्ट कर देंगे तब भी वो इंक्रीज होगा। electric field डिक्रीज होता है बैटरी डिस्कनेक्ट करने पर, और इंक्रीज अगर कनेक्ट करेंगे तो वो सेम रहेगा electric field. Potential difference decrease होगा और अगर कनेक्ट करेंगे तो सेम रहेगा। एनर्जी जो होगी वो सेम रहेगी, अगर डिस्कनेक्ट करेंगे तो, अगर हम उसको कनेक्ट करेंगे बैटरी को तो वो इंक्रीज होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं वॉन डी ग्राफ जनरेटर की। वॉन डी ग्राफ जनरेटर जो है वो क्या है, इस capacitance वाले जो स्फेरिकल capacitor वाला जो हमने पार्ट पढ़ा था, स्फेरिकल capacitor में हमने पढ़ा था कि एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है, उस पर charge स्टोर होता है, तो उसमें जो charge स्टोर होता है वो कितना होता है, उसकी कैपेसिटी होती है four pi epsilon naught R. यही कॉन्सेप्ट जो है वो हमें यहाँ पे लगाना है, इसी प्रिंसिपल पर ये बेस्ड है। और साथ ही साथ हमने एक और पढ़ा था electric field is equal to sigma upon epsilon naught या फिर Q upon A epsilon naught, यानी कि एरिया जितना कम होगा electric field उतना ही ज्यादा होगा। तो ये कॉन्सेप्ट, ये दो प्रिंसिपल हैं जिस पर ये बेस्ड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्फीयर है एस, ठीक है, इस पे दो पुली लगी हुई है, एक पुली है पी वन नीचे की तरफ, दूसरी पुली लगी है पी टू ऊपर की तरफ। यहाँ पर मोटर लगी हुई है, यहाँ पर दो कॉम्ब है C one and C two. Comb का जो अगला सिरा है वो बहुत ही नुकीला है, जिसकी वजह से इसका एरिया जो होगा बहुत कम होगा। तो लेस एरिया।
larger electric field. ये कॉन्सेप्ट याद रखना, less area larger electric field. तो यहाँ पे क्या होता है कि charge का स्टोर होता है, हैवीली electric field यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे हाई वोल्टेज सोर्स यहाँ पे जो है वो सोर्स लगा हुआ है, इसको हमने क्या करा है, अर्थेड किया है यहाँ से। तो बाकी का जो पार्ट है जो इसमें एक्स्ट्रा charge होगा वो क्या हो जाएगा, अर्थेड हो जाएगा, यानी कि वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। और यहाँ से हाई बैटरी से ये जो कनेक्ट है, ये बेल्ट, ये सिल्क की बेल्ट है, इस सिल्क की बेल्ट पर बाकी का charge जो है वो क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो इसकी पूरा जो मैकेनिज्म है वो मैं आपको समझा देता हूँ, पूरी जो प्रोसेस है वो समझ लेते हैं। तो ये बेल्ट लगातार घूम रही है, ये पुली पर है तो बेल्ट लगातार क्या कर रही है, घूम रही है इस मोटर की हेल्प से। तो ये सिल्क की जो बेल्ट इस पर बंधी हुई है, इस पर जो charge आ रहा है इस सी वन से, वो इस पर चिपक जा रहा है। किसकी वजह से? हमने स्टार्टिंग में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, charge ड्यू टू फ्रिक्शन। तो इसको अगर हम रब करते हैं तो इस पर एक charge आ गया। सेम यही यहाँ पे हमने ये जो charge आया इसको अगर पेपर के पास लेके जाएंगे तो पेपर पर भी charge आ जाएगा, इंड्यूस्ड हो जाएगा उस पर charge because of induction, ठीक है। तो वही यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगा हुआ है। तो इस पर जो charge आया पॉजिटिव charge, ये इंडक्शन की वजह से इस बेल्ट, बैटरी बेल्ट पर चिपक गया, सिल्क की बेल्ट पर। ये बेल्ट ऊपर की तरफ जाएगी तो ये जो कॉम्ब है ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, यानी कि नेगेटिव charge आ गया। तो अंदर वाला जो पार्ट है इस स्फीयर का, इस पर क्या जाएगा, नेगेटिव charge, जिसकी वजह से बाहर वाली सरफेस पर इस पर क्या होगा, पॉजिटिव charge होगा। इस पॉजिटिव charge को क्या कर लिया जाता है, कलेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, कलेक्टर की हेल्प से इसको कलेक्ट कर लिया जाता है इस charge को। तो इसकी वजह से एक charge को, यानी कि वन यूनिट charge को कई यूनिट charge में कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि इसमें ये एक जनरेटर की तरह वर्क करता है। इससे जो charge का अमाउंट है वो बहुत कई गुना बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। एचवीआर क्या है कि हाई वोल्टेज रेक्टिफायर, यहाँ पे हाई वोल्टेज रेक्टिफायर यहाँ पे लगा हुआ है। अब बात करें यहाँ पे इसके पूरे प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल मैंने आपको समझाया, फिर भी यहाँ पे देख लीजिए। Consider two charge conducting spherical shells such that one is smaller and uh, other is larger. When the smaller one is kept inside the larger one uh, and uh, connected together, charge from smaller one is uh, transferred to the larger shell irrespective of the higher potential of the larger shell. That is, the charge reside on the outer surface of the outer shell and uh, the potential of the outer shell is increases considerably. तो यहाँ पे जो charge है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। यहाँ पे पोटेंशियल दोनों के बीच का इंक्रीज होगा क्योंकि charge लगातार स्टोर हो रहे हैं, आउटर सरफेस पर स्टोर हो रहा है इनर सरफेस की हेल्प से। तो शार्प पॉइंटेड जो मैंने बताया था कि E is equal to कितना होता है, Q upon A epsilon naught. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं sharp pointed surface Surfaces of the conductor have larger surface charge density. इनके पास लार्जर सरफेस charge डेंसिटी होती है, यानी कि सिग्मा की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। And hence the electric field increase created by them is very high compare to the dielectric strength of the dielectric air. तो डाइलेक्ट्रिक ऑफ एयर की वजह से जो कैपेसिटी क्या हो रही है, क्रिएट हो रही है, उससे भी ज़्यादा, उससे भी जो electric field क्रिएट हो रहा है उससे भी ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा electric field इसकी वजह से क्रिएट होता है। Therefore air surrounded these conductors get ionized, जिसकी वजह से जो आसपास की एयर है वो क्या हो जाती है, आयोनाइज्ड हो जाती है। And the like charge are repelled by the charge charged point pointed conductor causing discharging action known as corona discharge और action of point. Okay, so the spread charges moving with the high speed cause electric wind. तो इस इलेक्ट्रिक विंड की वजह से ये जो charge है वो पूरे के पूरे इसमें स्प्रेड हो जाते हैं। And opposite charge are induced on the teeth of collecting comb, जिसको हम कंडक्टर, कंडक्टर लेते हैं, यानी कि चालक लेते हैं। And again opposite charges are induced on the other comb. ठीक है, तो पहले वाले कॉम से ये क्या हो रहे हैं, इंड्यूस हो रहे हैं outer surface of the collecting sphere, जिसको हम बोलते हैं डोम। तो डोम पर इसको कलेक्ट कर लिया जाता है। आगे बात करते हैं इसके पूरे कंस्ट्रक्शन की। कंस्ट्रक्शन के बारे में मैंने आपको बताया था क्या होती है कि आ, कुछ फ्यू मीटर की रेडियस की यहाँ पे एक स्फेरिकल शेल होता है, इसमें एक सिल्क या रबर की बेल्ट लगी होती है। काम इसका वही होता है कि charge को इंड्यूस कराना। मोटर लगी होती है जिसमें पुली पुली से ये मोटर जो होती है वो बेल्ट की हेल्प से बंधी होती है। इसमें दो कॉम होंगे, पहला दूसरा कॉम जो कि एच वी आर यानी कि हाई वोल्टेज रेक्टिफायर से की हेल्प से क्या होता है, जुड़ा होता है। एंड uh, एक ट्यूब होता है T with the charged particle to the accelerate at its top and target at the bottom is placed as shown in the figure. So the bottom end of the tube is uh, earthed for maintain the lower potential. तो इसको पोटेंशियल को मेंटेन करने के लिए इसको अर्थेड किया जाता है। To avoid the leakage of the charge from the sphere, the generator is enclosed in the steel tank. तो एक इस पूरे अपरेटस को, इस पूरे उपकरण को कहाँ रखा जाता है कि स्टील टैंक में रख दिया जाता है with air and nitrogen at very high pressure, जिसमें एयर या फिर नाइट्रोजन भरी होती है बहुत ज़्यादा प्रेशर पर, लगभग पंद्रह एटमॉस्फेयर प्रेशर होता है। तो इतने प्रेशर पर इसको रखा जाता है। वर्किंग की बात करें तो वर्किंग मैंने आपको बता दी है किस तरीके से ये वर्क करता है। तो ये पूरी प्रोसेस वही है। मैक्सिमम पोटेंशियल इससे क्या होता है, हमें प्राप्त होता है। और ये जनरेटर है, यूजेस इसकी बात करें तो वान डी ग्राफ जो जनरेटर है इसका यूज बहुत हाई पोटेंशियल डिफरेंस को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है of the order of the several million volts for accelerating charged particle. किसी charge पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए बहुत हाई या फिर कई मिलियन वोल्ट्स को प्रोड्यूस करने के लिए इसका यूज किया जाता है। And the beam of the accelerated charge particle are use to trigger nuclear reaction. और इन जो एक्सेलरेटेड charge पार्टिकल है इनका यूज हम किसमें करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन को ट्रिगर करने में या ब्रेक करने में करते हैं, या न्यूक्लियर रिएक्शन में करते हैं generally. The beam is used to break atoms to various experiment in physics. In beams का यूज जो है वो एटम्स को ब्रेक करने में बहुत सारे फिजिक्स के एक्सपेरिमेंट में किया जाता है। And in medicine such beam are use to treat cancer. तो ऐसे कुछ बीम का यूज कैंसर के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है, ठीक है, मेडिकल लाइन में। And it is used for research purpose, इसका यूज रिसर्च पर्पस, पर्पस के लिए भी किया जाता है। तो वन टू थ्री फोर, इनके फोर यूजेस यहाँ पर मैंने आपको बता दिए, ठीक है, और फाइव अप्रोक्सीमेटली। तो ये जो पूरा चैप्टर था ये capacitance पर बेस्ड था, ये पूरा जो lecture था वो capacitance पर बेस्ड था। यहाँ पर हमने इससे रिलेटेड सारे टॉपिक्स पढ़ लिए, कवर कर लिए। तो उम्मीद है कि इस lecture से या फिर पूरे Electrostatics में जो भी हमने कवर किया है, इलेक्ट्रोस्टैटिक one two three four, four part जो हमने कवर करे, इनमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप पूछ लीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, पूछ सकते हैं, ठीक है, लिख सकते हैं अपना डाउट। और उम्मीद है कि आपको ये पूरा क्लियर हो गया होगा और notes आपने बनाए होंगे। तो नेक्स्ट चैप्टर हम कवर करेंगे, चैप्टर नंबर थ्री और नेक्स्ट यूनिट जिसका नाम है करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।